Hello everyone, welcome to our YouTube channel Audioverse. Vesatile mage और स्कूल ऑफ मैजिक चैप्टर 2821 से 2840। 10 साल के बच्चे को किसने जगाया होगा? यह किसी ऐसे व्यक्ति को गंभीर झटका देने से अलग नहीं था जिसका मस्तिष्क अभी तक पूरी तरह विकसित नहीं हुआ था। क्या तुम्हारे पिताजी ने तुम्हें जगाया? आकाश ने भौहें सिकोड़ लीं। वह गुस्से में था। इससे भविष्य में बच्चे की जादू की राह नष्ट हो जाएगी। यदि ऐसा हुआ तो जियोताई मूल रूप से कभी भी मध्यवर्ती जादूगर नहीं बन सकेगी। उसके पास ठोस मानसिक आधार का अभाव होगा। उसकी आत्मा शायद पहले ही क्षतिग्रस्त हो चुकी थी। जियोताई ने अपना सिर हिलाया। वह कुछ कहने ही वाला था कि तभी वह मुड़ा और प्राचीन शहर के गेट के बाहर देखने लगा। गेट के बाहर सड़क थी। यह सड़क की बजाय टायरों की पटरियों वाला एक उबड़खाबड़ रास्ता जैसा लग रहा था। एक आकृति धीरे धीरे प्राचीन शहर के द्वार के पास पहुंची। मेरे पिताजी आए हैं, जियोताई की आंखें चमक उठीं। वह आदमी उनके पास चला गया। उसने पुआल से बनी शंक्वाकार टोपी पहनी थी ताकि वे उसका चेहरा न देख सकें। उस आदमी के कपड़े अस्तव्यस्त थे, मानो उसे लूट लिया गया हो। जियोताई उसके पास नहीं गई। वह गेट पर इंतजार कर रहा था। जब वह आदमी अंतः गेट पर पहुंचा तो आकाश, मुबाई, झाओ मान्यन, झांग शियाओ, जियांग शाओक्सू, लिंगलिंग और सोंग फियाओ ने भौहें चढ़ा लीं। वे विस्मित थे। वे गंध से बता सकते थे कि वह आदमी इंसान नहीं था। शंक्वाकार टोपी के नीचे हरी चमकती आंखों की एक जोड़ी दिखाई दे रही थी। उसका चेहरा भूत की तरह पीला पड़ गया था। उसके चेहरे पर पंजे का निशान था, जिससे उसके गाल की हड्डी और दांतों की कतारें दिख रही थीं। आधी रात में खाली शहर और भी डरावना और खौफनाक लग रहा था। पापा, जियोताई इस दिनचर्या से परिचित लग रही थी। एक मरे हुए मुबाई और झाओ जियाओ ने सर्वसम्मति से कहा। एक मरे हुए व्यक्ति के पास इंसान के समान बुद्धि थी। वह वहीं खड़ा रहा और अपनी निगाह आकाश और उसके समूह पर टिका दी। क्या तुम मुझे पकड़ने आए हो? आपको पहले यह सुनिश्चित करना होगा कि आप ऐसा कर सकते हैं, मरे ने आत्मसंतुष्टता से मुस्कुराया। जब वह मुस्कुराया और अपने सामने के दांत दिखाए तो खून के धब्बों ने अंतर को खराब कर दिया। इसने अभी कुछ समय पहले ही किसी की हत्या की थी। हम कुछ प्राचीन सुरागों का अनुसरण कर रहे थे और वे हमें यहाँ ले आए। क्या आप उन दिनों इस प्राचीन शहर की दीवार के संरक्षक थे? हम दीवार पर उकेरे गए शब्दों का अर्थ जानना चाहेंगे, लिंगलिंग ने पूछा। वे इससे डरे नहीं। आखिरकार उन्होंने प्राचीन राजधानी में कई मरे हुए लोगों को देखा था। हालांकि उन्होंने कभी नहीं सोचा था कि जियोताई हर दिन एक मरे हुए व्यक्ति के घर वापस आने का इंतजार करती थी। यह एक पोर्टल है जो एक मकबरे की ओर जाता है।
मैं एक मकबरे का निगरानी करता हूँ। मैंने इसकी रखवाली की है। मुझे याद नहीं है कि मैं कितने समय से इसकी रखवाली कर रहा हूँ, मरे ने उत्तर दिया। हम अंदर कैसे आए, आकाश ने पूछा। बहुत सरल। तुम मेरे पास आओ, फिर गेट से बाहर चलकर समाधि तक पहुंचोगे, मरे ने कहा। पिताजी, वे बुरे लोग नहीं हैं, जियोताई ने उत्सुकता से कहा। लेकिन मैं भी एक अच्छा आदमी नहीं हूँ। मरे नहीं हंसे। इसने आकाश और उसके समूह को अपनी हरी आँखों से अनिच्छा से देखा। मैंने अभी अभी एक व्यक्ति को मार डाला है। आकाश ने कहा, और मुझे यकीन है कि वह व्यक्ति मारे जाने के लायक था। आप कैसे बता सकते हैं? मरे हैरान थे। आकाश ने कहा, अगर वह व्यक्ति वही है जिसने आपके बेटे को जगाया है तो वह मौत का हकदार है। उसने कई लोगों को नुकसान पहुँचाया है। उसने अवेकनिंग स्टोन को बहुत ऊँची कीमत पर बेचा और जिसे भी वह पसंद आया, उसे बेच दिया, मरे ने एक विराम के बाद कहा। मैजिक एसोसिएशन ऐसी जागृति को मान्यता नहीं देता है। यहाँ तक कि अगर बच्चा उचित उम्र तक पहुँच जाता है तो भी मैजिक एसोसिएशन उन्हें विधर्मी मानकर गिरफ़्तार कर लेगी। उनका भविष्य बर्बाद हो जाएगा, मुबाई ने कहा। अंडर ने अपनी शंक्वाकार टोपी उतार दी और दीवार पर रख दी। तो मैं मानता हूँ कि आप घूमने वाले शिकारी नहीं हैं, जो मुझे पकड़कर अपनी उपलब्धियों की सूची में शामिल करना चाहते हैं। हम उसके लिए यहाँ नहीं हैं। हम बस इस प्राचीन शहर की दीवार पर उकेरे गए शब्दों का अर्थ जानना चाहते हैं। यदि यह एक पोर्टल है तो यह कैसे खुलता है? पोर्टल कहाँ ले जाता है? आकाश ने पूछा। अंडर ने अपने एक हाथ से अपनी शंक्वाकार टोपी ली और दूसरे हाथ से जियो ताई की ओर लहराकर उसे अपनी तरफ़ आने का संकेत दिया। आकाश ने जियो ताई को नहीं रोका। उसने बच्चे को मरे हुए लोगों के पास जाने की अनुमति दे दी। आखिर आकाश का उसे बंधक बनाने का कोई इरादा नहीं था। मैं यहाँ पर पहरा दे रहा हूँ। आपको क्या लगता है ऐसा करने का मेरा उद्देश्य क्या है? मेरा उद्देश्य आप जैसे अनावश्यक लोगों को अंदर घुसने से रोकना है, मरे ने दृढ़ता से कहा। जियोताई अपने पिता के पीछे छिप गया। चूँकि आप इस पर पहरा दे रहे हैं तो वहाँ कुछ लोग होंगे जिन्हें अंदर जाने की अनुमति है। क्या तुम्हें हराने वाले लोग इसमें शामिल हो सकते हैं? आकाश कुछ कदम आगे बढ़ा। आप बहुत आश्वस्त दिखते हैं। जैसा कि मैंने पहले उल्लेख किया है, मैं बहुत बहुत लंबे समय से रह रहा हूँ। मरे की आँखों में हाड़ कंपा देने वाली रोशनी चमक उठी। यदि यह सच नहीं होता कि मरे हुए व्यक्ति एक लाश की तरह दिखते थे तो यह मूल रूप से एक इंसान से बहुत अलग नहीं था। वह मरे हुए प्राणी जो इतना करीब से इंसान जैसा दिखता था, हमेशा उच्च स्तर का होता था। अधिकांश मरे हुए लोग पूर्ण सोच चाहते थे। वे अमर शरीरों के साथ शक्तिशाली पैदा हुए थे। हालाँकि यदि उन्हें सामान्य मस्तिष्क दिया जाता तो वे बहुत पहले ही पृथ्वी के शासक बन गए होते। आइए इसे सरल बनाएँ। अगर हम तुम्हें हरा दें तो क्या तुम हमें जाने दोगे? आकाश ने पूछा। भले ही मैं हार गया हूँ, मैं आपको पोर्टल के माध्यम से नहीं बताऊँगा, अंडरड ने कहा। पिताजी, लेकिन क्यों? अगर वे जीतते हैं तो क्या आपको उन्हें सच नहीं बताना चाहिए? जियोताई ने असमंजस में पूछा। यह कोई बच्चों का खेल नहीं है।
यदि वे मुझे हरा देते हैं और मेरा रहस्य उजागर कर देते हैं, जो मैंने मकबरे के अंदर छिपे खजाने के बारे में इतने वर्षों से छिपा रखा है तो बदले में मुझे क्या मिलेगा? कुछ नहीं। इसके बजाय मैं नौकरी खोने जा रहा हूँ, मरे ने कहा। आकाश चुप था। ऐसा लग रहा था कि मरे हुए लोग भी अपनी नौकरी खोने से डर रहे थे। हम आपके बेटे की मानसिक क्षति को ठीक करने में आपकी मदद कर सकते हैं ताकि वह जादू स्कूल में जा सके। मुझे यकीन है कि आप अपने बेटे को इस सुदूर जगह पर नहीं रखना चाहेंगे, है ना? आकाश ने कहा। वास्तव में मरे की हरी आँखें चमक उठीं। क्या हमें ऐसा लग रहा है कि हम आपको और आपके बेटे को नुकसान पहुंचाएँगे? हम बस अपने पूर्वजों से प्राप्त टोटेम जानवर के सुराग खोज रहे हैं। देश के संकट को सुलझाने के लिए हमें टोटेम जानवर की मदद की ज़रूरत है। प्राचीन राजा मेरे गुरु हैं। नाइन सेरेनिटीज की रानी मेरी दोस्त है। हम कई मरे हुए लोगों के बहुत करीब हैं। आप एक सामान्य प्राणी से अलग नहीं हैं। अपने आप को ऐसी कठिन स्थिति में डालने का क्या मतलब है? आकाश ने कहा। सौदा। क्या आप अब भी लड़ाई चाहते हैं? आकाश ने पूछा। कोई ज़रूरत नहीं है। यदि तुमने मुझे धोखा देने का साहस किया तो तुम्हारा अंत शिक्षक की तरह होगा। मेरा मतलब वही है जो मैंने कहा था। मरे ने कहा। भीड़ आश्चर्यचकित थी। उन्होंने मान लिया था कि मरे हुए लोगों के पास बातचीत के लिए कोई जगह नहीं है और उन्हें एक क्रूर लड़ाई में शामिल होना होगा। किसने सोचा होगा कि मरे हुए व्यक्ति को अपने बेटे की इतनी चिंता होगी? भले ही अंडरड ने जियोताई के साथ अपने रिश्ते के बारे में कुछ भी उल्लेख नहीं किया, लेकिन यह स्पष्ट था कि वह अंडरड का जैविक पुत्र नहीं था। मरे हुए लोग कई वर्षों से प्राचीन शहर की दीवार की रखवाली कर रहे थे। इसकी ताकत आठ दिशाओं के मृत राजाओं से कमतर नहीं थी। जब आकाश मुबाई और झांग जियाओ ने अंडरड से संपर्क किया तो उन्हें स्पष्ट रूप से एहसास हुआ कि इसकी आभा शासक स्तर की थी। मरे हुए लोग कई हज़ार वर्षों तक जीवित रहे थे। यह संभवतः एक जीवित मानव पुत्र को कैसे जन्म दे सकता है? यह सबसे अधिक संभावना थी कि जियोताई शहर में एक परित्यक्त अनाथ थी जिसे शायद मरे हुए लोगों ने गोद ले लिया था। वह दिन में विक्रेताओं के साथ रहता था और कभी कभी विक्रेता के बच्चों के साथ खेलता था। इस बीच मरे ने रात में उसकी देखभाल की। जियोताई एकमात्र व्यक्ति थी जिसने शहर में रातें बिताईं। उसने बताया होगा कि उसके पिता दिन में काम करते हैं और देर रात को लौटते हैं। रात में शहर में कोई भी नहीं रुका जिसे पता चले कि उसके पिता मरे हुए थे। बच्चे का कोई परिवार नहीं था और वह रात में सुनसान बाज़ार में अकेला रहता था। उसने अपनी रातें एक मरे हुए व्यक्ति के साथ बिताईं जो कई वर्षों से प्राचीन शहर की दीवार की रखवाली कर रहा था। ज्योताई को एक मरे हुए व्यक्ति ने गोद लिया था। दिन में मरे शक्तिहीन थे। इसलिए उसकी देखभाल के लिए उसे विक्रेताओं और शहर के लोगों पर निर्भर रहना पड़ा। यह केवल रात में ही उसका साथ दे सकता था। ज्योताई के लिए इस स्तर पर सुरक्षित रूप से बड़ा होना आसान नहीं था। वह कुछ बेईमान लोगों से मिला। दस साल की उम्र में उन्हें जगाने वाला जादूगर उनमें से एक था। कुटिल जादूगर ने जियोताई के हाथ में कुछ मूल्यवान चीज़ देखी होगी। इसलिए उसने अज्ञानी शहर के लोगों को मूर्ख बनाया और जियोताई को जगाया। इतने वर्षों तक यहाँ पहरा देते रहना क्या तुम्हें निरर्थक नहीं लगता? झाओ मान्यन ने पूछा। इससे आपका कोई लेना देना नहीं है, मरे ने शांति से कहा। थोड़ा कम बोलोगे न? विशेषकर यदि आप नहीं जानते कि आप किस बारे में बात कर रहे हैं।
जियांग शाओक्सू ने झाओ मन्यन की ओर देखा। ठीक है, आगे बढ़ो क्योंकि तुम इसमें बहुत अच्छे हो, झाओ मान्यन किनारे पर खड़ा था। आकाश ने अपना हाथ हिलाया और जियो ताई को अपने पास आने के लिए बुलाया। भले ही उन्होंने अंडरडेड के साथ सौदा नहीं किया होता, फिर भी आकाश ने जियो ताई की मानसिक क्षति को ठीक कर दिया होता। उन्होंने और मुबाई ने हेलन पर्वत की बग घाटी से सोल हनी प्राप्त किया था। सोल हनी किसी की मानसिक क्षति को ठीक करने के लिए सबसे अच्छी दवा थी। अद्वितीय सोल हनी के बिना उन्हें ठीक होने के अवसर के लिए जियो ताई को पार्थेनन मंदिर भेजना होगा। इसे लो। इससे उसकी आत्मा का पोषण हो सकता है। एक मरे हुए व्यक्ति के रूप में आपको पता होना चाहिए कि इसका सर्वोत्तम उपयोग कैसे करना है। आकाश ने सोल हनी का एक छोटा सा हिस्सा निकाला और जियो ताई को दे दिया ताकि वह इसे अपने पिता को दे सके। जब मरे को सोल हनी प्राप्त हुआ तो उसकी हड्डियाँ कंपा देने वाली आभा कम हो गई। द अंडर वास्तव में जियो ताई के बारे में चिंतित था। धन्यवाद, मरे की भयंकर हरी आँखें धुंधली हो गईं और काली पुतलियाँ दिखाई देने लगीं। आपने बताया कि वहाँ नीचे एक समाधि है। यह किसकी समाधि है? आकाश ने पूछा। मुझे लगा कि आप यह पहले से ही जानते हैं, क्योंकि आप यहाँ अपना रास्ता ढूँढने में सक्षम थे, मरे ने कहा। यह पवित्र टोटेम जानवर की समाधि है, लिंगलिंग ने उत्तर दिया। मरे ने सिर हिलाया। भीड़ असहाय और निराश दिख रही थी। उन्होंने इतने सारे टोटेम जानवरों को खोजने में बहुत मेहनत की थी। उन्हें पवित्र टोटेम जानवर तक ले जाने वाले संपूर्ण सुरागों की खोज में बहुत कष्ट सहना पड़ा, लेकिन अंत में उन्हें एक मरे द्वारा संरक्षित उसकी समाधि मिल गई। क्या सचमुच अब इस दुनिया में कोई अन्य जीवित पवित्र कुलदेवता जानवर नहीं है? दिव्य हिरण के सींग, काले सांप का शव, ग्रीन ईस्ट सी गौड़ का पंजा, स्वर्गीय निशान पवित्र बाघ की खोपड़ी और एओफू के तराजू। लिंगलिंग ने बुदबुदाया। उसने और जियांग शाओक्सू ने मूल रूप से सोचा था कि प्रत्येक टोटेम जानवर एक पवित्र टोटेम जानवर के विभाजित हिस्सों का प्रतिनिधित्व करता है। हालाँकि ग्रीन ईस्ट सी गौर से सुराग प्राप्त करने के बाद उन्हें एहसास हुआ कि विभिन्न टोटेम जानवर वास्तव में एक भी पवित्र टोटेम जानवर का प्रतिनिधित्व नहीं करते थे। एक टोटेम जानवर में दो पवित्र टोटेम जानवरों की रक्तरेखा हो सकती है। उदाहरण के लिए ब्लैक टोटेम सांप डार्क कछुए के सिर और पूंछ का प्रतिनिधित्व करता था। इसने लेक आइलैंड की पत्थर की दीवार पर भित्तिचित्र बादल पर विशाल सर्प के शरीर का भी प्रतिनिधित्व किया। लिंगलिंग ने टोटेम जानवरों के सुरागों को एक और पवित्र टोटेम जानवर के लिए पुनर्गठित किया और अंततः उसे लेक आइलैंड में बादल पर महान सर्प की अधिकांश रूपरेखा मिली। उसने सोचा कि इसकी सबसे अधिक संभावना है कि इससे इस दुनिया में पवित्र कुलदेवता जानवर जीवित बचे रहेंगे, लेकिन वे केवल एक समाधि में ही समाप्त हो गए। वे बहुत निराश हुए। यदि यह केवल एक समाधि होती तो वे कम से कम खुद को मज़बूत करने के लिए पवित्र टोटेम जानवर की शेष शक्ति प्राप्त कर सकते थे। हालाँकि इससे उन्हें उन संकटों को हल करने में मदद नहीं मिलेगी जिनका सामना संपूर्ण पूर्वी तटरेखा कर रही है। क्या हम वहाँ जा रहे हैं या नहीं? झाओ मान्यन से पूछा। हम हैं। कौन जानता है कि हमें अन्य पवित्र कुलदेवता जानवरों के बारे में सुराग मिल सकता है? व्हाइट टाइगर टोटेम जानवर कुनलुन में है। सबसे बुरी बात जो संभवतः हो सकती है, वह यह है कि हम कुनलुन पर्वत पर चढ़ेंगे। हम जो कुछ भी कर सकते हैं, उसे बचा लेंगे, भले ही वहाँ केवल हड्डियों का ढेर ही क्यों न हो। आकाश ने उन्हें आश्वासन दिया। लैन यांग शहर में रहस्यमयी पंखों का केवल एक पूल ही बचा है। बादल पर महान सर्प अपनी समाधि के साथ बचा हुआ है।
दो सबसे महान पवित्र टोटेम जानवरों की मृत्यु की पुष्टि कर दी गई है। कुनलुन से सफ़ेद बाघ और समुद्र में काला कछुआ केवल दो पवित्र टोटेम जानवर बचे हैं। जियांग शाओ ने आह भरी। चाहे वह बादल पर महान सर्प हो या रहस्यमय पंखों वाला पवित्र टोटेम जानवर, ये दो पवित्र टोटेम जानवर गहरे कछुए और सफ़ेद बाघ से अधिक शक्तिशाली थे। यह विशेष रूप से बादल पर महान सर्प के लिए था। लेक द्वीप पर इसके भित्ति चित्र से पता चलता है कि यह एक पवित्र जानवर और ब्लैक टोटेम सांप का पूर्वज था। यह कम से कम एक सम्राट स्तर का पवित्र कुलदेवता जानवर था। यह इंसानों के प्रति वफादार भी था। इसका अस्तित्व एक निषिद्ध जादूगर की तुलना में कहीं अधिक सार्थक था। भले ही इसे पाँच आधार शहरों की सुरक्षा करने में कठिनाई हो सकती है, लेकिन यह उस आधार शहर को संरक्षित कर सकता है, जहाँ इसे रखा गया था। यदि एक आधार शहर अभी भी जीवित था तो मनुष्यों के पास तटों के साथ अपने क्षेत्रों को पुनः प्राप्त करने की आशा की किरण थी। यदि संपूर्ण पूर्वी तटरेखा ढह गई तो मनुष्यों का अस्तित्व खतरे में पड़ जाएगा। मृत्यु अवश्यंभावी होगी। मैं तुम्हें अंदर जाने दूँगा। याद रखें, मकबरे के अंदर कहीं और न घुसें। बस उस टोटेम जानवर की खोज पर ध्यान केंद्रित करें जिसे आप ढूंढ रहे हैं। अन्यथा आप खोजबीन करते हुए मर सकते हैं, मरे ने कहा। धन्यवाद, आकाश ने कृतज्ञतापूर्वक कहा। अगर हम अंदर से कुछ ले लेंगे तो आपका क्या होगा, लिंगलिंग ने पूछा। मरे ने कुछ देर तक प्रश्न पर विचार किया और मुस्कुराए। कोई फ़र्क नहीं पड़ता। आखिरकार आप मकबरे में प्रवेश करने वाले लोगों का पहला जत्था नहीं है। मैं बहुत सक्षम चौकीदार नहीं हूँ। मरे हुए लोग उस दीवार की दरार की ओर चले गए जहाँ से जियो ताई ने पहले मिट्टी को बाहर निकाला था। उसने अपनी उंगली फैलाई और दीवार पर बने पैटर्न के साथ चलने लगी। वह क्षेत्र जहाँ उसकी उंगली ब्रश की गई थी, हल्का सा चमक रहा था। जब मरे हुए ने दीवार पर एक दरवाज़ा बनाना समाप्त किया तो चंद्रमा स्पष्ट आकाश में प्राचीन शहर के गेट के ऊपर था। चाँद सफ़ेद पर्दे की तरह चमक रहा था। चांदनी की रोशनी प्राचीन शहर के गेट के बाहर के सामान्य मैदानों को प्रतिबिंबित करती थी। लेकिन जब प्राचीन शहर के गेट के अंदर के क्षेत्र पर रोशनी पड़ी तो उन्हें दिन में देखे गए दृश्य से बिल्कुल अलग दृश्य का सामना करना पड़ा। चांदनी के प्रतिबिंब के तहत प्राचीन शहर के गेट के अंदर प्राचीन युग की कई इमारतें दिखाई दी। हालाँकि सड़कें, लोग और सैनिक सिर्फ़ प्रेत थे, आकाश और उसके समूह को ऐसा लगा जैसे वे समय में पीछे यात्रा कर चुके हों। उनका परिवेश भीड़भाड़ वाला, जीवंत और जीवंत था। आओ एक बार फिर स्काई ऑब्जर्विंग सिटी चलें। मरे हुए लोगों ने भीड़ को प्राचीन शहर के गेट से बाहर आमंत्रित किया और उन्हें गेट के नीचे से बाहर चलने और फिर गेट से अंदर चलने का इशारा किया। कितना अद्भुत डिज़ाइन है। प्राचीन अराजकता और अंतरिक्ष तत्व की जादुई शक्ति का उपयोग आधुनिक युग में आभासी वास्तविकता जितना ही उन्नत है। झाओ मान्यन ने चिल्लाकर कहा, जब उन्होंने स्काई ऑब्जर्विंग सिटी में दोबारा प्रवेश किया तो उन्होंने खुद को एक अलग दुनिया में पाया। वे अब एक छोटे शहर के उबड़खाबड़ बाज़ार में नहीं थे। स्काई ऑब्जर्विंग सिटी अतीत में अपनी वर्तमान स्थिति से अधिक समृद्ध थी। आकाश और उसके समूह ने कई मंडप, महल, मंदिर और ऊँचे और राजसी प्राचीन शहर की दीवार के जंगल देखे।
यह कल्पना करना और समझना कठिन था कि वे एक ऐसे शहर के बीच में थे जिसके बारे में उन्होंने केवल सुना था। यह अविश्वसनीय रूप से यथार्थवादी था। जब उन्होंने ईंटों को छूने के लिए हाथ बढ़ाया तो उन्हें उनकी ठंडक और कठोरता का एहसास हुआ। क्या हमने समय के माध्यम से यात्रा की? झाओ मान्यन का जबड़ा टूट गया। भीड़ ने अपने आसपास का सर्वेक्षण किया। एक पल के लिए उन्हें आश्चर्य हुआ कि क्या उनका दिमाग उनके साथ चालें खेल रहा था, या क्या वास्तव में ऐसे प्राचीन शहर का अस्तित्व था कि किसी ने समय को भी बर्दाश्त करते हुए इसे स्वर्गीय जादू से सील कर दिया था। सड़कों पर भीड़ थी। कलवारी जादूगरों का एक बड़ा समूह प्राचीन शहर के गेट की ओर बढ़ा और भीड़ ने तुरंत उनके लिए रास्ता बना दिया। कैलवरी जादूगर आकाश और उसके समूह की ओर बढ़ रहे थे। हालाँकि कैलवरी जादूगरों ने उन्हें ऐसे घेर लिया मानो उन्होंने उन्हें वहाँ देखा ही न हो। वे अपने समूह के ठीक पीछे चले गए। यह एक भुथा शहर जैसा है। चांदनी एक फोटोग्राफिक फ़िल्म के रूप में कार्य करती है, जबकि प्राचीन शहर का द्वार प्रक्षेपण के रूप में कार्य करता है। हम जो देख रहे हैं, वह केवल प्राचीन युग की प्रक्षेपित छवियाँ हैं, लिंगलिंग ने कहा। उन्होंने ये बातें रिकॉर्ड क्यों की? क्या वे हमें यहाँ क्या हुआ उसके बारे में कुछ बताने की कोशिश कर रहे हैं? जियांग शाओक्सू ने अपने परिवेश का सर्वेक्षण करते हुए कहा, इसका एक निश्चित विशेष अर्थ होना चाहिए। भीड़ स्काई ऑब्जर्विंग सिटी की ओर अधिक गहराई तक बढ़ती रही। अचानक आसमान धधकते हुए लाल हो गया। अगले ही पल शहर के भीतर के घर और दीवारें ऐसी लगने लगी मानो आग में जल रही हों। शांत शहर एक पल में अव्यवस्थित हो गया। सड़कों पर रहने वाले लोग भाग गए। प्राचीन अधिकारी और जादूगर तुरंत एकत्र हुए और आकाश में किसी चीज़ के विरुद्ध लड़ने लगे। विचित्र और विनाशकारी शक्ति ने शहर पर विभिन्न दिशाओं से प्रहार किया। इन ऊर्जाओं के कारण कई लोग खून के कुंड में बदल गए। ऐसा लग रहा था कि शहर पर किसी तरह का हमला हो गया है। नगर में सर्वत्र आग जल रही थी। शव बिखरे हुए थे। कई विधवाओं और बच्चों ने अपने घर खो दिए और मदद के लिए रोने लगे। दांग दांग दांग। प्राचीन शहर की दीवारों की दिशा से एक जोरदार धमाका हुआ। शहर की ऊँची ऊँची दीवारें ज़ोर ज़ोर से हिलने लगीं। आकाश ने अपना सिर घुमाया और प्राचीन शहर की दीवार की ओर देखा, जहाँ से वे प्रवेश कर रहे थे। तभी उसे एहसास हुआ कि दीवार पुनर्जीवित हो गई थी और पूरी तरह से दीवारों और ईंटों से बनी प्राचीन सैनिकों में बदल गई थी। न केवल प्राचीन शहर की दीवारें, बल्कि स्काई ऑब्जर्विंग सिटी को घेरने वाली दीवारों में भी भारी बदलाव आया। वे विभाजित हो गए और स्वतंत्र रूप से खड़े हो गए। वे भालेधारी प्राचीन सैनिक बन गए और एक पंक्ति में करीने से खड़े हो गए। वे लंबे और राजसी थे। वे स्काई ऑब्जर्विंग सिटी की निगरानी में खड़े थे। किस प्रकार का जादू प्राचीन शहर की दीवारों को योद्धाओं में बदल सकता है? आकाश आश्चर्य से चिल्लाया। नज़ारा देखने में हैरान कर देने वाला था। कुछ समय पहले प्राचीन शहर की दीवार नष्ट होने वाली थी। अगले ही पल दीवारें जीवंत हो उठीं और स्काई ऑब्जर्विंग सिटी पर किसी हमले से बचाव करने लगीं। सैनिकों से सुरक्षा पाकर उन्होंने शीघ्र ही युद्ध समाप्त कर दिया। आकाश ने अविश्वास से देखा जब सैनिक एक साथ अपनी स्थिति में लौट आए और प्राचीन शहर को घेरने वाली प्राचीन और मज़बूत शहर की दीवार में बदल गए। मिंगवो प्राचीन शहर। मिंगवो प्राचीन शहर। सोन फियाओ बुदबुदाया। आकाश ने उसकी बड़बड़ाहट सुन ली, क्या मिंगवो प्राचीन शहर ने भी यही दृष्टिकोण दिखाया? क्या आपने मिंगवो प्राचीन शहर में मूर्तियाँ नहीं देखी? प्राचीन शहर की दीवार की सामग्री मिंगवो प्राचीन शहर की मूर्तियों के समान ही है।
दादा दादी और दादी ने हमें बताया कि मूर्तियां जीवंत हो सकती हैं। हालांकि हमने प्राचीन मंत्र खो दिया है, इसलिए हम उन्हें नहीं बुला सकते। हम राक्षसों को रोकने के लिए केवल उनकी शेष दैवीय शक्ति पर भरोसा कर सकते हैं, सोंगफियाओ ने कहा। आकाश को मूर्तियां याद आ गईं। उन्होंने महसूस किया कि प्राचीन शहर की दीवारों की सामग्री वास्तव में मिंगवो प्राचीन शहर की मूर्तियों के समान ही थी। क्या मिंगवो प्राचीन शहर की मूर्तियों की उत्पत्ति यहीं हुई थी? मिंगवो प्राचीन शहर के पास कुछ विशेष मूर्तियां थीं। हालांकि पूरा स्काई ऑब्जर्विंग सिटी इन मूर्तियों से घिरा हुआ था। उस समय इतनी महान और अद्भुत जादुई शक्ति किसने डाली थी? उन्होंने प्राचीन शहर की दीवारों को कैसे पुनर्जीवित किया और उन्हें अन्य स्थानों पर स्थानांतरित किया? इसके अलावा यह स्पष्ट था कि स्काई ऑब्जर्विंग सिटी में राजसी दीवारें थीं। अब इसमें केवल एक प्राचीन शहर का द्वार ही क्यों छोड़ा गया? अन्य भागों के बारे में क्या? और इन सबका पवित्र कुलदेवता जानवर से क्या लेना देना है? आकाश, मेरे पास एक सिद्धांत है, लिंगलिंग ने गंभीरता से कहा। आकाश ने लिंगलिंग की ओर देखा। बाकी लोग उसके बोलने का इंतजार करते रहे। आप भूमिगत पवित्र झरने के संरक्षक हैं। आप पूरे समय पवित्र टोटेम जानवर की रक्षा कर सकते थे, लिंगलिंग ने कहा। अंडरग्राउंड होली स्प्रिंग का पवित्र टोटेम जानवर से क्या लेना देना है? क्या आपके पास कोई सबूत है? आकाश असमंजस में था। शहर के मध्य में हैवी सोल्जर एवेन्यू की ओर इशारा करते हुए लिंगलिंग ने कहा, जैसे जैसे हम शहर के केंद्र की ओर चलेंगे, हमें उत्तर पता चल जाएगा। हैवी सोल्जर का एवेन्यू एक मानक क्रॉस था जो स्काई ऑब्जर्विंग सिटी के चार कोनों तक जाता था। वहां केवल एक ही प्रवेश द्वार था, जो प्राचीन शहर का द्वार था जहां से उन्होंने प्रवेश किया था। बाकी बहुत संकरे दरवाजों वाली दीवारों से घिरे हुए थे। वे आमतौर पर उन संकीर्ण दरवाजों को नहीं खोलते थे। भीड़ ने लिंगलिंग का क्रूज तक पीछा किया और एवेन्यू ऑफ हेवी सोल्जर्स में एक प्राचीन कुआं पाया। कुआं इंसान की आंख जैसा था। यह गोल और स्पष्ट था और वह आकाश की ओर देखने लगा। आकाश और सोंग फियाओ अंडरग्राउंड होली स्प्रिंग से बहुत परिचित थे। जब वे प्राचीन कुएं के किनारे पर चले गए तो उनके चेहरे सदमे से भर गए। भूमिगत पवित्र झरना, प्राचीन शहर की दीवार और पवित्र टोटेम जानवर। क्या अंडरग्राउंड होली स्प्रिंग के संरक्षक वर्षों से अंडरग्राउंड होली स्प्रिंग के बजाय पवित्र टोटेम जानवरों में से एक की रक्षा कर रहे होंगे? इसने भूमिगत पवित्र झरने की अनोखी गर्मी का कारण समझाया। यह वास्तव में टोटेम शक्ति थी। आकाश ने करीब जाने की कोशिश की ताकि लिटिल लोच उसे पहचान सके, लेकिन इस पर ध्यान से विचार करने के बाद इन प्राचीन छवियों को एक प्रकार की होलोग्राफिक फिल्म दिखाने के लिए अंतरिक्ष और अराजकता के विरूपण का उपयोग करके प्रस्तुत किया गया था। यह कैसे ऊर्जा उत्सर्जित कर सकता है और लिटिल लोच को इसे अवशोषित करने दे सकता है? आकाश कुएं के पानी से परिचित था। यह नरम था, धीरे धीरे बहता था और अणु पानी की तुलना में अलग गति से चलते थे। इसकी पवित्रता एवं चमक अत्यंत विशिष्ट थी। क्या यह भूमिगत पवित्र झरना है? म्यू बाई और झांग शियाओ ने करीब से देखा। उन्होंने इतने लंबे समय से भूमिगत पवित्र झरने को नहीं देखा था, इसलिए वे इससे अपरिचित थे। उन्होंने पुष्टि के लिए आकाश की ओर देखा।
हाँ, यह भूमिगत पवित्र झरना होना चाहिए, सोंग फियाओ ने सकारात्मक उत्तर दिया। वह बहुत छोटी उम्र से ही लिचेंग आफ्टरग्लो द्वीप की आध्यात्मिक भूमि पर खेती कर रही थी। उस आध्यात्मिक भूमि ने उसे अपनी खेती का आधार वैसा बनाने दिया जैसा वह अब था। इसलिए उसने जो देखा उसके बारे में वह पूरी तरह आश्वस्त थी। अगर यह सच है तो पवित्र टोटेम जानवर को इस पूरे समय यहीं रहना चाहिए, लेकिन हमने अब तक इस पर ध्यान क्यों नहीं दिया? आकाश असमंजस में था। उन्हें भूमिगत पवित्र झरना मिल गया था तो पवित्र टोटेम जानवर कहाँ था? वे केवल प्राचीन शहर के कुछ सैनिकों को देख सकते थे जो प्राचीन शहर की दीवारों में जीवित रह सकते थे, लेकिन उन्होंने पवित्र टोटेम जानवर को नहीं देखा, यहाँ तक कि उसका एक निशान भी नहीं। यदि यह स्थान पवित्र टोटेम जानवर की कब्र थी तो उसका कंकाल कहाँ है? आकाश को आश्चर्य हुआ। अंडरग्राउंड होली स्प्रिंग पवित्र टोटेम जानवर की कुलदेवता शक्ति है। लिंगलिंग अंडरग्राउंड होली स्प्रिंग के स्रोत के चारों ओर आकाश की ओर घूमे। झाओ मान्यन ने आह भरी। यह अब निराशाजनक है। हमें यह देखने के लिए चारों महासागरों की यात्रा करनी चाहिए थी कि क्या डार्क कछुआ अभी भी जीवित है। मेरा ब्लैक टोटेम कछुआ समुद्री धाराओं का अनुसरण करना पसंद करता है जब उसके पास करने के लिए कुछ नहीं होता है। जब मैंने पूछा कि यह क्या कर रहा है तो इसने कहा कि यह कुछ ढूंढ रहा था, लेकिन यह निश्चित नहीं था कि यह क्या था। मेरी राय में ब्लैक टोटेम कछुआ अपने पिता डार्क कछुए की तलाश कर रहा है। यह या तो आर्कटिक महासागर में है या अंटार्कटिक महासागर में है, उन्होंने कहा। इतनी मेहनत करने और ऐसा परिणाम प्राप्त करने पर उन्हें निराशा हुई। ऐसा लगा जैसे वे पहली स्थिति में वापस आ गए हों। आखिरकार उन्होंने अंडरग्राउंड होली स्प्रिंग की उत्पत्ति का पता लगा लिया और जान गए कि टोटेम शक्ति क्या थी, लेकिन इससे कोई फर्क नहीं पड़ा। काले कछुए के बारे में भूल जाओ। जादुई शहर की दीवारों का क्या हुआ? अब यह क्यों चला गया? जियांग शाओक्सू ने पूछा। संभवतः लोगों ने उन्हें ध्वस्त कर दिया। मिंडवो प्राचीन शहर में कुछ हैं और द्वार यहाँ है। अन्य हजारों वर्षों से कुछ शहरों का हिस्सा थे और लंबे समय से गायब हैं, झाओ मान्यन ने कहा। हम जियो ताई के पिता से इसके बारे में पूछ सकते हैं। चूंकि वह इस जगह की रखवाली कर रहा है, उसे पता होना चाहिए। वाह, उस सड़े हुए चेहरे वाले आदमी को देखो। झांग शियाओ हो ने अचानक हैवी मिलिट्री एवेन्यू पर एक जनरल की ओर इशारा किया। जनरल ने फटा हुआ कवच पहना हुआ था। उसके बाल बिखरे हुए थे और वह थके हुए होकर मून ऑब्जर्विंग वेल की ओर चल रहा था। वह जियो ताई के पिता जैसा दिखता था। हे भगवान, यह आदमी बहुत समय से जीवित है। यह शहर शायद दो या तीन हजार साल पहले अस्तित्व में था, झाओ मन्यन ने आश्चर्य से कहा। वह इतने लंबे समय तक जीवित रहा था। उन्हें आश्चर्य हुआ कि अब उसका स्तर क्या है। सौभाग्य से उन्हें उससे लड़ना नहीं पड़ा। क्या हमें खोज जारी रखनी चाहिए? मुझे ऐसा लग रहा है कि यह अंत है। पवित्र टोटेम जानवर हजारों साल पहले ही मर गया था। झांग शियाओ को अनिर्णय महसूस हुआ। चलो यहां से बाहर निकलें और मरे हुए से पूछें, आकाश ने आह भरी। जैसे ही हर कोई प्राचीन शहर के गेट की ओर चला, प्राचीन शहर के तालाब का दृश्य अपनी मूल स्थिति में लौट आया। यह शांत और शांत था। जल्द ही आसमान फिर से लाल हो जाएगा। दिन ब दिन यह विषम घटना दोहराई जाती रहेगी। वे नहीं जानते थे कि यह उनके या भावी पीढ़ी के लिए क्या संदेश है।
या फिर यह महज एक प्रतिध्वनि थी जिसका दोहराव स्वाभाविक हो गया था। यह भूमिगत पवित्र झरने के उन संरक्षकों की तरह था जिनसे वे मिले थे। वे भूल गए थे कि उन्होंने इसकी रक्षा क्यों की थी। कब्र में मरे हुए लोगों को अब लोगों को इस रहस्यमय क्षेत्र में प्रवेश करने से रोकने का जुनून नहीं था। क्या हमें उन दिव्य दीवारों को ढूंढना चाहिए? मुझे लगता है कि वे हमारे लिए मददगार होंगे, जियांग शाओक्सू ने सुझाव दिया। हमें इस बात का कोई अंदाजा नहीं है कि दीवारें वास्तव में कहाँ स्थानांतरित की गईं। हमारे पास एकमात्र जानकारी यह है कि मिंगवू प्राचीन शहर में कुछ मूर्तियां हैं, लेकिन वे मूर्तियां इसका केवल एक छोटा सा हिस्सा हैं। आकाश ने सिर हिलाया। उन्होंने नहीं सोचा था कि वे जो जानते थे उससे वे आगे बढ़ सकते हैं। पवित्र टोटेम जानवर हजारों साल पहले गायब हो गया था, उसे उसके अवशेषों की तलाश करने का कोई मतलब नहीं लगा। जो टोटेम अभी भी जीवित थे, जैसे कि black totem snake, white tiger, green east sea god और मून मोथ फीनिक्स, संभवतः पवित्र टोटेम जानवरों के अवतार थे। चार पवित्र टोटेम जानवरों में से दो की मृत्यु हो गई थी। उन्हें नहीं पता था कि बाकी दो को कहाँ ढूंढा जाए और यह भी नहीं पता था कि उन्हें ढूंढने में बहुत देर हो चुकी है या नहीं। चलो कुनलुन चलें। कुनलुन के पास ऐसी चीजें होनी चाहिए जो हम जानना चाहते हैं और कुछ टोटेम भी हैं जिनके बारे में हमने कभी नहीं सीखा है, झांग शियाओ ने सुझाव दिया। आकाश ने सिर हिलाया। वे कुनलुन जाएंगे लेकिन अभी नहीं। टोटेम जानवर की सील का कोई सुराग नहीं था, इसलिए कुनलुन जाना समय की बर्बादी थी। कुनलुन जाने से पहले उनके पास व्हाइट टाइगर के स्थान की स्पष्ट दिशा होनी चाहिए, अन्यथा उनकी यात्रा अनावश्यक रूप से लंबी हो जाएगी। हमें प्राचीन राजधानी जाना चाहिए। ऐसा ही होता है कि हमें प्राचीन राजधानी में मरे लोगों का सफाया करने की जरूरत है। एक बार जब हम पीठ की देखभाल कर लेते हैं तो हम पूर्व में आराम से लड़ सकते हैं, झांग शियाओ ने कहा। प्राचीन राजधानी की स्थिति हमेशा से ऐसी ही रही है। प्राचीन राजा ने मरे लोगों का दमन किया था, इसलिए उनमें शिकायतें होना स्वाभाविक है। यह बिल्कुल बांधों और नदियों की तरह है। बांध हर समय नदियों को कैसे रोक सकते हैं? हमें एक छोटा गेट खोलना चाहिए जिससे खेतों और गांवों में बाढ़ नहीं आएगी। इस तरह अंडरडीड्स हमें इसके बदले कुछ आपूर्ति और सुरक्षा प्रदान कर सकते हैं, आकाश ने सुझाव दिया। प्राचीन राजधानी के मरे लोगों ने हजारों वर्षों तक उस राज्य को बनाए रखा था। मरे हुए लोग विलुप्त नहीं होंगे और प्राचीन राजा प्राचीन राजधानी की हमेशा के लिए रक्षा नहीं कर सकते थे। जैसा कि नाइन सेरेनिटीज की रानी ने भविष्यवाणी की थी, प्राचीन राजधानी को मरे हुए लोगों के साथ मिलकर उनकी सुरक्षा पर भरोसा करके और यदि आवश्यक हो तो उनसे लड़कर खुद को संभालना होगा। म्यूबाई ने सिर हिलाया। प्राचीन राजधानी हमेशा से ऐसी ही थी। इस आपदा के कारण प्राचीन राजधानी को भारी नुकसान उठाना पड़ा। उस समय प्राचीन राजा ने मरे लोगों पर लगाम लगाई और प्राचीन राजधानी को स्वस्थ होने का समय दिया। प्राचीन राजधानी फिर से समृद्ध हो गई थी। मरे हुए लोगों के अस्तित्व के परिणामस्वरूप मजबूत जादूगर और आय हुई। यह जमीन का हिस्सा था। दक्षिण में तूफान, मुख्य भूमि में भूकंप और उत्तर में रेत के तूफान आए। हालांकि लोग तूफान, भूकंप और रेतीले तूफान से अपनी रक्षा कर सकते थे। अधिकांश लोगों ने इन आपदाओं को अपने जीवन का हिस्सा मान लिया था और अपने घर नहीं छोड़े थे। आइए भाई झाओ के सुझाव का पालन करें और डार्क कछुए को खोजने के लिए आर्कटिक महासागर में जाएं।
मैं अभी तक आर्कटिक महासागर में नहीं गया हूँ, झांग शियाओ ने कहा। झाओ मान्यन ने खेल खेल में झांग जियाओ को पीठ पर थप्पड़ मार दिया। वो हंसा। मैंने मजाक किया था। हम आर्कटिक महासागर तक कैसे जा सकते हैं? आइसबर्ग जानवर क्रूर हैं और पूरा उत्तरी यूरोप इससे पीड़ित है। जियाहो, ऐसा लगता है कि आप हमें किसी और चीज में व्यस्त रखना चाहते हैं। आकाश ने भौहें सिकोड़ लीं और झांग शियाओ को घूरने लगा। नहीं, मैं नहीं, मैं तो बस। आकाश का सामना करते समय झांग जियाओ की जुबान बंद हो गई थी। झांग जियाओ बचपन से ही जब आकाश का सामना करता था तो वह हमेशा घबराया हुआ और घबराया हुआ रहता था। जब भी आकाश गंभीर होता तो वह भूल जाता कि वह एक मशहूर जनरल है जिसे इतना घबराने की जरूरत नहीं है। क्या ऐसा हो सकता है कि कमांडर हुआ नहीं चाहते कि हम वापस लौटें? क्या तट पर कुछ हुआ? आकाश ने पूछा। आकाश ने झांग शियाओ हो की योजना को समझ लिया। आकाश के सवालों का सामना करते हुए झांग शियाओ हो ने इसे अब और छिपाने की हिम्मत नहीं की। यह सच है कि कमांडर हुआ चाहता है कि मैं पूर्वी तटरेखा पर युद्ध से सभी को दूर रखूं। महासागर के राक्षस जल्द ही हमला करेंगे, आकाश ने पूछा। झांग शियाओ हो ने सिर हिलाया। इसकी आधिकारिक घोषणा नहीं की गई थी, लेकिन झांग शियाओ हो ने सम्राट किंग द्वीप पर काम किया था, इसलिए उन्होंने बहुत सी चीजों के बारे में सीखा था। कमांडर हुआ mirage dragon king and mother को मारने के लिए उत्सुक था क्योंकि वह आगामी हमले से पहले महासागर राक्षसों की ताकत को कमजोर करना चाहता था। फिर भी यह महासागर राक्षसों के हमले के खिलाफ फर्क करने के लिए पर्याप्त नहीं था, जो अपरिहार्य था। कुछ ही दिनों में महासागरीय दानव संभवतः आक्रमण करेंगे। इतनी तेजी झाओ मान्यन आश्चर्यचकित थे। हर कोई जानता था कि महासागर के राक्षस देरसबेर हमला करेंगे, लेकिन उन्होंने इतनी जल्दी इसकी उम्मीद नहीं की थी। महासागर दानव के सक्रिय होने के संकेत हमेशा मिलते रहते थे, लेकिन यह अप्रत्याशित था। समुद्र के स्तर में अचानक वृद्धि के कारण पूर्वी तटरेखा की सुरक्षा में भारी बदलाव आया। कई शहर समुद्री राक्षसों के खतरे में थे। लोगों ने कई शहरों को छोड़ दिया और पांच मुख्य आधार शहरों में स्थानांतरित हो गए। पूर्वी तटरेखा पर स्थिति अचानक गंभीर हो गई क्योंकि रहने की जगह और संसाधन धीरे धीरे कम हो गए। वे अतीत में जो जानते थे, दुनिया उससे भिन्न थी। दो बड़ी प्रलय के दौरान आकाश अनुपस्थित रहे। पहली बार उत्तरी झिंजियांग में था। खुफू ने उत्तरी झिंजियांग पर हमला किया, लेकिन पूर्वी तटरेखा पर महासागर राक्षसों के साथ अचानक युद्ध के कारण उन्हें कोई सुदृढ़ीकरण नहीं मिल सका। दूसरी बार तब हुआ जब आकाश को डार्क प्लेन में खींच लिया गया। जब आकाश डार्क प्लेन से बाहर आया तो तटीय क्षेत्र पूरी तरह से बदल चुका था। महासागर दानव पास के समुद्री क्षेत्र में लापरवाही से घूमते थे, जिससे बेस सिटी के बाहर का क्षेत्र बेहद खतरनाक हो गया था। दमनकारी स्थिति एक सर्वनाशी दृश्य की तरह थी, जिसके कारण लोगों को अंतिम पीड़ा उठानी पड़ी। यह तो सिर्फ शुरुआत थी। महासागर राक्षसों का एक बड़ा हमला अभी बाकी था। कमांडर हुआ चिंतित था। पूर्वी तटरेखा समुद्री राक्षसों के चौतरफा हमले का सामना करने की तैयारी कर रही थी। झांग जियाओ के अनुसार यह इन कुछ दिनों के भीतर होगा। मूड अचानक भारी हो गया। एक ओर राक्षसी सुनामी आकाश से राक्षस के पंजे की तरह पूर्व में बह गई। काफी देर तक आसमान में लटके रहने के बाद आखिरकार राक्षस का पंजा गिर गया। दूसरी ओर वे पवित्र टोटेम जानवर को नहीं ढूंढ सके, इसलिए वे आगामी संकट के लिए कुछ भी करने में असमर्थ थे। जब वे स्काई ऑब्जर्विंग सिटी से बाहर निकले तो रात के आकाश में घने काले बादलों ने चंद्रमा को ढक लिया और आसपास पहले से ही अंधेरा था।
जब उन्होंने पीछे मुड़कर देखा तो प्राचीन शहर का गेट अभी भी वैसा ही था, लेकिन प्राचीन शहर के गेट के पीछे का समृद्ध शहर गायब हो गया था। उन्हें केवल रेत और मलबे का ढेर दिखाई दे रहा था। ज्यादा कुछ नहीं बचा था। क्या आपको वह उत्तर मिल गया जिसकी आप तलाश कर रहे थे? कब्र का रखवाला उदास होकर मुस्कुराया जैसे उसे पहले से ही पता हो कि उन मलबे में उन्हें कुछ नहीं मिलेगा। आकाश के पास बहुत सारे सवाल थे, लेकिन उसे नहीं पता था कि कहाँ से शुरू करें। हवा दमघोंटू थी और हवा बिल्कुल भी नहीं चल रही थी। कमांडर हुआ ने झांग शियाओ को उनके साथ जाने के लिए कहा था क्योंकि उन्हें उम्मीद थी कि समूह को लड़ाई में भाग लेने से रोका जा सकता है। हालांकि क्या उनके लिए युद्ध से भागना और छिपना सही होगा? यदि वे पीछे हट गए तो क्या वे बच पाएंगे? आकाश ने ऐसा नहीं सोचा था। यदि कोई चरम दक्षिण सम्राट नहीं होता तो भले ही उन्होंने महासागर राक्षसों को समृद्ध समुद्र तट दे दिया हो, कुछ भी नहीं बदलेगा। जब महासागर के राक्षस समुद्र में नहीं थे तो वे अन्य राक्षसों से बहुत अलग नहीं थे। लेकिन मुख्य भूमि को जानते हुए आकाश समझ गया कि स्थिति आशावादी नहीं है। सबसे गंभीर समस्या ठंड का मौसम और जल स्रोतों की कमी थी। आकाश, यह देखो, लिंगलिंग ने अपना फोन अनलॉक किया और आकाश के लिए एक वीडियो चलाया। जब लिंगलिंग ने वीडियो चलाया तो आकाश ने इमारतों के गिरने की आवाज और जादू की गर्जना सुनी। ऐसा लग रहा था जैसे यह वीडियो मैजिक सिटी में घटित हुआ हो। आकाश ने लू फैमिली के मुहाने पर गगनचुंबी इमारतें देखी जो जादुई शहर का प्रतीक थीं। गगनचुंबी इमारतें लगातार सफेद बिजली की रोशनी से चमक रही थीं। समुद्र के नीचे मरे हुए लोगों का विरोध करने के लिए इस्तेमाल की जाने वाली सुरक्षात्मक बाधा फिर से खुल गई थी और एक विशाल प्रकाश बाधा ने हुआंगपु नदी को अलग कर दिया था। आकाश ने सोचा कि यह विशाल अवरोधक कुछ समय के लिए शहर की रक्षा कर सकता है। कैमरा आकाश में छेद वाले फटे हुए कपड़े की तरह विशाल खुले स्थानों को दिखाने के लिए स्थानांतरित हुआ। कुछ जगहें बिल्कुल खाली थीं। झरने की ध्वनि ने सारे शोर को दबा दिया। आकाश ने देखा कि आकाश में अंतराल से समुद्री पानी बड़ी तेजी से बह रहा है और मैजिक सिटी के कई शहरी क्षेत्रों में बाढ़ आ गई है। पीला झरना विनाशकारी सफेद ड्रैगन की तरह बढ़ रहा था। वे जादुई शहर को बेरहमी से नष्ट कर रहे थे। जो लोग भाग गए और जादूगर जो शहर की रक्षा करने की कोशिश कर रहे थे, वे इन सबके सामने महत्वहीन लग रहे थे। जादुई शहर जलमग्न हो गया। आकाश फट गया। तनु समुद्री पानी शहर में घुस गया और पेल वाटरफॉल में हलचल मच गई। भले ही यह सिर्फ एक वीडियो था, फिर भी यह चौंकाने वाला और भयानक लग रहा था। भव्य जादुई नगरी भी ऐसी विपदा से नहीं बच सकी। क्या आपने नहीं कहा कि हमारे पास अभी भी कुछ दिन बचे हैं? जियांग शाओक्सू, म्यूबाई, लिंगलिंग और झाओ मन्यन ने प्राप्त वीडियो को एकटक देखा। झांग शियाओ भी आश्चर्यचकित था। कमांडर हुआ ने उनसे कहा था कि अभी भी समय है। क्या कमांडर हुआ ने जानबूझकर मुझे धोखा दिया था? उसने मुझे इस बारे में कुछ नहीं बताया, झांग शियाओ ने सोचा। आकाश भाई, झांग शियाओ ने आकाश की ओर देखा। चलो वापस चलते हैं। दादाजी और अन्य लोग अभी भी जादुई शहर में हैं।
महासागर के राक्षसों ने हमला कर दिया है, लिंगलिंग ने जल्दी से कहा। आकाश में उन अंतरालों के कारण बड़ी मात्रा में समुद्री जल शहर में आ गया और कई महासागर राक्षस उनके माध्यम से प्रवेश कर गए। उनके पास कठोर तराजू, नुकीले नुकीले दांत, विशाल राक्षसी पूंछ और मज़बूत शरीर थे। महासागर दानवों की एक पूरी टोली स्काई गैप झरने से नीचे की ओर दौड़ी और जैसे ही वे जादुई शहर के नागरिकों की ओर बढ़े, उनके आकार के ब्लेड ठंडी रोशनी से चमकने लगे। हमने समुद्री दीवार बनाने और गगनचुंबी इमारतों में विभिन्न शक्तिशाली सुरक्षात्मक बाधाएँ स्थापित करने के लिए कड़ी मेहनत की। और फिर भी ये महासागरीय राक्षस सीधे आकाश से गिरे। ऐसा कैसे हो सकता है? यह अचानक ऐसा क्यों हो गया? झांग शियाओ को यह अविश्वसनीय लगा। कोई विशाल सुनामी नहीं थी और समुद्र का स्तर नहीं बढ़ा। हालाँकि मैजिक सिटी के ऊपर आकाश में एक के बाद एक विशाल अंतराल दिखाई दिए। समुद्री जल प्रचंड वेग से नीचे की ओर बहने लगा और महासागर राक्षसों की सेना सीधे शहर के अंदर उतर गई। इसने इंसानों की तैनाती को पूरी तरह से बाधित कर दिया। वहाँ बहुत सारे महासागर राक्षस थे और शहरी क्षेत्र में बाढ़ आ गई थी। वे इस हमले का सामना कैसे करेंगे? पर्ल इंस्टीट्यूट के एज्योर पर्ल कैंपस में ट्रैक फ़ील्ड के ऊपर एक बड़ा गैप था। गायब आकाश समुद्र के नीचे खाई की तरह था। लोगों ने जब इसे देखा तो सिहर उठे। यह अंतर केवल दस मिनट का रहा। दस मिनट के बाद उसमें से समुद्र का पानी नीचे बहने लगा। यदि यह कोई साधारण झरना होता तो जैसे ही यह मैजिक सिटी पर गिरता, लोग इसे बहा सकते थे। अंतराल बड़ा था। सफ़ेद ड्रैगन ने एज्योर पर्ल कैंपस के मैदान को पूरी तरह से कवर कर लिया था। समुद्री जल असंभव गति से कई किलोमीटर तक फैल गया। जैसे ही पानी बढ़ा, ट्रैक फ़ील्ड, शिक्षण भवन, स्टेडियम, कैफेटेरिया और एज्योर पर्ल कैंपस के जादू अभ्यास कक्ष में पानी भर गया। जब पानी की गहराई दो मीटर से अधिक हो गई तो कई महासागर दानव स्काई गैप झरने से बाहर आ गए। उनकी युद्ध क्षमताएँ भयानक थीं और उन्होंने जादूगरों को तुरंत हरा दिया। समुद्र के दानव बहुत चालाक थे। वे कमज़ोर सामान्य मनुष्य उनके लिए खतरा नहीं थे, क्योंकि वे जानते थे कि केवल जादूगर ही परिणाम देने वाले थे। वे केवल जादूगरों को निशाना बनाएँगे। वे कम से कम समय में इंसानों की सशस्त्र सेनाओं को खत्म करना चाहते थे। एक बार जब जादूगरों का काम खत्म हो गया तो वे मनुष्यों को अपनी इच्छानुसार मार सकते थे। पर्ल इंस्टीट्यूट कई जादूगरों का स्थान था। आखिरकार यह एक जादुई विद्यालय था। शक्तिशाली फिशमैन जनरल इन मध्यवर्ती स्तर के जादुई छात्रों के सामने राक्षस राजाओं के समान थे। उनके तराजू अधिकांश मध्यवर्ती स्तर के जादू से बचाव कर सकते थे और उनके हाथों में मौजूद हड्डी की छड़े कमज़ोर जादू के छात्रों के लिए एक बड़ा खतरा पैदा करती थीं। जल्दी करो और आपातकालीन आश्रय की ओर भागो। जल्दी करो और आपातकालीन आश्रय की ओर भागो, कई जादू शिक्षक चिल्लाए। जब उन्होंने आधार शहर का निर्माण किया तो उन्होंने विभिन्न महत्वपूर्ण स्थानों पर आपातकालीन आश्रय स्थल स्थापित किए। आश्रयों ने युद्ध को सीधे शहर में फैलने से रोका और उनमें से अधिकांश सुरक्षा के लिए आम नागरिकों को प्रदान किए गए थे। आह, दौड़ना, वहाँ मत भागो। शिक्षण भवन में विद्यार्थियों का एक बड़ा समूह कक्षाएँ ले रहा था। वहाँ लगभग एक हज़ार नए छात्र थे, जिनमें से सभी ने एक महीने से अधिक समय पहले स्कूल में प्रवेश किया था। अधिकांश नए छात्र अभी भी बुनियादी स्तर पर थे और उनकी युद्ध शक्ति वरिष्ठ छात्रों की तुलना में नहीं थी।
वे भी अपने वरिष्ठों की तरह संगठित और युद्ध के लिए तैयार नहीं थे। छात्र कमांडर स्तर के फिशमैन जनरलों से अकेले नहीं लड़ सकते थे। हालाँकि उन्होंने संकट के इस समय में एक साथ काम करना और विभिन्न विभागों के जादूगरों की एक आपातकालीन टीम बनाना सीखा। साथ में ये मैच टीमें फिशमैन जनरल्स का विरोध कर सकती थीं। हालाँकि नए छात्र केवल बुनियादी स्तर पर थे। उनका जादू फिशमैन जनरलों के तराजू को भी नहीं तोड़ सका। भले ही एक हज़ार से अधिक जादूगरों ने एक समूह बनाया, वे फिशमैन जनरलों के एक समूह के विनाशकारी हमले का सामना नहीं कर सके। फिशमैन जनरलों की संख्या अभी भी बढ़ रही थी। सैकड़ों फिशमैन जनरल स्काई गैप झरने से नीचे उतरे। ऐसा प्रतीत होता है कि महासागर राक्षसों की योजना सही थी। वे जानते थे कि यह जादुई विद्यालय उनके लिए बाधा बन सकता है, इसलिए उन्होंने शुरुआत से ही भयानक ताकत वाले महासागर राक्षसों की एक सेना भेजी। उनमें से अधिकांश कमांडर स्तर के फिशमैन जनरल थे, इसलिए नए छात्र उनके खिलाफ नहीं लड़ सकते थे। इसके अलावा एज्योर पर्ल परिसरों में उनमें से सैकड़ों थे। स्थिति गंभीर थी और हर कोई निराश महसूस कर रहा था। लोगों ने एक जादुई सभ्यता बनाने के लिए कड़ी मेहनत की थी और छात्रों ने एक दिन दुनिया को बदलने की उम्मीद में जादू सीखने के लिए कड़ी मेहनत की थी। हालाँकि जब उन्होंने इन क्रूर कमांडर स्तर के राक्षसों को देखा तो उन्हें महत्वहीन महसूस हुआ और उन्हें लगा कि जो जादू उन्होंने सीखा था वह दुश्मनों के खिलाफ बेकार था। उन्हें आश्चर्य हुआ कि क्या इस दुनिया में जादूगर होने का कोई मतलब है। समुद्र के तल पर वापस जाओ। चीख पुकार के बीच शिक्षण भवन के सबसे ऊँचे हिस्से से एक गंभीर मंत्र की ध्वनि सुनाई दी। उसकी आवाज़ इतनी शक्ति से भरी थी, मानो एक विशाल घंटी पूरे विस्तार में गूंज रही हो। उन्होंने साधारण वस्त्र पहने थे, उनकी लहराती हुई दाढ़ी थी और उनके पूरे शरीर पर चांदी नीली चमक इतनी चमकदार थी कि आकाश फीका लग रहा था। उसने अपनी हथेली लहराई और एज्योर पर्ल परिसरों में बेचैन समुद्री पानी एक प्रक्षेपवक्र में बहने लगा। धारा अशांत थी। सादे वस्त्रधारी व्यक्ति ने समस्त समुद्री जल को नियंत्रित कर उसे विपरीत दिशा में प्रवाहित कर दिया। मैदान के पास समुद्र का पानी तेज़ी से घूमने लगा। ऊंचाई से नीचे देखने पर लोगों को एहसास हुआ कि समुद्र का पानी एक विशाल भंवर में बदल गया है और भंवर और भी अधिक शक्तिशाली हो गया है। जो फिशमैन जनरल हमला करने जा रहे थे, वे लगातार भंवर के नीचे तक खींचे हुए थे। यह अज्ञात था कि भंवर का निचला भाग कहाँ समाप्त हुआ। यह सैकड़ों फिशमैन जनरलों वाली एक विनाशकारी सेना थी। हालाँकि वे सभी चूस लिए गए और भंवर के नीचे एक अन्य स्थान पर खींच लिए गए। इस अथाह भंवर में समुद्र का पानी भी बह रहा था। एज्योर पर्ल कैंपस धीरे धीरे अपने जलमग्न क्षेत्र से बाहर आ गया। आकाश में समुद्र का पानी अभी भी अंतराल से बह रहा था। मैदान में भंवर ने समुद्री जल को अन्य स्थानों पर पुनर्निर्देशित कर दिया, जिससे बमुश्किल संतुलन बना। दीन जियो, क्या आकाश में अंतर को रोकना संभव है? श्री बाई में चिंतित थे। दीन जियो ने कहा, इसे रोकना आसान नहीं है। यह कैसा जादू है? यह आकाश को फाड़ सकता है और समुद्री जल को नीचे गिरा सकता है। बहुत सारे समुद्री राक्षसों ने शहर पर आक्रमण किया है। हम इस लड़ाई में कैसे लड़ेंगे? मंत्री वू ने कहा। एमएस झो, जल्दी करो और बच्चों को पहले आपातकालीन आश्रय में ले जाओ। अगर वे लड़ने को तैयार हैं तो वे रुक सकते हैं।
दीन जियाओ उदास दिखे। यह बहुत अचानक और बहुत भयानक था। भले ही मैजिक सिटी में शहर स्तरीय पवित्र जादूगर डीन जियो को पता था कि महासागर के राक्षस हमला करेंगे, उन्होंने कभी नहीं सोचा होगा कि वे इस तरह से हमला करेंगे। कौन सा राक्षस राजा इस विधि से आकाश को फाड़कर नगर में समुद्री जल डाल सकता है? यदि वे इस राक्षस राजा को नहीं मारते तो वे यह युद्ध हार जाते। महासागर के राक्षसों ने आम नागरिकों पर हमला नहीं किया, बल्कि जादूगरों पर हमला करते रहे। वे शायद इंसानों को गुलाम बनाकर कैद में रखना चाहते थे। जादूगरों के बिना पूरे आधार शहर के नागरिक रक्षाहीन हो जाएँगे और उनके पास गुलाम बनने के अलावा कोई विकल्प नहीं बचेगा। डीन जियो। मध्य हवा में चील के पंखों वाला एक आदमी ठंडी अभिव्यक्ति के साथ उड़ गया। डीन जियो ने अपना सिर उठाया और उस आदमी की ओर देखा। फॉरबिडन कर्स एसोसिएशन ने मुझे आने का आदेश दिया। ईगल पंख वाले व्यक्ति ने कहा, मुझे पता है, लेकिन मैं अभी नहीं जा सकता। ईगल पंख वाले व्यक्ति ने गंभीरता से कहा, मैजिक सिटी में आप एकमात्र जल तत्व निषिद्ध जादूगर हैं और मैजिक सिटी को आपकी और भी अधिक जरूरत है। श्री बाई मेई स्तब्ध रह गए। उसने आश्चर्य से डीन जियो को देखा। पूरा पर्ल इंस्टीट्यूट जानता था कि डीन जियो का बहुत सम्मान किया जाता था और वह एज्योर पर्ल कैंपस में नए छात्रों को तैयार करने पर ध्यान केंद्रित कर रहा था। वे जानते थे कि उसके पास उच्च साधना है और वह एक उत्कृष्ट गठन जादूगर था। हालाँकि उनमें से कोई भी नहीं जानता था कि वह एक निषिद्ध जादूगर भी था। जब लोग treasure mountain excellence high school की लाइब्रेरी की छत पर खड़े थे तो उन्हें तुरंत गंदला नीला समुद्र दिखाई दे रहा था। हालाँकि यह सबसे अधिक नशीला नीला रंग नहीं था, फिर भी यह किसी व्यक्ति को स्तब्ध कर देने के लिए पर्याप्त था। परिवार की कठिन मांगों के कारण म्यू नुजियाओ विद्रोही स्थिति में था। उसने जिंग एन का स्कूल छोड़ दिया था और ट्रेजर माउंटेन में एक्सीलेंस हाई स्कूल चली गई थी। वह अपने परिवार में होने वाली जटिल लड़ाइयों और अर्थहीन तुलनाओं से दूर रहना चाहती थी। उस समय उसे हमेशा लाइब्रेरी की छत पर जाना पसंद था। वह अकेले पढ़ सकती थी और चुपचाप बहुत दूर से समुद्र को देख सकती थी। उन्होंने उत्कृष्टता हाई स्कूल के उपनिदेशक के रूप में कार्य किया। जब वह दोबारा यहाँ आई तो उसे एक ऊँची समुद्री दीवार दिखाई दी। कई सैनिक बाँध पर गश्त कर रहे थे और वह अब समुद्र नहीं देख सकती थी। आज एक्सलेंस मैजिक हाई स्कूल के विद्यार्थियों के लिए अभ्यास का दिन था। इस युग में इन छात्रों के लिए जो जादू भी नहीं कर सकते थे, अभ्यास के लिए उपयुक्त स्थान ढूंढना आसान नहीं था, लेकिन हर हाई स्कूल को यह अवश्य करना चाहिए। मौसम अच्छा था। मुनुजियाओ ने छत पर ध्यान करने के लिए अपना दोपहर का भोजन अवकाश लिया। यह एक आदत थी और यही वह जगह थी जिसने हमेशा उसे शांत रहने में मदद की, तब भी जब वह पंद्रह साल की थी। जब भी उसे गुस्सा आता तो वह हमेशा अभ्यास करने, अध्ययन करने या सोचने के लिए यहाँ आती थी। अचानक बारिश क्यों हो गई? म्यू नुजियाओ अपनी आँखें बंद करने ही वाली थी कि अचानक उसे अपने माथे पर ठंडी बारिश की एक बूंद महसूस हुई। उसने ऊपर देखा और पाया कि साफ आसमान में एक अजीब सा काला धब्बा दिखाई दिया। यदि आकाश और बादल पृथ्वी को ढकने वाले हल्के नीले रंग के ड्राइंग बोर्ड थे तो ड्राइंग बोर्ड के बीच में एक छोटा सा छेद था। पानी की बूंदें छोटे से छेद से गिरीं और उसके माथे पर गिरने से पहले हवा से उड़ गईं। म्यू नुजियाओ ने छेद को देखा। उसने पाया कि पानी की बूंदें बारिश की एक पतली रेखा बनाती हैं और सीधे स्कूल के खेल के मैदान पर गिरती हैं।
विद्यार्थी खेल के मैदान में एकत्र हुए। वे आधे घंटे में बेस सिटी की उत्तरी सीमा के लिए प्रस्थान करेंगे। भले ही यह केवल अभ्यास के लिए था, यह सुरक्षात्मक बाधा के किनारे पर सैन्य किले का दौरा करने से कम नहीं था। वे अब समुद्री राक्षसों को नहीं संभाल सकते थे। बारिश हो रही है। बारिश भी कितनी अजीब है। यह केवल एक ही स्थान पर सीधी रेखा में कैसे गिरता है? खेल के मैदान में किसी ने सवाल किया। बारिश की केवल एक सफ़ेद रेखा थी और यह कंक्रीट के खेल के मैदान पर धीरे से गिरी। स्कूल की वर्दी में किशोरों के एक समूह ने सोचा कि यह अजीब और मनोरंजक है, इसलिए उन्होंने किनारे से पानी की बौछारें देखी। मुनुजियाओ ने दूसरी ओर नहीं देखा। उसे जल्द ही पता चला कि आकाश में छोटा छेद बड़ा होता जा रहा था और गिरने वाली बारिश की बूंदें मोटी होती जा रही थीं। पहले यह बालों के रेशे जितना पतला था, लेकिन धीरे धीरे एक उंगली जितना मोटा हो गया। जब खेल के मैदान पर बारिश हुई तो उन्हें कुछ आवाजें सुनाई दी। म्यू नुजियाओ की अभिव्यक्ति बदल गई। जब उसे पता चला कि आकाश में छेद अभी भी बढ़ रहा है तो उसे एहसास हुआ कि कुछ गड़बड़ है। वहां से बाहर निकलो, वहां से बाहर निकलो, म्यू नुजियाओ उन छात्रों पर चिल्लाया जो अभी भी खेल के मैदान में थे। आकाश में छेद बड़ा होता जा रहा था और एक मोटा जल स्तंभ नीचे उतर आया। बर्फीला पानी पूरे खेल के मैदान में बह गया। आकाश से असंभव गति से अधिक पानी गिरा। सफेद पानी का स्तंभ टूटकर गिर गया और खेल के मैदान की जमीन चकनाचूर हो गई। पानी का छींटा ऊंचा उठा और समुद्र तट की लहरों की तरह आसपास के क्षेत्र की ओर फैल गया। जो लोग टिके नहीं रहे वे गिरेंगे या बह जाएंगे। जल्दी करो और आपातकालीन आश्रय में जाओ, म्यू नुजियाओ फिर चिल्लाया। उपनिदेशक, मौसम कुछ समय के लिए अजीब हो सकता है। सब कुछ ठीक है, है ना? प्रिंसिपल से पूछा। प्रिंसिपल एक अधेड़ उम्र की महिला थीं। उम्र बढ़ने के लक्षणों को छुपाने के लिए उसके बालों को पर्म किया गया था और खूबसूरत रंग में रंगा गया था। म्यू नुजियाओ का तुरंत खाली करने का निर्णय प्रिंसिपल फैन को बहुत कठोर लगा। आखिरकार उन्होंने युद्ध के मैदान का दौरा करने के लिए उत्तर जाने के लिए पहले ही एक नियुक्ति कर ली थी। यदि वे सभी आपातकालीन आश्रय स्थल की ओर भागे तो इससे दौरे और अभ्यास सत्र में देरी होगी। यह कोई सामान्य जलवायु नहीं है। मुझे लगता है कि युद्ध शुरू हो रहा है। यह उच्च स्तरीय जादूटोना है। अभ्यास रद्द करें और छात्रों को आश्रय में ले जाएं, म्यू नुजियाओ ने निश्चितता के साथ कहा। म्यू नुजियाओ समुद्र और जापान में रही थी और उसने कई समुद्री राक्षसों से निपटा था। हालांकि उसने इस तरह का जादूटोना कभी नहीं देखा था, लेकिन जो बर्फीला पानी गिर रहा था वह असामान्य था। म्यू नुजियाओ के पास इस बात का कोई प्रत्यक्ष प्रमाण नहीं था कि यह महासागरीय राक्षसों का काम था। हालांकि उसके अंतर्ज्ञान ने उसे बताया कि इसके पीछे महासागर के राक्षस थे। उपनिदेशक म्यू, आपने इस स्कूल को कई संसाधन प्रदान किए हैं और हमारे स्कूल के लिए कई व्यावहारिक अवसर जीते हैं। हम बहुत आभारी हैं, लेकिन इतनी छोटी सी बात के कारण हम स्कूल की योजना रद्द नहीं कर सकते। इसके अलावा हमें आपातकालीन निकासी के लिए ट्रेजर माउंटेन के अधिकारियों के पास आवेदन करना होगा, अन्यथा ट्रेजर माउंटेन सुरक्षा विभाग एक चेतावनी संकेत जारी करेगा। हमें अभी तक संबंधित दस्तावेज नहीं मिले हैं, प्रिंसिपल फैन ने गंभीरता से कहा।
म्यू नुजियाओ ने भौहें चढ़ा दी। दरअसल स्कूल के मामले उसके नियंत्रण में नहीं थे, लेकिन यह घटना बहुत अजीब थी। चाहे कुछ भी हो, इन छात्रों की जान जोखिम में डालना अतार्किक था। मुझे यह भी उम्मीद है कि यह एक गलत अलार्म है, लेकिन यदि आप छात्रों को यहाँ इकट्ठा होने देने पर जोर देते हैं तो मैं तुरंत निदेशक मंडल को स्थानांतरण का प्रस्ताव दूंगा। ऐसी स्थिति में आपकी तत्परता की कमी से पता चलता है कि आप इस स्कूल के प्रिंसिपल बनने के लिए अयोग्य हैं। मुनुजियाओ प्रिंसिपल फैन से बात नहीं करना चाहते थे। उससे बहस करना व्यर्थ था। मुनुजियाओ, आप केवल एक उपनिदेशक हैं, प्रिंसिपल फैन ने गुस्से में कहा। प्रिंसिपल फैन नाराज हो गए। म्यू नुजियाओ को एक्सीलेंस हाई स्कूल में अपने आदेश देने का कोई अधिकार नहीं था। वह एक प्रसिद्ध परिवार से थी, लेकिन इसका मतलब यह नहीं था कि वह जो चाहे कर सकती थी। प्रत्येक स्कूल निदेशक टैलेंट इंटरनेशनल यूनियन यूनिवर्सिटी का सदस्य है और मैं अध्यक्ष हूं। आप या तो छात्रों को तुरंत आपातकालीन आश्रय में ले जा सकते हैं या सामान पैक करके चले जा सकते हैं। मैं व्यक्तिगत रूप से निकासी की व्यवस्था करूंगा। म्यू नुजियाओ इस प्रिंसिपल के साथ अर्थहीन खेल नहीं खेलना चाहता था। प्रिंसिपल फैन कई बार म्यू नुजियाओ के रास्ते में आ गई थी, जिसके कारण उसने अपने कई शैक्षिक विचारों और सुधारों को रोक दिया था। चूंकि प्रिंसिपल फैन उनसे उम्र में बड़ी और समझदार थीं, इसलिए म्यू नुजियाओ हमेशा उनका सम्मान करते थे और पीछे हट जाते थे। लेकिन इस बार उनके लिए अपनी बात पर कायम रहना बहुत जरूरी था। कुछ लोग आरामदायक जीवन जीते थे। वे इतने उपेक्षित और अज्ञानी हो गए कि आदतन खतरे में भी सुस्त हो गए। यह कई लोगों को मार डालेगा। महानगरों में लोग जितने अधिक समय तक आराम से रहते थे, उनके लिए संकट को महसूस करना उतना ही कठिन हो जाता था। कई अन्य निर्देशकों और शिक्षकों ने म्यू नुजियाओ को आश्चर्य से देखा। उन्हें उम्मीद नहीं थी कि यह युवा उपनिदेशक आज इतना मुखर होगा। उसने प्रिंसिपल से सामान पैक करने और चले जाने के लिए भी कहा। यह कोई ऐसी चीज नहीं थी जो सामान्य लोग कर सकते थे। प्रिंसिपल फैन नाराज थे, लेकिन जब उसने म्यू नुजियाओ की विभिन्न पहचानों के बारे में सोचा तो उसके पास बहस करने की कोई शक्ति नहीं थी। इंटरनेशनल यूनियन यूनिवर्सिटी कई शीर्ष विश्वविद्यालयों द्वारा गठित एक स्कूल संगठन था, जिसमें पर्ल इंस्टीट्यूट, टेम्पल इंस्टीट्यूट और आल्प्स के शीर्ष तीन अंतर्राष्ट्रीय संस्थान Europe institute, Sacred Hall institute और सेंट पीटर्सबर्ग इंस्टीट्यूट शामिल थे। कई प्रसिद्ध स्कूलों के प्रिंसिपल इस संगठन के सदस्य मात्र थे, लेकिन म्यू नुजियाओ इसके अध्यक्ष थे। उपनिदेशक का पद सामान्य था, लेकिन टैलेंट इंटरनेशनल यूनियन यूनिवर्सिटी का अध्यक्ष बहुत प्रभावशाली माना जाता था। प्रिंसिपल फैन में हिम्मत नहीं थी, लेकिन उसने अपने से कमतर होने की बात मानने से इनकार कर दिया। छात्रों ने अभ्यास करने का यह दुर्लभ अवसर खो दिया है, इसलिए आपको शिक्षा मंत्रालय को समझाने की आवश्यकता है। आपको महत्वहीन कारणों से आपातकालीन आश्रय का उपयोग करने के लिए ट्रेजर माउंटेन के अधिकारियों को समझाने की भी आवश्यकता है। प्रिंसिपल फैन ने प्रत्येक शिक्षक को आपातकालीन निकासी आदेश जारी किया। अधिकांश विद्यार्थियों को पता ही नहीं था कि क्या हो रहा है। वे अभी भी आकाश से जलधारा को बहते हुए देख रहे थे। पानी का स्तंभ एक लंबे झरने में बदल गया था और नीचे बहते पानी ने खेल के मैदान को चकनाचूर कर दिया था। जल निकासी चैनल लोड होना शुरू हो गया और यह अब समुद्री जल की निकासी नहीं कर सका। जब मैनेटी ने मनुष्यों को देखा तो वह दो बर्फ की कुल्हाड़ियों के साथ हिंसक रूप से दौड़ पड़ा। इसने अपनी बर्फ की कुल्हाड़ियां जमकर फेंकी।
दोनों कुल्हाड़ियों ने एक एक्स बनाया और मैनेटी पर लौटने से पहले कई भयभीत जादू शिक्षकों को काट दिया। हथियार पर खून का दाग नहीं था। छात्र डर के मारे चिल्लाने लगे और निकासी आदेश का पालन करने के लिए भाग गए। तभी शिक्षकों को अपने जादू का उपयोग करने की याद आई, लेकिन उनके मध्यवर्ती मंत्र जिनमें सोल सीड्स भी नहीं थे, इस समुद्री योद्धा को चोट नहीं पहुँचा सके जो समुद्री बर्फ़ कवच में ढका हुआ था। आइस एक्स मानेटी ने कई मनुष्यों की उपस्थिति को महसूस किया। इसने अपने हाथ में बर्फ़ की कुल्हाड़ियाँ उठाईं और उन्हें जादू के छात्रों पर फेंक दिया जिनके पास खाली होने का समय नहीं था। कुल्हाड़ियाँ धमकी भरी ढंग से उड़ी। दिल के माध्यम से हज़ारों जंगल म्यू नुजियाओ चिल्लाया। उसकी पीठ से अनगिनत मज़बूत लकड़ियाँ उड़ गईं और वे आइस एक्स मानेटी की ओर उड़ गईं। लकड़ी ने बेरहमी से उसके अतुलनीय कठोर बर्फ़ कवच को छेद दिया। लकड़ी देवदार के जंगल की तरह थी, लेकिन यह क्षैतिज रूप से बढ़ी। सामने के सभी सिरे स्पाइक के आकार के थे और इसने आइस एक्स मैनाटी को कीलों से ठोक दिया था। फिर भी आइस एक्स मानेटी अभी भी हमला करने की कोशिश कर रहा था। इसने दो कुल्हाड़ियाँ उठाईं और उन्हें प्रिंसिपल फ़ैन पर फेंक दिया। प्रिंसिपल फ़ैन का वाटर कर्टेन बैरियर टूट गया। बर्फ़ की कुल्हाड़ियों के टकराने से पहले लताओं की एक माला उसके चारों ओर लिपट गई और उसे किनारे की ओर खींच लिया। वह बर्फ़ की कुल्हाड़ियों से बचने में सफल रही। सायरन की विलंबित ध्वनि गूंज उठी। चेतावनी संकेत प्रकाश आकाश में दौड़ गया। जब यह शीर्ष पर पहुँचा तो इसने धीरे धीरे जादुई शहर की पूरी भूमि को रोशन कर दिया। यह एक चौंकाने वाला काला था। एक ऑरेंज अलर्ट, खूनी अलर्ट, बैंगनी अलर्ट। इस बार यह ब्लैक अलर्ट था। ब्लैक। म्यू नुजियाओ ने अपना सिर उठाया और ब्लैक अलर्ट देखा। उसने एक गहरी सांस ली, लेकिन इससे उसे जो घुटन महसूस हुई, उसमें कोई मदद नहीं मिली। ब्लैक अलर्ट। अभूतपूर्व ब्लैक अलर्ट। पर्पल अलर्ट योजना के अनुसार रिहर्सल आयोजित की गई और ऐतिहासिक आपदाओं के आधार पर सभी रणनीतियों का पूर्वाभ्यास किया गया। हालाँकि आपदा की क्रूरता और भयावहता लोगों के अनुमान से कहीं अधिक थी। काले का मतलब था विलुप्त होना। ब्लैक अलर्ट की आवाज़ अब युद्ध या आपदा की प्रारंभिक चेतावनी नहीं थी, बल्कि सीधे तौर पर संकेत देती थी कि शंघाई हार गया है। क्या कोई आशा नहीं थी? उन्होंने सभी के लिए बाँध और आश्रय बनाए, देश भर के प्रमुख सैन्य विभागों से भारी सैनिकों को भेजा, एक बेस सिटी योजना बनाई और Mirage dragon king and mother को मार डाला। क्या उनका सारा प्रयास निरर्थक था? काला, यह ब्लैक अलर्ट क्यों था? यदि यह एक नकली पर्पल अलर्ट होता तो लोग जीवित रहने के लिए महासागर दानव के साथ मौत से लड़ते। इस ब्लैक अलर्ट का मतलब था कि शंघाई के सभी जादूगरों को विरोध करने की ज़रूरत नहीं थी। उन्हें भाग जाना चाहिए और जीवित रहने की पूरी कोशिश करनी चाहिए। लेकिन वे बचकर कहा जा सके? वहाँ कोई आवास, भोजन, जल स्रोत और आवास नहीं था। चाहे वे कहीं भी जाएँ, वे मर जाएँगे। मुँह मुँह मुँह। जब म्यू नुजियाओ अपने विचारों में खोई हुई थी, आकाश में छेद का विस्तार हुआ और एक दर्जन आइस एक्स मैनेटेस राक्षसी ऊर्जा के साथ झरने से बाहर निकल आए। समुद्र के तेज पानी के कारण आसपास की इमारतें हिल गईं। ये मैनेटेस सबसे अशांत झरने में खड़े थे, लेकिन फिर भी मज़बूत थे।
वे क्रूर, कुरूप, मज़बूत और भयानक थे। म्यू नुजियाओ ने पीछे मुड़कर देखा तो पाया कि छात्रों का समूह पहले ही परिसर छोड़ चुका था। उसे थोड़ी राहत महसूस हुई, लेकिन उसकी राहत के बाद जल्द ही निराशा आ गई। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वे कहाँ खाली हुए, परिणाम वही होगा। सभी महासागर राक्षसों का पहला लक्ष्य जादूगर थे, विशेष रूप से उच्च साधना वाले जादूगर। आइस एक्स मानेटेस ने अपने साथी पर नज़र डाली, जिसे कीलों से ठोक दिया गया था, और तुरंत म्यू नुजियाओ को निशाना बनाया। ऐसा लग रहा था कि यह महिला ही एकमात्र ऐसी थी जो इस क्षेत्र में आइस एक्स मैनेटीज के लिए कुछ खतरा पैदा कर सकती थी। समुद्र की दीवार की दिशा से एक तेज आवाज़ गूंज उठी। म्यू नुजियाओ ने ध्वनि का अनुसरण किया और पाया कि समुद्र की सतह को अवरुद्ध करने वाला बाँध ढह गया था। निर्माण के दौरान बैटल मैजेस ने इस बात पर ज़ोर दिया था कि ये समुद्री दीवारें डिंग सिटी से स्थानांतरित की गई भारी चट्टानें थीं और उन्नत स्तर के जादू का सामना कर सकती थीं। उन्होंने उन्हें आश्वासन दिया था कि यदि कभी भी समुद्री राक्षस का हमला हुआ तो वे लंबे समय तक उसका सामना कर सकते हैं। लेकिन मुनुजियाओ ने जो देखा वह कोई ठोस बाँध नहीं था। जहाँ बाँध हुआ करता था वहाँ केवल धूल और मलबा था। यह इतनी आसानी से ढह गया था। मु मु मु। आइस एक्स मैनेटेस करीब आ गए और इन महासागर राक्षसों को छात्रों का पीछा करने से रोकने के लिए म्यू नुजियाओ को ढहे हुए बाँध की ओर पीछे हटना पड़ा। इस तरफ़ एक बड़ा राक्षस आ रहा है, इसलिए उस तरफ़ मत जाओ। मध्य हवा में हेवनली ईगल पर सवार एक बैटल मैज ने म्यू नुजियाओ को देखा। म्यू नुजियाओ ने उसे नजरअंदाज कर दिया और उस दिशा में भाग गया। बाँध की दिशा से लुढ़कते पत्थरों के टकराने की एक अजीब सी आवाज़ आई और म्यू नुजियाओ ने देखा कि कई सफ़ेद गोले लगातार उन चट्टानों से टकरा रहे थे। वे सीपिया शुद्ध सफ़ेद थीं। उनके मोटे शरीर एक सशस्त्र टैंक के बराबर थे और बाहरी परत कठोर कांटों से ढकी हुई थी। जब उन्होंने अपने शरीर को फैलाया तो वे दुष्ट कीड़ों की तरह लग रहे थे। हालाँकि जब वे मुड़े तो वे एक शक्तिशाली गियर टैंक में बदल गए। इन सफ़ेद शैल दानवों ने मज़बूत बाँध को टुकड़ों में तोड़ दिया, जिससे बाँध की रक्षा करने वाले योद्धा बिना किसी सहारे के रह गए। महासागर दानवों ने अंतः रक्षात्मक रेखा पर चौतरफा हमला शुरू कर दिया। उन्होंने सबसे पहले आकाश को खोलने के लिए सर्वोच्च अलौकिक शक्ति का इस्तेमाल किया, शहर में समुद्री पानी डाला, महासागर के राक्षसों के एक हिस्से पर हमला करवाया और विरोध करने वाले उन जादूगरों को तुरंत खत्म कर दिया। फिर इन सफ़ेद शैल दानवों ने बाँध को तोड़फोड़ कर गिरा दिया। विशाल बाँध ढह गया और म्यू नुजियाओ अंतः फिर से समुद्र देख सका। हालाँकि उसने गंदला नीला पानी नहीं, बल्कि अनगिनत शैल दानव देखे जो रोशनी के नीचे चमकदार चमक के साथ चमक रहे थे। शैल दानवों ने समुद्र को तब तक ढक रखा था जब तक वहाँ कुछ और नहीं बचा था। म्यू नुजियाओ को पता नहीं चला कि शैल दानवों ने कब समुद्र को कवर कर लिया था। जब उसने करीब से देखा तो उसने पाया कि सफ़ेद सैलामेंडर और सफ़ेद शैल दानव सतह पर तैर रहे थे, रेंग रहे थे और छटपटा रहे थे। उनमें से इतने सारे थे कि वह सफ़ेद सैलामेंडर और सफ़ेद शैल राक्षसों की सेना का अंत नहीं देख सकती थी। विशाल समुद्र खचाखच भरा हुआ था। सफ़ेद विनाशकारी बादल। प्रशांत महासागर के ऊपर सफ़ेद विनाशकारी बादल महासागर राक्षसों के हमले की एक भयानक घटना थी जिसे अमेरिकी सेक्रेड हॉल ऑफ़ लिबर्टी के गश्ती हेलीकॉप्टर ने खोजा था। यह तटीय भूमि के निकट आ रहा था। लोग लंबे समय से जानते थे कि यह बेहद खतरनाक है।
उनमें से इतने सारे थे कि समुद्र का स्तर तुरंत कई मीटर बढ़ जाएगा। समुद्र दस लाख वर्ग किलोमीटर से भी अधिक बड़ा था। जब सफ़ेद विनाशकारी बादल आया तो समुद्र का स्तर तेज़ी से बढ़ गया, जो तुरंत उसी समुद्र स्तर के अधिकांश शहरों को अपनी चपेट में ले सकता था। अब जब जादुई शहर के समुद्र तट पर सफ़ेद विनाशकारी बादल दिखाई दिया था तो मनुष्य सैलामेंडर और शैल राक्षसों की इस विशाल सेना के हमले का सामना नहीं कर सके। ग्रीन ईस्ट सी गॉड ने निंगजिया पठार के ऊपर से उड़ान भरी। जब यह समताप मंडल के माध्यम से गुजरा तो इसने आकाश के माध्यम से चलने वाली वायु प्रवाह की एक लंबी रेखा देखी और ग्रीन ईस्ट सी गॉड के चले जाने के बाद भी यह लंबे समय तक नहीं बिखरी। सफ़ेद विनाशकारी बादल शंघाई में कैसे आया? इसने यह कैसे किया? झाओ मान्यन ने वीडियो देखते हुए फिर से कहा, अधिक ऊंचाई पर सिग्नल बहुत अच्छे नहीं थे। उन्हें प्राप्त अंतिम सूचना शहर पर सफ़ेद विनाशकारी बादल के हमले की रिकॉर्डिंग थी। वे जादुई शहर की ओर दौड़ रहे थे। महासागर राक्षसों ने पहले कभी इस तरह का बड़ा हमला नहीं किया है। एक ओर यह परीक्षण करना है कि हमारे पास कितने निषिद्ध जादूगर हैं। दूसरी ओर यह बड़े पैमाने पर विनाश के लिए सावधानीपूर्वक तैयारी कर रहा है। वे सफ़ेद विनाशकारी बादल की प्रतीक्षा कर रहे हैं, झांग शियाओ ने कहा। सफ़ेद विनाशकारी बादल। यह महासागर राक्षसों की सर्वव्यापी हमले की योजना थी और mirage dragon king and mother सिर्फ़ एक विफलता थी। उन्होंने मानव समुद्र तट और लगभग बीस हज़ार किलोमीटर की तटीय रक्षा रेखा को घेरने के लिए सफ़ेद विनाशकारी बादल पर भरोसा किया। सैलामेंडर और शैल दानवों के सीपों में मानव तात्विक जादू के प्रति कुछ हद तक प्रतिरोधक क्षमता होती है। ओशन गॉडली होर्डे ने सबसे पहले स्काई गैप वाटरफॉल के साथ एक आश्चर्यजनक हमला किया और मोहरा और ढाल सेना के रूप में जादुई प्रतिरक्षा के साथ सैलामेंडर और शैल दानवों की सेना का इस्तेमाल किया। अंत में उन्होंने पूर्ण पैमाने पर हमला किया। महासागर राक्षसों ने हमारे आधार शहर पर विनाशकारी युद्ध शुरू कर दिया है। आकाश का चेहरा काला पड़ गया। आकाश ने पहले उन सैलामेंडर से निपटा था। लिंगलिंग के सूक्ष्म शोध के अनुसार सैलामेंडर अद्वितीय प्रजनन क्षमता वाले उत्परिवर्ती थे। काओ किनकिन जापान गए थे और जापान ने अतीत में सफ़ेद विनाशकारी बादल से निपटा था। काओ किनकिन ने बताया कि शैल दानवों के बीच चांदी के कवच कवच जादू मंत्र की शक्ति को आंशिक रूप से कम कर सकते हैं। जादू मंत्र की शक्ति को आंशिक रूप से कम करने का मतलब है कि जब सुपर लेवल जादू शैल दानवों से टकराएगा तो उसकी शक्ति 40 प्रतिशत कम हो जाएगी। यदि यह एक उच्चस्तरीय शैल दानव होता तो जादू की शक्ति 70 प्रतिशत कम हो जाती। जब सैलामेंडर पूरी तरह से हथियारों से लैस थे तो वे ठोस समुद्री दीवार को तोड़ सकते थे। जादू की शक्ति को कम करने की शैल दानवों की क्षमता ने तट के किनारे कई महत्वपूर्ण जादुई किलों की मारक क्षमता को समाप्त कर दिया। दुश्मन ने शहर पर हमला किया और अनगिनत उच्चस्तरीय समुद्री दानव जादूगरों का वध करने के लिए शहर में उतरे। सैलामेंडर और शैल दानवों की सेना ने समुद्री दीवार की रक्षा पंक्ति पर हमला किया। भले ही आकाश विनाश स्थल पर मौजूद नहीं था, फिर भी वह जादुई शहर में हताशा को महसूस कर सकता था। आकाश, हमें वापस नहीं लौटना चाहिए। हम मदद के लिए कुछ नहीं कर सकते, जियांग शाओक्सू ने निराशा से कहा। हमें कुछ करना है। हम अपना बलिदान नहीं देने जा रहे हैं।
हम बस मदद करने जा रहे हैं, आकाश ने कहा। मुझे अभी अभी अपने पिता से एक आपातकालीन रणनीति मिली है। डिंग सिटी का उपयोग निकासी स्थल के रूप में किया जाएगा। चूँकि आप डिंग सिटी के मानद पार्षद हैं, आपको मैजिक सिटी और डिंग सिटी की रॉक कैपिटल के बीच के सभी राक्षसों को शीघ्रता से हटाने की आवश्यकता है। हमें यही करना है, जियांग शाओक्सू ने ज़ोर से कहा। डिंग सिटी। उन्हें मैजिक सिटी जाने के बजाय डिंग सिटी जाना चाहिए। आकाश डिंग सिटी के वातावरण से बहुत परिचित था। वहाँ चट्टाने ही चट्टाने थीं। इसकी तुलना जादुई शहर की समृद्धि से नहीं की जा सकती। डिंग सिटी इतने सारे लोगों का समर्थन नहीं कर सका। मैं जियांग शाओक्सू से सहमत हूँ। जादुई शहर गिर गया है और अब हमारे लिए वहाँ भागने का कोई मतलब नहीं है, झाओ मान्यन ने कहा। अन्य आधार शहरों के बारे में क्या आकाश ने पूछा। फ़िलहाल उन पर हमले की कोई खबर नहीं है। आकाश ने उनकी तरफ़ देखा। वह अपना मन नहीं बना सका। अनिर्णय की स्थिति में वह असहज महसूस करता था। उसे इस तरह महसूस करना कभी पसंद नहीं आया, इसलिए वह मज़बूत बनने की कोशिश करता रहा। लेकिन चाहे वह कितना भी मज़बूत और शक्तिशाली क्यों न हो गया, निराशा बनी रही। इंतज़ार इंतज़ार लिंगलिंग अचानक चिल्लाया। उसकी आवाज़ उत्साह से भरी थी, जिसने सभी को भ्रमित कर दिया। इंतज़ार लिंगलिंग एक बार फिर चिल्लाया। सोंग फियाओ ने आकाश की ओर रुख किया। उसने सहमति में सिर हिलाया। लिंगलिंग चतुर थी। वह ऐसी व्यक्ति थी जो बड़ी तस्वीर पर विचार करती थी। वह कायर नहीं थी और न ही अकारण लापरवाह थी। उनकी राय में उनकी नैतिकता की भावना आकाश से अधिक सटीक और विश्वसनीय थी। सोंग फियाओ ने ग्रीन ईस्ट सी गॉड से रुकने के लिए कहा। ग्रीन ईस्ट सी गॉड ने अपने पंख फैलाए और थोड़ा तिरछा कर दिया। हवा के कारण उसके पंख सीधे उड़ गए और वह हवा में मंडराने लगा। झांग जियाओ हो वह उत्तरी झिंजियांग है, लिंगलिंग ने पूछा। झांग शियाओ हो ने नीचे देखा। इतनी ऊंचाई पर निश्चित रूप से जानना कठिन था। लेकिन वह उत्तरी शिंजियांग की भूमि से बहुत परिचित था क्योंकि उसने बहुत समय पहले वहाँ युद्ध लड़ा था। यह उत्तरी झिंजियांग है, झांग शियाओ हो ने बड़े विश्वास के साथ कहा। ग्रीन ईस्ट सी गॉड कितनी ऊंचाई तक उड़ सकता है, लिंगलिंग ने सोंग फियाओ से पूछा। इस आकाश के ऊपर अंतरिक्ष जितना ऊँचा। आप क्या करना चाहते हैं, सोंग फियाओ ने असमंजस में पूछा। मैं चाहता हूँ कि यह जितना संभव हो उतना ऊँचा उड़े। इसके अलावा अधिक ऊंचाई पर मौसम साफ़ होना चाहिए, लिंगलिंग ने बड़ी तत्परता से कहा। कोई नहीं जानता था कि लिंगलिंग क्या कर रहा था। लेकिन ऐसा लग रहा था कि उसके पास कोई योजना थी और वह अभी उन्हें सब कुछ नहीं समझा सकती थी। ग्रीन ईस्ट सी गॉड बादलों और हवा में हेरफेर कर सकता है। हालाँकि इसे क्षोभमंडल में रहना होगा। यह आपको आकाश के ऊपर अंतरिक्ष में नहीं ले जा सकता, सोंग फियाओ ने कहा। मैं उसे आकाश के ऊपर अंतरिक्ष में ले जाऊँगा। इस बीच आपने ग्रीन ईस्ट सी गॉड को बादलों और हवा में हेरफेर करने दिया। आकाश लिंगलिंग के पास चला गया। उसकी पीठ पर साँझ और भोर के पंख खुले हुए थे। उसके काले ड्रैगन पंख काले मिश्र धातु की तरह चमक रहे थे और चमकदार धूप को अवरुद्ध कर रहे थे, जिससे वह एक अंधेरे देवदूत जैसा दिख रहा था। झाओ मान्यन हैरान था। सचमुच अभी आपका चीन के दृश्यों की प्रशंसा करने का मूड क्यों है?
शायद भविष्य में हमें अब मौका नहीं मिलेगा। आओ, लिंगलिंग आकाश ने अपना हाथ आगे बढ़ाया। लिंगलिंग ने बिना किसी हिचकिचाहट के आकाश की गर्दन के चारों ओर अपनी बाहें लपेट दी, जिससे आकाश उसे आकाश में उठा सका। झपट्टा मारना। एक विशाल काली आकृति आकाश के उच्चतम बिंदु की ओर उड़ रही थी। आकाश के black dragon wings green east sea god से कमतर नहीं थे। वह जितना ऊँचा उड़ सकता था, उड़ सकता था। वे आकाश के ऊपर अंतरिक्ष की ओर उड़ गए। हालाँकि आकाश को समझ नहीं आया कि लिंगलिंग इतनी ऊंचाई तक क्यों पहुँचना चाहती है, फिर भी उसने उस पर भरोसा किया। उसने ज़रूर कुछ खोजा होगा। जब आकाश आकाश के ऊपर अंतरिक्ष में पहुँचा तो उनके नीचे हरे पूर्वी सागर देवता ने हवा और बादलों में हेरफेर करना शुरू कर दिया। जब उन्होंने आकाश के ऊपर अंतरिक्ष से नीचे देखा तो उन्हें भूमि का एक बड़ा विस्तार दिखाई दे रहा था। इसका मतलब यह था कि ग्रीन ईस्ट सी गॉड को बादलों का एक बड़ा क्षेत्र बिखेरना था और वह क्षेत्र सैकड़ों और हज़ारों किलोमीटर तक फैला हुआ था। सौभाग्य से आकाश की कम ऊंचाई पर केवल कुछ बादल ही संघनित थे और मौसम साफ़ था। ग्रीन ईस्ट सी गॉड को केवल पतले बादलों को दूर भेजना था ताकि आकाश और लिंगलिंग आकाश के ऊपर अंतरिक्ष से भूमि देख सकें। यह बिल्कुल वही था जो लिंगलिंग चाहता था। वह ज़मीन के बड़े टुकड़े को आसमान के ऊपर अंतरिक्ष से देखना चाहती थी। वह चीन की विशाल भूमि को देखना चाहती थी। आकाश के ऊपर अंतरिक्ष से चमकती रोशनी शानदार थी और बहुत अधिक चमकदार नहीं थी। यह बस लुभावनी थी। यह लिंगलिंग के लिए पहली बार था जब वह आकाश के ऊपर अंतरिक्ष में पहुँची थी और वह सुंदर दृश्यों से अपनी आँखें नहीं हटा पा रही थी। हालाँकि वह उन चीज़ों के बारे में नहीं भूली जो उसे करनी थी। उसने अपनी आँखें बंद कर लीं। उसके मन में सारी भौगोलिक स्थितियाँ उभर आईं। फिर उसे हेलन पर्वत, पीली नदी का स्मारक, प्राचीन शहर का द्वार, बेगुआन शहर, शेनमू शहर, जियायु शहर, प्राचीन राजधानी, शाही राजधानी, सम्राट किन द्वीप याद आया। आप क्या कर रहे हो? आकाश ने असमंजस में पूछा। लिंगलिंग ने अपनी आँखें खोली। आकाश के ऊपर अंतरिक्ष से प्रकाश उसकी आँखों में प्रतिबिंबित हुआ और वह और भी अलौकिक लग रही थी। उसकी आँखों में भी खुशी की झलक दिखाई दी। मुझे पता है कि स्काई ऑब्जर्विंग सिटी की दिव्य दीवारें कहाँ हैं, लिंगलिंग रोमांचित लग रही थी। हालाँकि आकाश इस बारे में सबसे ज़्यादा जानना नहीं चाहता था, फिर भी उसने पूछा, वे कहाँ हैं? वे प्राचीन महान दीवारें हैं। क्या आप अब भी उन्हें याद करते हैं? जब बेगुआन टाउन में प्रकाशस्तंभ जगमगाया तो प्राचीन महान दीवारें बेगुआन टाउन की ज़मीन से उठ गईं और डिवाइन वुड सिटी तक फैल गईं। भले ही वे अभी भी अच्छी तरह से संरक्षित हैं या लोएस के नीचे दबे हुए हैं, बेगुआन टाउन की प्राचीन महान दीवारों की दिव्य शक्ति संभवतः स्काई ऑब्जर्विंग सिटी की दिव्य दीवारों का एक हिस्सा है। लिंगलिंग अपना उत्साह नहीं रोक सकी। बेगुआन टाउन में प्राचीन महान दीवारें। जब उन्होंने खुफू से लड़ाई की तो मरे हुए लोगों ने पूरे मैदान को कवर कर लिया था। दीवारें जो ज़मीन से उठीं और वॉच टावर के रूप में काम करती थीं, उन्होंने उत्तरी झिंजियांग के बाहर मरे हुए लोगों को अवरुद्ध कर दिया था। आकाश को वह शानदार और राजसी घटना अभी भी अच्छी तरह याद है। यदि प्राचीन शहर की दीवार दिव्य दीवारों को बुलाने और एक प्राचीन रक्षा पंक्ति के रूप में काम करने के लिए नहीं होती तो आकाश और उसका समूह समय के लिए रुककर जान कांग और उसकी अंडरडेड सेना के आगमन की प्रतीक्षा नहीं कर पाते। वास्तव में यह सब प्राचीन शहर की दीवार और दिव्य दीवारों के कारण था। क्या यह प्राचीन महान दीवार की दैवीय शक्ति से बिल्कुल मेल नहीं खाता? स्काई ऑब्जर्विंग सिटी की दिव्य दीवारों को देश की सुरक्षा के लिए महान दीवारों में विभाजित किया गया है।
महान दीवारों का निर्माण प्राचीन राजा के काल में किया गया था। प्राचीन राजा ने अपनी पृथ्वी तत्व की जादुई शक्ति में सर्वोच्च स्तर हासिल कर लिया है। वह वही था जिसने स्काई ऑब्जर्विंग सिटी को नष्ट कर दिया और दिव्य दीवारों का विस्तार किया। दिव्य दीवारों ने तब चीन के उत्तर में रक्षा पंक्ति के रूप में कार्य किया और निम्नलिखित राजवंशों में इसका विस्तार जारी रहा क्योंकि उन राजवंशों के सम्राट दिव्य दीवारों के समान निर्माण सामग्री खोजने में सक्षम थे, लिंगलिंग ने जारी रखा। फिर से महान दीवारों की ओर मुड़ने से पहले पवित्र टोटेम जानवर की मुहर को देखें। लिंगलिंग ने बड़ी भूमि के एक टुकड़े की ओर इशारा किया जो एक घुमावदार स्लैब में सिकुड़ गया था। आकाश के पास ड्रैगन सेंस था इसलिए वह बहुत दूर तक देख सकता था। हालाँकि लिंगलिंग ने ज़मीन नहीं देखी। उसने जो देखा वह पीले, भूरे, काले और हरे रंगों के मिश्रण वाली एक पेंटिंग प्लेट थी। आकाश ने दस हज़ार मील के भीतर की चीज़ों को देखने के लिए अपनी ड्रैगन इंद्रिय का उपयोग किया। उन्होंने अधूरे महान दीवार के अवशेष देखे। इतनी ऊंचाई पर जूम करके सभी अवशेषों को देखना मुश्किल था। फिर भी आकाश ने छूटे हुए टुकड़ों की भरपाई करने की पूरी कोशिश की। यह पर्याप्त ऊँचा नहीं है। हमें ऊँची उड़ान भरनी चाहिए, आकाश ने कहा। उन्होंने एक प्रांत में एक ऐतिहासिक अवशेष को पार किया। आकाश निंगजिया और हेलन पर्वत के पास की महान दीवारों को बेगुआन टाउन में प्राचीन शहर के गेट और प्राचीन शहर की दीवार के साथ जोड़ना चाहता था। इसका समग्र दृष्टिकोण प्राप्त करने के लिए उन्हें आकाश के उच्चतम बिंदु तक पहुँचना था और अविश्वसनीय दृष्टि की आवश्यकता थी। यह तो होना ही चाहिए। यह तो होना ही चाहिए। आकाश मेरा निष्कर्ष सही होना चाहिए, लिंगलिंग ने उत्साह में कहा। हालाँकि उसका चेहरा थोड़ा नीला पड़ गया था। लिंगलिंग यहाँ बहुत ठंड है। आप कर सकते हैं, आकाश ने कहना शुरू किया। कोई बात नहीं। मैं ठीक हूँ, लिंगलिंग ने कमज़ोरी से कहा। अचानक तेज ज्वाला का बादल भड़क उठा। आकाश के बाल और त्वचा जल रही थी। आग की लपटें बेतहाशा नाचने लगीं। वे पवित्र और गंभीर थे। आकाश चोंगमिंग डिवाइन फ्लेम मैन में बदल गया था और आकाश के ऊपर अंतरिक्ष के उच्चतम बिंदु की ओर उड़ रहा था। यहाँ तक कि उल्काएँ और तारे भी आकाश की परम दिव्य ज्वालाओं से हीन थे। झपट्टा मारना, झपट्टा मारना, झपट्टा मारना। आकाश ने लिंगलिंग को अपने पास रखा और आकाश के ऊपर अंतरिक्ष की ओर उड़ता रहा। उनका लक्ष्य किसी पर्वत या भौगोलिक क्षेत्र का लक्ष्य नहीं था। वह चीन की हज़ारों मील तक फैली विशाल दीवारों की तलाश में था। आसपास अंधेरा और शांत था। आकाश ने पहले कभी इतनी ऊंचाई पर उड़ान नहीं भरी थी। वह लिंगलिंग की ओर मुड़ा और देखा कि वह बेहोश होने वाली थी। वह स्थिर खड़ा था, मानो वह डिवाइन वुड वेल की झील की सतह पर खड़ा हो। उसे डर और बेचैनी महसूस हुई। आकाश ने अपनी दृष्टि को अधिकतम करने के लिए अपने ड्रैगन सेंस का उपयोग करने पर ध्यान केंद्रित किया। पवित्र कुलदेवता जानवर, प्राचीन महान दीवारें। मैं यदि प्राचीन महान दीवारें दिव्य दीवारें हैं और भूमिगत पवित्र झरना वह स्रोत है जो उन्हें जीवन में लाता है, तो हम प्राचीन दीवार के पवित्र सैनिकों को बुला सकते हैं। डब्ल्यू हम प्राचीन दीवार के पवित्र सैनिकों को जादुई शहर में ला सकते हैं। प्राचीन दीवार के पवित्र सैनिक पवित्र कुलदेवता जानवर हैं जिन्हें हम खोज रहे हैं, हकलाते हुए लिंगलिंग। प्रत्येक शब्द से उसे पीड़ा हुई। उन्हें पवित्र टोटेम जानवर मिल गया था। लिंग लिंग, मैं तुम्हें अब वापस ले जा रहा हूं। यद्यपि आकाश दिव्य ज्वाला के रूप में था, फिर भी उसकी गर्मी आकाश के ऊपर अंतरिक्ष में काली हवा और बर्फ के आक्रमण का सामना नहीं कर सकी। आकाश को लगा कि लिंगलिंग की साँसें हांफने में आ रही हैं।
लिंगलिंग ने उसकी शर्ट कसकर खींची। वह नहीं छोड़ेगी। तब तक नहीं जब तक आकाश ने पवित्र टोटेम जानवर को देखा और सत्यापित नहीं किया था। शायद यही उनकी एकमात्र आशा थी। वह धीरे से बुदबुदाई। प्राचीन महान दीवारों के स्थान के बारे में कुछ ताकि आकाश प्राचीन अवशेषों को पवित्र टोटेम जानवर की मुहर से जोड़ सके। उसके दिमाग में सारी जानकारी थी, लेकिन उसे विभिन्न प्रांतों की महान दीवारों को देखने और संयोजित करने के लिए आकाश की आवश्यकता थी। लिंगलिंग, मैं तुम्हें अभी वापस ले जाऊँगा, आकाश ऊँची उड़ान नहीं भर सका। बर्फ़ के आक्रमण ने उसकी दिव्य ज्वालाओं को पार कर लिया था। इन्हें नहीं। लिंगलिंग, पश्चिमी लोग आकाश के ऊपर के स्थान को स्वर्ग कहते हैं। इसी तरह पूर्वी लोग हमेशा मानते हैं कि ईश्वर सब कुछ देखता है और जानता है। पवित्र आत्मा की अनुपस्थिति के बावजूद मेरा मानना है कि ईश्वर आपकी ईमानदारी को जानता है और उसने आपको सही उत्तर दिया है। आकाश ने दूसरी ओर देखा। उसने हर चीज़ के बारे में जान लिया था। वह गिरने लगा और झपट्टा मारने लगा। आकाश के ऊपर का स्थान केवल देवताओं के लिए ही उपयुक्त था। यह सामान्य मनुष्यों के लिए नहीं था। उत्तर प्राप्त करने के लिए एक बार आकाश के ऊपर अंतरिक्ष में उड़ना पर्याप्त से अधिक था। एच क्या हमें पवित्र टोटेम जानवर मिल गया है? लिंगलिंग ने कमज़ोरी से पूछा। आकाश ने सिर हिलाया। उसने लिंगलिंग को अपना सिर अपनी बाहों में छुपाने दिया। उसने उसे कुछ गर्माहट देने के लिए उसे कसकर गले लगाया। मैं फेंग झोलोंग की सबसे अधिक प्रशंसा करता था, लेकिन अब आपने उसकी जगह ले ली है। लिंगलिंग एक प्रतिभाशाली व्यक्ति था। उसे पवित्र टोटेम जानवर मिल गया था। खंडित महान दीवारें और विशेष रूप से अच्छी तरह से संरक्षित प्राचीन शहर की दीवार ने विभिन्न टोटेम जानवरों के संयोजन के पैटर्न का निर्माण किया। यह वह पवित्र टोटेम जानवर था जिसे वे खोज रहे थे। यह इस पूरे समय जीवित था। उसकी हड्डियाँ चट्टान बन गई थीं, उसकी मांसपेशियाँ मिट्टी बन गई थीं। यह हमेशा सीमा पर पहरा देता रहा है। जब लिंगलिंग को सूरज की रोशनी की गर्मी महसूस हुई तो उसे होश आ गया। जब सबने उसे जागते देखा तो बहुत प्रसन्न हुए। आइए हम पवित्र टोटेम जानवर को वापस लाए और प्राचीन दीवार के पवित्र सैनिकों को बुलाएँ। चीन की प्राचीन दीवार के पवित्र सैनिकों को जादुई शहर में वापस लाना किसी भी अन्य चीज से अधिक सार्थक है। झांग शियाओ ने उत्साह से कहा। प्राचीन दीवार के पवित्र सैनिक शक्तिशाली थे। वहाँ प्राचीन शहर की दीवारों के कई टुकड़े थे। यदि वे प्राचीन दीवार के पवित्र सैनिकों को बुलाते तो इससे दिव्य दीवारों से बनी एक बड़ी सेना तैयार हो जाती। अभी भी एक और मुद्दा है। लिंगलिंग ने अपना सिर हिलाया। आगे बढ़ने से पहले उसने एक और गर्म पानी पिया। कई प्राचीन महान दीवारों ने भूमिगत पवित्र झरने के खेती के आधार को खो दिया है। उन्हें छोड़ दिया जाता है। मुझे लगता है कि बेगवान टाउन में केवल खंडित खंड ही शेष सैनिक हैं जिन्हें हम वापस जीवन में ला सकते हैं। हमारे पास भूमिगत पवित्र झरना है, लेकिन झरने को प्राचीन महान दीवारों के टुकड़ों में प्रवाहित करने में बहुत समय लगेगा। इसके अलावा प्राचीन महान दीवारों के शेष टुकड़ों का पता लगाना मुश्किल है।
प्राचीन महान दीवारों के शेष टुकड़ों को अंडरग्राउंड होली स्प्रिंग से खेती का आधार प्राप्त करने में एक महीने से अधिक समय लगेगा, म्यूबाई ने आकाश से कहा। कई प्राचीन शहर की दीवारों को छोड़ दिया गया। भूमिगत पवित्र झरना ही एकमात्र ऐसी चीज़ थी जो दिव्य दीवारों को उनकी शक्ति वापस दिला सकती थी। स्काई ऑब्जर्विंग सिटी के प्राचीन कुएँ ने उन्हें सच्चाई बता दी थी। यह अंडरग्राउंड होली स्प्रिंग की संरक्षक जनजाति का असली उद्देश्य था। प्राचीन शहर और प्राचीन दीवारें वर्षों से दबी हुई थीं। हालाँकि यदि भूमिगत पवित्र झरना अभी भी अच्छी तरह से संरक्षित होता तो दीवारें फिर से जीवित हो जाती। यदि झरने को दिव्य दीवारों में प्रवाहित होने में एक महीना लग जाता है तो जादुई शहर खत्म हो जाएगा, झाओ मान्यन ने आह भरी। ऐसा लग रहा था कि पवित्र टोटेम जानवर को अन्य आधार शहरों की रक्षा करनी थी। हमें एक महीने की ज़रूरत नहीं है। हमें इसे करने के लिए केवल आधा दिन चाहिए, आकाश ने कहा। लिंगलिंग ने हैरानी से आकाश की ओर देखा। उसे आश्चर्य हुआ कि क्या उसके पास आधे दिन के भीतर हज़ारों मील तक फैली विशाल दीवारों पर भूमिगत पवित्र झरने की वर्षा करने का कोई उपाय है। ब्लैक वेटिकन ने कुछ भी अच्छा नहीं किया है, लेकिन उन्होंने हमें एक तरकीब सिखाई बारिश को बुलाना। आकाश ने झाओ मान्यन और उसके जल बुद्ध मोती को देखा। मृतक वुकू वह कारण था जिसके कारण ब्लैक वेटिकन बारिश बुला सका। वाटर बुद्धा बीड्स में वुकू का सार था। झाओ मान्यन के पास जल बुद्ध मोती की अधिकांश शक्ति थी, जिसमें बारिश को बुलाना भी शामिल था। ब्लैक वेटिकन ने एक बार मैड स्प्रिंग बनाने के लिए अंडरग्राउंड होली स्प्रिंग की कुछ अनूठी विशेषताओं का उपयोग किया था। परिणामस्वरूप प्राचीन राजधानी में मरे हुए लोग और एंडीज यूनियन के लोग पागलपन में पड़ गए। आकाश और उसका समूह भी यही तरकीब अपना सकते थे। भूमिगत पवित्र झरने से बड़ी दीवारों को ढहाने में एक महीने से अधिक का समय लगेगा। सबसे प्रभावी तरीका यह था कि भूमिगत पवित्र झरने को बारिश के साथ मिल जाने दिया जाए, फिर कई महत्वपूर्ण प्रांतों में बारिश कराई जाए। ऐसा करने से भूमिगत पवित्र झरने के साथ होने वाली बारिश अच्छी तरह से संरक्षित प्राचीन शहर की दीवारों और लोस के नीचे दबी हुई दीवारों दोनों को स्नान करा सकती है। मैं बारिश करा सकता हूँ, लेकिन मैं केवल कुछ सौ किलोमीटर तक ही बारिश करा सकता हूँ। यदि आप चाहते हैं कि मैं हज़ारों मील तक बारिश कराऊं तो मुझे डर है कि यह मेरी क्षमता से बाहर है। मैं इसे केवल तभी बना सकता हूँ जब मैं जल तत्व निषिद्ध जादूगर बन जाऊँ। झाओ मान्यन ने अपना सिर हिलाया। भूमि के एक बड़े क्षेत्र पर वर्षा कराना उसके लिए बहुत कठिन था। अगर हमें आपकी सहायता के लिए जल तत्व निषिद्ध जादूगर मिल जाए तो क्या आप बारिश करा सकते हैं? लिंगलिंग ने हताशा में पूछा। मैं कोशिश कर सकता हूँ, लेकिन हमें जल तत्व निषिद्ध जादूगर कहाँ मिलेगा? जहाँ तक मेरा सवाल है, हमारे पास देश में कोई जल तत्व निषिद्ध जादूगर नहीं है, झाओ मान्यन ने कहा। हमारे पास एक है, आकाश ने कहा। कौन? दीन जियो, आकाश ने कहा। झाओ मान्यन ने भौहें चढ़ा दी। उनका इरादा आकाश को निराश करने का नहीं था, लेकिन उन्हें यथार्थवादी होना था। मैंने डीन जियाओ के एक निषिद्ध जादूगर होने के बारे में कभी नहीं सुना। आपको क्या लगता है कि वह एक जल तत्व निषिद्ध जादूगर है? अधिकांश निषिद्ध जादूगर अपनी वास्तविक पहचान प्रकट करने से इनकार करते हैं क्योंकि उन्हें निषिद्ध कार्य सौंपे जाएँगे। मैंने डीन जियाओ को पहले भी लड़ते देखा है।
दिन युमियान के एक दुष्ट आत्मा में तब्दील हो जाने के बाद डीन जियो ने उसे एक सेकंड में ही मार डाला। एक शीर्ष श्रेणी का जादूगर या अर्धनिषिद्ध जादूगर संभवतः ऐसा नहीं कर सकता था। मुझे लंबे समय से संदेह था कि शायद दीन जियाओ एक निषिद्ध जादूगर है, आकाश ने कहा। लेकिन आप यह कैसे सुनिश्चित कर सकते हैं कि वह एक जल तत्व निषिद्ध जादूगर है? वह किसी अन्य तत्व में एक निषिद्ध जादूगर हो सकता है। झाओ मान्यन ने कहा। आकाश ने कहा, संभवतः यह जल तत्व होगा क्योंकि वह जल तत्व की जादुई शक्ति में सबसे अधिक कुशल है। वहाँ पहुँचने के बाद हमें पता चलेगा। अब हमारे पास समय खत्म हो रहा है और हमारे पास कोई अन्य विकल्प नहीं है। आइए डीन जियाओ के पास जाएँ और बारिश को बिखेरने के लिए उनकी मदद लें। झांग शियाओ ने कहा, हम अभी जाएँगे और डीन जियो को ढूंढेंगे। उसे मैजिक सिटी में होना चाहिए। हमें तुरंत निकलने की ज़रूरत है, झाओ मान्यन ने कहा। भीड़ ग्रीन ईस्ट सी गॉड की पीठ पर चढ़ गई। आकाश ने लिंगलिंग की मदद की, लेकिन वह उनके साथ शामिल नहीं हुआ। क्या आप हमारे साथ नहीं आ रहे हैं? झांग शियाओ ने असमंजस में पूछा। आकाश ने सिर हिलाया। मैजिक सिटी गहरे संकट में है। यदि आप हमारे साथ नहीं आते हैं तो मुझे डर है कि हम इसे अकेले नहीं संभाल पाएँगे, झाओ मान्यन ने कहा। मान्यन, क्या तुम्हें अब भी महिला जनरल बिन वे याद है? वह प्राचीन महान दीवार की पर्यवेक्षक है, आकाश ने कहा। बेशक मुझे याद है। वह वही है जिसने दर्जनों किलोमीटर तक फैली खुफू की सेना से लड़ने के लिए प्राचीन महान दीवार के रॉयल स्काई पैटर्न को सक्रिय किया था, झांग शियाओ ने कहा। आखिरकार इसका एहसास दूसरों को हुआ। प्राचीन महान दीवार पर नज़र रखने वाला वह कुंजी थी जिसने प्राचीन महान दीवार को ज़मीन से ऊपर उठने की अनुमति दी थी। रॉयल स्काई पैटर्न के अस्तित्व से पता चलता है कि अन्य प्राचीन महान दीवार पैटर्न भी हैं और प्राचीन दीवार के पवित्र सैनिक उनमें से एक हैं। हमें यह सुनिश्चित करने के लिए प्राचीन अभिशाप को समझना होगा कि जब हम प्राचीन महान दीवारों को जीवंत बनाते हैं तो हम ही कमान संभालते हैं, आकाश ने झांग शियाओ हो से कहा। ठीक है। मैं यह कर सकता है, झाओ शियाओ हो ने एक सैन्य सलामी दी और तेज़ी से ग्रीन ईस्ट सी गॉड की पीठ से कूद गया। बिना देर किए झाओ शियाओ हो अपने वाइन स्पिरिट फेदर पर बेगुआन टाउन की ओर चला गया। बिन वेई प्राचीन महान दीवार के पर्यवेक्षक थे। वह पवित्र टोटेम जानवर को बुलाने वाली प्रमुख महिला थी। बूढ़े झाओ म्यूबाई जियांग शाओक्सू और सोंग फेयो, मैं जादुई शहर नहीं जा रहा हूँ। आपके सामने एक भारी काम है। जादुई शहर अब युद्ध में है। स्थिति अराजक है और आपका जीवन खतरे में पड़ सकता है। आकाश ने ग्रीन ईस्ट सी गॉड के पीछे भीड़ की ओर देखा। धिक्कार है तुम्हें। जल्दी करो और जो कहना चाहते हो कहो। झाओ मान्यन चिल्लाया। मुझे कहीं और जाना होगा। इसलिए मैं दिव्य दीवारों पर बारिश के बुलावे के बारे में डीन जियो को सूचित करने के लिए आप पर भरोसा कर रहा हूँ। इस मामले में बारिश महत्वपूर्ण है। मुझे इसमें आपकी मदद चाहिए, आकाश ने गंभीरता से कहा। हालाँकि भीड़ को पता नहीं था कि आकाश कहाँ जा रहा है, लेकिन उसकी तीव्र दृष्टि से वे जान गए थे कि जादुई शहर में युद्ध से बचने का उसका कोई इरादा नहीं था। उसे बस कुछ ज़रूरी काम निपटाना था। इसे हम पर छोड़ दो, म्यू बाई ने कहा। भले ही डीन जियाओ एक जल तत्व निषिद्ध जादूगर नहीं है, मैं उसे खींच लूँगा, झाओ मान्यन को आश्वासन दिया। ग्रीन ईस्ट सी गॉड ने अपने पंख फैलाए।
जब उसने अपने पंख फड़फड़ाए तो एक रेत का बवंडर उठा और आकाश में उड़ते हुए गायब हो गया और आकाश और लिंगलिंग को पीछे छोड़ गया। लिंगलिंग की हालत में काफी सुधार हो गया था। उसने आकाश की ओर देखा और सोचा कि आगे कहाँ जाना है। हम प्राचीन राजधानी जा रहे हैं, आकाश ने लिंगलिंग से कहा। क्यों लिंगलिंग भ्रमित थी? प्राचीन महान दीवार का निर्माण किसने किया? प्राचीन राजा। जब मैं उत्तरी शिंजियांग में था, मुख्य सैन्य प्रशिक्षक जान कोंग मेरे पीछे आए। उन्होंने प्राचीन शहर की दीवारों पर रॉयल स्काई पैटर्न को देखा और मुझे कुछ बताया। मुझे अब उसकी बातें समझ में आने लगी हैं, आकाश ने कहा। आकाश को अच्छी तरह याद आया। उन्होंने जान कोंग और उनके द्वारा कहे गए शब्दों को याद किया। उसे याद आया कि जब जान किंग ने उसके पैर पर जोर दिया था तो पहाड़ों और जंगल में मरे सेना ने उसे एकमात्र सम्राट के रूप में पूजा की थी। उसने प्राचीन शहर की दीवार को देखा, फिर आकाश और उसके समूह की ओर मुड़ा और कहा कि उन्होंने उस समय उसकी उत्कृष्ट कृति को बर्बाद कर दिया था। उनकी उत्कृष्ट कृति। वह प्राचीन शहर की दीवार का जिक्र कर रहा था। आकाश को स्पष्ट रूप से याद था कि प्राचीन राजा उस युग में अपनी पृथ्वी तत्व जादुई शक्ति में सर्वोच्च स्तर तक पहुंच गए थे। प्राचीन राजा ने स्काई ऑब्जर्विंग सिटी को नष्ट कर दिया था और दिव्य दीवारों को तोड़ दिया था। वह वही था जिसने हजारों मील तक फैली महान दीवारों के चमत्कारों को अंजाम दिया था। जान कोंग की उत्कृष्ट कृति को बर्बाद न करने के लिए उसे क्या करना चाहिए, आकाश को आश्चर्य हुआ। उसे अंधेरी खाई की एक और यात्रा करनी थी। उसे प्राचीन राजा के सफेद मकबरे वाले महल में जाना था। वह वह स्थान होना चाहिए जहां उसे अपना उत्तर मिल सके। डार्क एबिस एक बार पवित्र शहर में दिखाई दिया था। यह कहाँ चला गया? आकाश को लगा कि नाइन सेरेनिटीज की रानी को उसके ठिकाने के बारे में जानकारी थी। इसलिए आकाश ने प्राचीन राजधानी में लौटने का फैसला किया। अपने ब्लैक ड्रैगन विंग्स की मदद से वह दो यात्राएं जल्दी से पूरी कर सका, भले ही दूरी एक हजार मील थी। जिस समय पर सहमति बनी वह एक दिन था। एक दिन के समय में झांग जियाओहो को बिन वेई को ढूंढना था। बिन वेई को प्राचीन महान दीवार की सुरक्षा के लिए स्थानांतरित किया गया था। वह स्काई ऑब्जर्विंग सिटी की वंशज थीं। वह अकेली थी जो प्राचीन श्राप के बारे में जानती थी। उम्मीद है वह जानती थी कि प्राचीन दीवार के पवित्र सैनिकों को कैसे जीवित किया जाए ताकि वे जादुई शहर में सेना ला सकें। झांग शियाओ हो का मिशन जटिल नहीं था। यदि उसे वेई बिन का सैन्य पंजीकरण मिल जाए और उसके ठिकाने के बारे में कुछ प्रश्न पूछे जाएं, तो वह उसका पता लगाने में सक्षम होगा। इस बीच झाओ मनियन, म्यूबाई, जियांग शाओक्सू और सोंग फेयो को बहुत अधिक कठिन काम दिया गया। उन्हें मैजिक सिटी की ओर जाना था। युद्ध शुरू हो चुका था। बड़ी संख्या में समुद्री राक्षसों ने झुंड बनाकर शहर पर कब्जा कर लिया। उन्हें अराजक स्थिति में डीन जियो का पता लगाना था। उन्हें उसे जादुई शहर छोड़ने और प्राचीन शहर की दीवार की ओर जाने के लिए राजी करना पड़ा। यह बहुत कठिन काम था और उनके पास मिशन पूरा करने के लिए केवल एक दिन का समय था। आकाश स्वयं जादुई नगरी जाना चाहता था। उनका मानना था कि डीन जियो उनकी बात सुनने के लिए अधिक इच्छुक होंगे। आकाश ने उस पर भरोसा किया और डीन जियाओ ने आकाश पर भरोसा किया। हालांकि किसी को डार्क एबिस में जाना था। प्राचीन राजा का सफेद मकबरा महल अपने पीछे बहुत कुछ छोड़ गया था। आकाश का मानना था कि कुछ ऐसी चीजें हो सकती हैं जो प्राचीन राजा की उत्कृष्ट कृति से संबंधित हों।
इससे संबंधित कुछ न कुछ अवश्य होगा। जैसे ही वह प्राचीन राजधानी में पहुँचे, झांग शियाओ ने उन्हें बुलाया। नमस्ते। बड़े भाई आकाश, मैंने बिन वेई से संपर्क किया है। वह रेगिस्तान में है। अपनी वर्तमान गति के साथ मुझे विश्वास है कि मैं जल्द ही वहाँ पहुँच सकता हूँ। मेरा काम पूरा हो गया। लेकिन बिन वेई ने मुझे बताया कि वह केवल रॉयल स्काई पैटर्न के प्राचीन अभिशाप के बारे में जानती है। वह नहीं जानती कि बाकी श्राप कहाँ हैं, झांग शियाओ ने कहा। क्या आपने उसे स्काई ऑब्जर्विंग सिटी के बारे में बताया? आकाश ने पूछा। हाँ, मैंने उसे बताया और वह इसके बारे में पहले से ही जानती थी। हालाँकि उन्होंने बताया कि श्रापों की विरासत अधूरी है। यदि वे संपूर्ण अभिशाप का पता लगाना चाहते हैं तो उन्हें प्राचीन मकबरे, विशेष रूप से प्राचीन राजा के मकबरे पर जाना होगा, झांग शियाओ ने कहा। ठीक है, मैं अब अपने रास्ते पर हूँ, आकाश ने सिर हिलाया। उसे अधिक सहजता महसूस हुई। वह सही था। प्राचीन महान दीवार उस आदमी की उत्कृष्ट कृति थी। बड़े भाई आकाश, क्या आप अंधेरी खाई में जा रहे हैं? झांग शियाओ आश्चर्यचकित था। हाँ, मैं हूँ, लेकिन मुख्य सैन्य प्रशिक्षक है। आकाश ने बड़े विश्वास के साथ कहा, उसने पीछे कुछ छोड़ा होगा। ठीक है। झांग शियाओ ने कहा, मैंने कभी नहीं सोचा था कि मुख्य सैन्य प्रशिक्षक इतने समय तक एक आशीर्वाद थे। झाओ शियाओ की ओर से कोई मुद्दा नहीं था। इस बीच आकाश को यह देखना था कि डार्क एबिस की अपनी यात्रा से उसे क्या फायदा हो सकता है। नाइन सेरेनिटीज की रानी आकाश के सिद्धांत से आश्चर्यचकित थी। यदि वास्तव में कोई अभिशाप था जो दैवीय दीवारों को जीवंत कर सकता था, तो प्राचीन राजा ने खुफू का सामना करते समय उस अभिशाप का उपयोग क्यों नहीं किया? अंडरवर्ल्ड की लड़ाई के दौरान उसने शाप का इस्तेमाल क्यों नहीं किया? आकाश ने कहा, मुझे लगता है कि उसके पास अंडरग्राउंड होली स्प्रिंग नहीं था। भूमिगत पवित्र झरना विभिन्न पवित्र संरक्षक जनजातियों के बीच बिखरा हुआ था। पवित्र संरक्षक जनजातियाँ प्राचीन राजा के वंशज थे। प्राचीन राजा अपने पुनरुत्थान की प्रतीक्षा कर रहा था। पुनर्जीवित होने के बाद वह पवित्र संरक्षक जनजातियों से भूमिगत पवित्र झरने की मांग करेगा। जब प्राचीन राजा जान कांग की आत्मा के साथ विलीन हो गए तो जान कांग ने भूमिगत पवित्र झरने की तलाश करने से इनकार कर दिया। चीजें अपने आप सुलझ गईं। तभी आकाश को एहसास हुआ कि भूमिगत पवित्र झरने के पवित्र संरक्षक जिस व्यक्ति की प्रतीक्षा कर रहे थे वह प्राचीन राजा था, वह नहीं। वे कई हजार वर्षों के बाद प्राचीन राजा के जागने की प्रतीक्षा कर रहे थे। प्राचीन राजा अपने भूमिगत पवित्र झरने को पुनः प्राप्त करना चाहता था। प्राचीन राजा के पास एक दिव्य सेना थी। मैंने इसे एक बार उनके व्हाइट टॉम्ब पैलेस के अंदर स्तंभ पर भित्ति चित्र से देखा था। यदि आपकी कटौती सत्य है तो आकाश ने आ भरी सुंदरता के प्रति उनका प्रेम ही उनका पतन बन गया। अगर यह किन युएर के लिए नहीं होता तो जागृत होने के बाद प्राचीन राजा जो पहली चीज करता वह पवित्र संरक्षक जनजातियों से भूमिगत पवित्र झरने को पुनः प्राप्त करना होता। फिर वह प्राचीन महान दीवारों पर भूमिगत पवित्र झरने का छिड़काव करेगा जो इतने वर्षों से भूमिगत दबी हुई थी। वह अपनी सेना के रूप में लाखों मरे हुओं के साथ साथ प्राचीन दीवार के पवित्र सैनिकों का भी स्वामी होगा। तब तक वह खुफू के एकीकृत अंडरवर्ल्ड को भी नष्ट कर सकता है।
आकाश द्वारा स्थिति समझाने पर नाइन सेरेनिटीज की रानी क्रोधित दिखी। प्राचीन राजा सच्चा राजा था क्योंकि उसके पास प्राचीन दिव्य सेना थी। प्राचीन राजा अतीत में एक शक्तिशाली और प्रतिभाशाली व्यक्ति थे। उससे कई लोग आश्चर्यचकित रह गए। दुर्भाग्य से उसने यह अनुमान नहीं लगाया था कि उसकी जागृति एक मानव के साथ सहजीवी होगी और मानव उसकी प्यारी महिला के साथ मर जाएगा। यह उसकी पूरी दुनिया को त्यागने से अलग नहीं था। इसमें कोई आश्चर्य नहीं था कि नाइन सेरेनिटीज की रानी ने ऐसी अभिव्यक्ति दिखाई। हालाँकि आकाश इससे सहमत नहीं थे। प्राचीन राजा बहुत शक्तिशाली था, लेकिन उसने जान कोंग की आत्मा को क्यों नहीं निगल लिया और इसके बजाय जान कोंग को उसका फ़ायदा उठाने दिया। भले ही प्राचीन राजा को उसके सिंहासन पर जगाया गया हो, शहर और देश अब उसके नहीं रहे। उसके लोग बहुत पहले ही कब्रों में दफन थे और ज़मीन के नीचे लाशें थीं। उसे अनंत जीवन जीने का एक रास्ता मिल गया था। परंतु क्या यह अनंत जीवन वास्तव में वही था जो वह चाहता था? प्राचीन राजा के जागने के बाद उसने सबसे पहला काम तियानशान पर्वत पर जाना और सभी भूमिगत पवित्र झरने को इकट्ठा करने के बजाय किन यूए को ढूंढना था। जब तक वह जीवित थे तब तक उनकी यही एकमात्र इच्छा बची थी। ठीक है, मैं मानता हूं कि उसे उसके अलावा कोई नहीं मार सकता। नौ शांति की रानी ने आह भरी। पवित्र शहर में लड़ाई स्वर्गदूतों के लिए एक दिव्य दावत के बजाय प्राचीन राजा के पुनर्जन्म का पुल थी। इसीलिए उसने आकाश से कहा था कि यह उसकी लड़ाई है। यह स्पष्ट था कि उसने महादूत माइकल को हरा दिया था, फिर भी उसने पवित्र शहर को जीत दिलाने का फैसला किया। मैं तुम्हें दुनिया देता हूं, आप जो चाहें जश्न मना सकते हैं। बहुत हो गई बातें, हम जल्दी में हैं। अंधेरी खाई का प्रवेश द्वार कहाँ है? आकाश ने पूछा। क्या तुम सचमुच अंधेरी खाई में जाना चाहते हो? नौ शांति की रानी ने पूछा। बिल्कुल, मेरे पास भूमिगत पवित्र झरना है और मैं दिव्य सेना को वापस जीवन में ला सकता हूं, आकाश ने कहा। यह मत भूलो कि हम पहले भी अंडरवर्ल्ड की लड़ाई में हार चुके हैं, नाइन सेरेनिटीज की रानी ने कहा। इसका डार्क एबिस से क्या लेना देना है? आकाश ने हैरानी से पूछा। व्हाइट टॉम्ब पैलेस हमारा अंतिम स्टैंड है। डार्क एबिस वह मार्ग है जो अंडरवर्ल्ड के पोर्टल से जुड़ता है। इसका मतलब यह है कि अंडरवर्ल्ड के जीव डार्क एबिस में घुस सकते हैं। क्या आप जानते हैं माउंटेन जॉम्बी क्यों मर रहा है? नाइन सेरेनिटीज की रानी ने कहा, यह प्राचीन राजा के अंतिम दुर्ग व्हाइट टॉम्ब पैलेस की रक्षा करता है। क्या आपका मतलब है कि खुफू व्हाइट टॉम्ब पैलेस पर भी बलपूर्वक कब्जा करना चाहता है? आकाश चौंक गया। खुफू ही वह व्यक्ति है जिसने पवित्र शहर में लड़ाई की शुरुआत की थी। बेशक उसका इरादा हमारे देश पर कब्जा करने का है, क्योंकि ऐसा करने से अंडरवर्ल्ड में अंडरडेड अपनी ताकत बढ़ा सकता है। इसके साथ वह डार्क किंग के खिलाफ लड़ सकता है, नाइन सेरेनिटीज की रानी ने कहा। कि फिर व्हाइट टॉम पैलेस में अब स्थिति कैसी है? क्या खुफू वहां है? आकाश ने बड़ी तत्परता से पूछा। यदि व्हाइट टॉम पैलेस पर कब्जा कर लिया गया था तो उसे कहाँ जाना था और उन शापों को ढूंढना था जो स्काई ऑब्जर्विंग सिटी में दिव्य सेना को वापस ला सकते थे। बिन वेई केवल रॉयल स्काई पैटर्न को जानते थे, लेकिन आक्रमणकारी उत्तरी शिंजियांग के बजाय पूर्वी तटरेखा से आए। खुफू सामने नहीं आया है।
स्फिंक्स ने व्हाइट टॉम्ब पैलेस पर हमला करने के लिए Medusa, mummy, dark sword master और अंडरवर्ल्ड मेंढक का नेतृत्व किया। स्केलेटन डेमन लॉर्ड और व्हाइट कॉर्प्स किंग उन्हें वापस पकड़ने के लिए संघर्ष कर रहे हैं, नाइन सेरेनिटीज की रानी ने कहा। स्फिंक्स का चेहरा इंसान का और शरीर शेर का था। यह मिस्र का राष्ट्रीय जानवर था। आकाश को उम्मीद नहीं थी कि खुफू मौके का फ़ायदा उठाकर अंडरवर्ल्ड पर कहर बरपाएगा, जबकि पूर्वी तटरेखा महासागर राक्षसों के हमले के अधीन थी। खुफू और उसका समूह व्हाइट टॉम्ब पैलेस पर कब्जा करना चाहते थे। दूसरे शब्दों में, वे डार्क एबिस पर कब्जा करना चाहते थे। द डार्क एबिस प्राचीन राजा की उत्कृष्ट कृतियों में से एक थी। खुफू की अंडरवर्ल्ड सेना को स्थानांतरित करने के लिए अंडरवर्ल्ड लाइट की आवश्यकता थी। यदि इसने डार्क एबिस पर कब्जा कर लिया तो इसकी अंडरवर्ल्ड सेना आसानी से किसी भी वांछित भूमि पर दिखाई दे सकती थी। जैसे ही उन्होंने अंधेरे रसातल पर कब्जा कर लिया, खुफू चीन की भूमि सहित मिस्र का सफाया कर सकता था। खुफू सचमुच चालाक था। लेकिन मेरे पास केवल एक दिन का समय है, आकाश ने नाइन सेरेनिटीज की रानी से कहा। चिंता मत करो, मैं अंडरवर्ल्ड के मामले संभाल लूँगा। भूमि न केवल जीवितों की है, बल्कि मरे हुओं की भी है। नाइन सेरेनिटीज की रानी ने कहा, हम खुफू को आसानी से व्हाइट टॉम्ब पैलेस पर कब्जा नहीं करने देंगे। आकाश ने गंभीरता से कहा, मैं स्फिंक्स को संभालने में आपकी मदद करूँगा और आप प्राचीन महान दीवार के वॉचमैन के अभिशाप को खोजने में मेरी मदद करेंगे। बेशक मैं वॉचमैन के अभिशाप को खोजने में आपकी मदद करूँगा। जहाँ तक स्फिंक्स को लेने की बात है तो आपको इसके बारे में भूल जाना चाहिए। इसने माउंटेन ज़ोंबी को लगभग मार डाला, नाइन सेरेनिटीज की रानी ने अपना सिर हिलाया। वह नहीं चाहती थी कि आकाश जोखिम उठाए। व्हाइट टॉम्ब पैलेस कुंजी है और इसे खुफू के हाथ में नहीं पड़ना चाहिए। यदि यह डार्क एबिस और व्हाइट टॉम्ब पैलेस पर कब्जा कर लेता है तो सबसे पहले यह उत्तरी झिंजियांग में वापसी करेगा। यह मृत भूमि के एक बड़े टुकड़े की भी इच्छा रखता है। जब ऐसा होगा तो प्राचीन शहर बाकी बेस शहरों के पीछे हटने वाला एकमात्र शहर बन जाएगा। यदि खुफू प्राचीन राजधानी पर कब्जा कर लेता है तो हमारे पास समुद्री राक्षसों के खिलाफ युद्ध में पीछे हटने के लिए कोई दूसरा स्थान नहीं है, आकाश ने कहा। वास्तव में, लेकिन स्फिंक्स बहुत शक्तिशाली है। इससे लड़ने के लिए आपको टोटेम जानवरों की मदद लेनी होगी। नाइन सेरेनिटीज की रानी आकाश की सुरक्षा को लेकर चिंतित थी। नाइन सेरेनिटीज की रानी की नज़र में आकाश अभी भी वांग का छात्र था, साथ ही उसका उत्तराधिकारी भी था। नाइन सेरेनिटीज की रानी आकाश के जीवित रहते ही उसके साथ अच्छे संबंध बनाना चाहती थी। जब सत्तर या अस्सी साल बाद आकाश की मृत्यु हो गई तो प्राचीन शहर के मरे हुए लोगों के लिए एक नए राजा का जन्म होगा। आकाश अभी भी बहुत ताकतवर नहीं था। यदि वह जल्दी मर जाता तो वह मरे हुए लोगों की दुनिया में ज़्यादा योगदान नहीं दे पाता। यदि नाइन सेरेनिटीज की रानी का कोई गलत उद्देश्य होता तो उसने उसे मौके पर ही मार डाला होता। मुझे कम मत समझो। मैं इस अवसर का उपयोग स्फिंक्स के साथ अतीत के अपने विवादों को निपटाने के लिए कर सकता हूँ। आकाश ने अपनी मुट्ठियाँ भींच ली। स्फिंक्स ने अपनी विशाल पिरामिड अंडरडेड सेना के कारण उत्तरी शिंजियांग में उसे गंभीर रूप से घायल कर दिया था। हालाँकि आकाश अपनी दानव तत्व की जादुई शक्ति का उपयोग नहीं कर सका, फिर भी उसे इसका सामना करने में कोई डर नहीं था। ठीक है। मैं चौकीदार के अभिशाप को ढूँढने में आपकी मदद करूँगा। मैं व्हाइट टॉम पैलेस आपके लिए छोड़ दूँगा। नाइन सेरेनिटीज की रानी ने सिर हिलाया। अंधेरे रसातल के बारे में क्या ख्याल है?
मैं आपका मार्गदर्शन करूँगा। धन्यवाद नौ शांति की रानी। प्राचीन पूंजी के मरे हुओं का भविष्य आप पर निर्भर है। एक निषिद्ध जादूगर के रूप में मरने के बाद स्वर्ग मत जाओ। अंडरडेड बनना और हमारे साथ जुड़ना अच्छा है। आकाश अवाक रह गया। डार्क एबिस और व्हाइट टॉम पैलेस हमेशा काले बादलों और उदास बारिश में डूबे रहते थे। जब भी आकाश ने इस निर्जीव भूमि पर कदम रखा तो उसे अंथीन करुणा महसूस हुई। मैजिक सिटी का आकाश छिद्रों से ढका हुआ था, मानो जादुई क्रॉसबो ने इसे लगातार छेद दिया हो। समुद्र का पानी आकाश के छिद्रों से होकर गगनचुंबी इमारतों पर गिर रहा था और कंक्रीट की इमारतों को नष्ट कर रहा था। उनका स्वागत एक विनाशकारी दृश्य से हुआ। करंट का तेज बहाव सड़कों पर आ गया, जिससे पूरे शहर की सीवर व्यवस्था ठप हो गई। जगह जगह कूड़ाकचरा और सीवेज भर गया। महासागरीय दानव तराजू से ढके हुए थे। वे अव्यवस्थित स्थान को अपना घोंसला मानते थे। वे सड़कों और घरों के बीच समूहों में घूमते थे। रिहायशी इलाकों के पहाड़ों में अंडों के ढेर जमा हो गए। श्लेष्म झिल्ली चिपचिपी थी और अजीब राक्षसी तरल से ढकी हुई थी। लेटेक्स जैसा बलगम हर जगह था जैसे कि किसी ने दीवारों पर छिड़क दिया हो। नीम हकीम नीम हकीम। अजीब सी आवाज़ से डर के मारे घबराहट होने लगी। लाल रंग के कई समुद्री दानव अपने गोले तोड़कर बाहर आ गए। वे विशाल सैलामेंडर जैसे दिखते थे। उनके पंजे शक्तिशाली थे और वे रोते हुए बच्चों की तरह चिल्लाते थे। महासागर दानव बच्चे भूखे थे। वे चिल्लाए और चिल्लाए। कुछ जादूगरों और निवासियों ने मान लिया था कि यह आवाज़ कुछ परित्यक्त मानव शिशुओं की है। जब वे राक्षसों के पास पहुँचे तो वे समुद्री दानव शिशुओं के भोजन के रूप में समाप्त हो गए। जिंग एन सबसे समृद्ध प्राचीन शहर था। आवासीय और कार्यालय भवन बारीकी से पंक्तिबद्ध थे, जो शहर से संबंधित कलात्मक और आधुनिक ऊँची इमारतों को दर्शाते थे, जैसे कि कोई पुराने शंघाई के लोंगटांग में हो। क्लियर्स की हंटर एजेंसी जिंग एन में स्थित थी। हालाँकि जब तक झाओ मन्यन, मुबाई, सोंग फेयाओ और जियांग शाओक्सू अपने गंतव्य पर पहुँचे, जिंग एन एक विशाल सफ़ेद चिपचिपी झिल्ली में ढका हुआ था। जब उन्होंने आसमान से नीचे देखा तो यह देखकर हैरान रह गए कि जादुई शहर एक भयानक समुद्री गुफा में बदल गया था। यह उस जादुई शहर जैसा नहीं लग रहा था जिसे वे जानते थे। इसके बजाय यह एक विशाल महासागर दानव घोंसले जैसा दिखता था। शहरी क्षेत्र का विशाल विस्तार जो विभिन्न दिशाओं की ओर जाता था, सफ़ेद और चिपचिपी झिल्ली की एक परत से ढका हुआ था। आकाश छिद्रों से भर गया। समुद्र का पानी शहर में लगातार बहता रहा। सफ़ेद म्यूकस मेम्ब्रेन घोंसला एक स्पंज की तरह दिखता था जो समुद्र के पानी को सोखता रहा और इसका विस्तार होता रहा। क्या हमें सचमुच वहाँ उतरना है? झाओ मान्यन का चेहरा चादर की तरह सफ़ेद हो गया। क्या यह वही जादुई शहर है जहाँ वे गए थे? एक ही दिन में यह इस मांद में कैसे बदल गया? यह किसी शहरी शहर जैसा नहीं लग रहा था जहाँ कभी इंसान रहा करते थे। यह एक दानव साम्राज्य में बदल गया था जिसमें विभिन्न समुद्री दानव इधर उधर घूम रहे थे और जादूगरों का शिकार कर रहे थे। महासागर राक्षसों की आबादी वीडियो फुटेज में देखी गई संख्या की तुलना में बहुत अधिक थी। महासागर के दानव जादुई शहर में गगनचुंबी इमारतों जितने बड़े थे। उनकी वीभत्स एवं भयानक आकृतियाँ दूर से ही दिखाई देती थीं। सड़कों पर घूमते समय उनके कंधे लगभग आसमान छू रहे थे। यह दुनिया के अंत जैसा लग रहा था। अगर हम नीचे नहीं जाते तो हम दीन जियो को कैसे ढूंढेंगे, जियांग शाओक्सू ने पूछा। दीन जियो जिंग एन में पर्ल इंस्टीट्यूट में थे।
जिंग एन सफ़ेद बलगम की एक परत से ढका हुआ था जो मकड़ी के जाल जैसा दिखता था। मकड़ी का जाल इतना बड़ा था कि वह पूरे शहर को ढक सकता था। किस प्रकार के समुद्री दानव ने इतना भयानक जादू किया था? झाओ मान्यन ने आह भरी। आइए पर्ल इंस्टीट्यूट चलें और इसे खत्म करें। आखिरकार हमारे पास खोने के लिए कुछ भी नहीं है। ग्रीन ईस्ट सी गॉड वहाँ नहीं उतर सकता। इसे आसमान में मंडराने देना सबसे अच्छा है, सोफियाओ ने कहा। ठीक है। अगर हमें भागने की ज़रूरत है तो यह एक अच्छा विचार है, झाओ मनियन ने कांपते हुए कहा। शहर का हाल ऐसा क्यों हो गया? क्यों? शांतिपूर्ण जादुई शहर इस तरह कैसे बन सकता है? पानी आसमान से पारदर्शी झरनों की तरह गिर रहा था जो राक्षसी ड्रैगन जैसा दिखता था। पानी के निरंतर प्रवाह ने शहर में सब कुछ नष्ट कर दिया। हवा में हर तरफ़ धूल उड़ गई। ऐसा नहीं लग रहा था कि शहर का विनाश निकट भविष्य में रुकने वाला है। झाओ मनियन, मुबाई और बाकी लोग सफ़ेद झिल्ली के माध्यम से प्रवेश कर गए। उन्हें एहसास हुआ कि सफ़ेद फ्लोरोसेंट झिल्ली हर जगह फैल गई थी। इसमें से कुछ सड़क पर फैल गया, कुछ एक दर्जन से अधिक इमारतों में घुस गया और कुछ हवा में लटक गया। सफ़ेद झिल्ली ने अपनी यातायात व्यवस्था बना ली थी। लिटिल ग्रीन क्रैकन, चूँकि आप महासागरीय दानवों से अधिक परिचित हैं, इसलिए हमारे लिए मार्ग प्रशस्त करें, झाओ मान्यन ने अपनी अंगूठी के माध्यम से ग्लूटन को बुलाया। लिटिल ग्रीन क्रैकन को अपने शरीर के द्रव्यमान को बदलने की कला में महारत हासिल थी। यह एक छोटी हरी मछली की तरह झाओ मान्यन के चारों ओर तैर सकती है या एक विशाल भेल में बदल सकती है जो सभी को अपने साथ ले जा सके। सफ़ेद झिल्ली के भीतर समुद्र का पानी घोंसले में नहीं भर गया। सफ़ेद चिपचिपी झिल्ली ने अधिकांश पानी सोख लिया होगा। हालाँकि जिंग एन गीला था। उन्हें ऐसा लगा मानो वे किसी प्राचीन राक्षस के पेट में गिर गए हों। जब रोशनी चमकी तो झिल्ली के अंदर का स्थान पूरी तरह से काला नहीं था, लेकिन उनमें कुछ अजीब सी चमक थी और इसने इसे और भी भयावह बना दिया। अधिकांश इमारतें सफ़ेद झिल्ली की परत से ढकी हुई थीं। परिणामस्वरूप इलाकों की पहचान करना मुश्किल हो गया। सौभाग्य से झाओ मान्यन पर्ल इंस्टीट्यूट से बहुत परिचित थे। लिटिल ग्रीन क्रैकन को समुद्री राक्षसों की अच्छी समझ थी। यह महासागर राक्षसों के समूह को दूसरी जगह लुभाने के लिए एक विशेष ध्वनि तरंग का उपयोग कर सकता है और झाओ मान्यन और उनके समूह के लिए अपने गंतव्य तक जाने के लिए एक सुरक्षित मार्ग प्रशस्त कर सकता है। महासागर के दानव बच्चे चिल्लाने लगे। सोन फेयो ने एक नजर देखना चाहा, लेकिन झाओ मान्यन ने उसे रोक दिया। मेरी बात सुनो, मेरा विश्वास करो, वह आवाज मानव शिशुओं की नहीं है। अधिकांश महासागरीय राक्षस मानवीय आवाजों की नकल करने में सक्षम हैं। यदि आप जाएँगे तो आपको मानव बच्चे नहीं मिलेंगे, बल्कि आप क्रूर समुद्री राक्षसों से मिलेंगे। वे तुम्हें टुकड़े टुकड़े कर देंगे, झाओ मान्यन ने कहा। सोन फेयो ने सिर हिलाया। अकेले कार्य न करना ही सर्वोत्तम था। हम चूँकि तुम राक्षसों को बच्चों की तरह रोना पसंद है, मैं तुम्हें एक ही बार में मार डालूँगा। लिटिल ग्रीन क्रैकेन, ध्वनि की नकल करें और उन्हें यहाँ आकर्षित करें।
जब वे आए तो तुम उन सबको खा सकते हो। झाओ मान्यन ने कहा। आंख के बदले आंख, दांत के बदले दांत। चूंकि ओशियन डेमन बेबीज को लोगों को अपनी ओर आकर्षित करने के लिए इंसानी आवाजों की नकल करना पसंद था, लिटिल ग्रीन क्रैकेन खुशी से उसी एहसान का बदला चुकाएगा। आखिरकार लिटिल ग्रीन क्रैकेन नखरेबाज खाने वाला नहीं था। लिटिल ग्रीन क्रैकन भूखा था। इसने अपना मुंह खोला और लोगों के एक समूह के बात करने और चर्चा में शामिल होने की आवाज की नकल की। अपने स्वभाव के अनुरूप महासागर दानव बच्चे जाल में भागते हुए आए। वे इकट्ठे हुए और मनुष्यों से मुठभेड़ की आशंका से ध्वनि की दिशा में चले गए ताकि वे उन्हें खा सकें। छोटा हरा क्रैकन एक कोने पर बैठा था। महासागर दानव शिशुओं को इस बात का अंदाजा नहीं था कि वे एक बड़े भक्षण करने वाले पंजे में घुसने वाले हैं। वे घूमती हुई सुशी की तरह लिटिल ग्रीन क्रैकन के पेट में घुस गए। डकार लिटिल ग्रीन क्रैकेन ने खुशी से अपना खाना खाया और अपनी पूंछ हिलाई। संभवतः यह एकमात्र ऐसा व्यक्ति था जिसने जादुई शहर के पतन पर खुशी महसूस की थी। शहर अपने स्वाद के समुद्री भोजन रेस्तरां में बदल गया था। पर्याप्त। चल दर। अभी भी कई अप्रकाशित समुद्री दानव शिशु मौजूद हैं। हम संभवतः सभी अंडों को साफ नहीं कर सकते। यह सबसे अच्छा होगा अगर हम जितनी जल्दी हो सके डीन जियो को ढूंढ लें, म्यू बाई ने कहा। लिटिल ग्रीन क्रैकेन ने अपने आसपास पर कड़ी नजर रखना जारी रखा। उन्होंने शक्तिशाली महासागर राक्षसों को हल्के में लेने का साहस नहीं किया। वहां कई ऊंचे ऊंचे विशालकाय जानवर थे। यदि उन्होंने जानवरों का ध्यान आकर्षित कर लिया तो खुद को प्राणियों से मुक्त करना मुश्किल हो जाएगा। क्या आप समझ सकते हैं कि मनुष्य अब कहाँ हैं? झाओ मान्यन ने लिटिल ग्रीन क्रैकन से पूछा। लिटिल ग्रीन क्रैकन एक छोटे आकार की जोकर मछली में बदल गई और मूंगों के बीच फुर्ती से तैरने लगी। जल्द ही लिटिल ग्रीन क्रैकेन उन्हें पर्ल इंस्टीट्यूट ले गए। वे एज्योर पर्ल कैंपस के पास व्यापक स्टेडियम में पहुंचे। व्यापक स्टेडियम वही स्थान था जहां झाओ मान्यन और आकाश ने मदर स्केल स्किन फैंटम को मारने में हाथ से काम किया था। इसे शरणस्थल के रूप में पुनर्गठित किया गया था। यह स्टील और अन्य सामग्रियों से बना था जो राक्षसों की इंद्रियों में हस्तक्षेप करते थे। कई महासागर दानव सैनिक स्टेडियम के पास से गुजरे और इस बात से अनजान थे कि कई लोग अंदर छिपे हुए थे। बहुत से लोग मर गए होंगे, लेकिन उनकी लाशें कहाँ हैं? म्यू बाई को लगा कि कुछ अजीब है। समुद्री दानवों ने जादुई शहर पर कब्जा कर लिया। यह घनी आबादी वाला था, इसलिए मृत्यु दर अपेक्षाकृत अधिक रही होगी। हालांकि उन्होंने इस शहर में सफेद राक्षस मांद के भीतर शायद ही कोई लाश देखी हो। इसका कोई मतलब नहीं था। महासागर दानव शक्तिशाली थे और संख्या में बहुत अधिक थे। उन्होंने बहुत सारे जादूगरों और शहर के अन्य निवासियों को मार डाला होगा। हालांकि उनके समूह को रास्ते में कोई लाश नहीं दिखी। उन्हें महासागर के राक्षसों द्वारा निगल लिया जा सकता था। लिटिल ग्रीन क्रैकन ने कहा कि जमीन के नीचे कई इंसान थे। डीन जियो छात्रों की सुरक्षा कर रहे होंगे, झाओ मन्यन ने कहा। काक काक काक। पानी के अंधेरे तालाब से गर्जना की आवाज आ रही थी। नुकीली मूछों से ढके कई सिर सतह से बाहर निकले और झाओ मान्यन और समूह को घूरने लगे। काक काक। आवाज तेज हो गई। बहुत से मछुआरे पानी के गहरे कुंड से बाहर कूद पड़े। उन्होंने हड्डियों से बनी लाठियां चलाईं और उनका रास्ता रोकने वाले शयनगृह को तोड़ दिया। वे कमांडर स्तर पर हैं और उनमें से बहुत सारे हैं।
जियांग शाओक्सु परेशान दिख रहा था। बूढ़े झाओ, उन्हें नीचे ले जाओ। हमें स्थिति के बारे में और अधिक जानने की ज़रूरत है। इस बीच मैं महासागर राक्षसों को संभाल लूँगा, मुबाई ने कहा। ठीक है। सावधान रहें, झाओ मान्यन ने कहा। मुझे लगता है कि आपको अधिक सावधान रहना चाहिए। वहाँ चीज़ें बहुत अजीब हैं, म्यूबाई ने गंभीरता से कहा। फिशमैन जनरलों ने हड्डी का अभ्यास किया और म्यूबाई की ओर मार्च किया। हड्डी के ड्रिल खून से सने हुए थे। सफ़ेद खोह में प्रवेश करने के बाद से म्यूबाई ने एक भी लाश नहीं देखी थी। उसने जो एकमात्र शव देखा, वह फिशमैन जनरल की हड्डी ड्रिल पर एक कॉकरोच की तरह छेदा हुआ था, जो गलती से गियर व्हील में फंस गया था। म्यूबाई गुस्से में आ गई। उसके हाथ पंजों में बदल गए और फैल गए। गीली ज़मीन से एक विशाल बर्फ़ का पंजा निकला और उसने फिशमैन जनरल को पकड़ लिया। फिशमैन जनरल ने तुरंत प्रतिक्रिया व्यक्त की। इसने अपनी हड्डी ड्रिल से बर्फ़ के पंजे को तोड़ दिया। उसे क्या पता था कि वह एकमात्र पंजा नहीं था। फिशमैन जनरल के आसपास दर्जनों मीटर की ऊंचाई तक पहुँचे कई बर्फ़ के पंजे दिखाई दिए। बर्फ़ के पंजों ने फिशमैन जनरल को टुकड़े टुकड़े कर दिया। बाकी फिशमैन जनरल अपने साथी की क्रूर मौत देखकर अवाक रह गए। वे जादूगरों से लड़ रहे थे, जिन्हें वे मूल रूप से अपनी उंगलियों के झटके से मार सकते थे। यहाँ तक कि अधिक शक्तिशाली जादूगर भी उनके हमलों से बचने में सक्षम नहीं थे। इंसान कमज़ोर थे। फिशमैन जनरल आसानी से उनमें से सैकड़ों और हज़ारों का सफाया कर सकते थे। हालाँकि उन्हें यह स्पष्ट था कि म्यूबाई अलग थी। उसने उनके एक साथी को इतनी सहजता से मार डाला। फिशमैन जनरलों को पता था कि मुबाई से उनका कोई मुकाबला नहीं है। उन्हें फिशमैन चीफ को उसके बारे में सूचित करना था। काक काक काक। फिशमैन जनरल ने फिशमैन चीफ को बुलाया। म्यूबाई ने तेज़ी से काम किया। वह अपने दूसरे हाथ से एक लोहे की कलम लेकर आया। कलम की नोक बर्फीले हंस के पंख की तरह सफ़ेद थी। जब उसने कलम बाहर फेंकी तो अंतरिक्ष में अचानक कंपन हुआ। म्यूबाई की पीठ के पीछे अनगिनत बर्फीले लोहे के भाले दिखाई दिए। Swish swish swish. Ice iron spears ने फिशमैन जनरल्स पर वार किया। इससे पहले कि वे चिल्ला सकें, सैकड़ों और हज़ारों बर्फीले लोहे के भालों ने उन पर प्रहार किया और उन्हें खून से लथपथ कर दिया। उनके कवच ज़मीन पर बिखर गए। आइस आयरन पेन बिना किसी खून के दाग के मुँह बाई को लौटा दिया गया। आइस आयरन स्पीयर्स की बाद की छवियाँ विलीन हो गईं और आइस आयरन पेन में वापस आ गईं। म्यूबाई ने आह भरी। उसने अपने आसपास का सर्वेक्षण किया। यह पुष्टि करने के बाद कि कोई अन्य फिशमैन जनरल नहीं है, उसने अपना आइस आयरन पेन अपनी जेब में रख लिया। मुझे विशाल महासागर राक्षसों को सचेत करने से बचने के लिए सतर्कता से काम करना होगा, म्यूबाई ने खुद से कहा। वह शक्तिशाली जादू नहीं कर सका। अन्यथा, यह केवल अन्य अधिक शक्तिशाली महासागर राक्षसों को ही आकर्षित करेगा। मैजिक सिटी में महासागर दानवों ने बढ़त हासिल कर ली थी। उन्हें अपने हर कदम में सावधानी बरतनी पड़ती थी। वरिष्ठ वरिष्ठ एक आवाज़ रोई। यह छात्रावास से आया था जिसे टुकड़ों में कुचल दिया गया था। म्यूबाई इसके पास पहुँची और उसने खंडहरों से कई छात्रों को देखा। उनके पास जाने के लिए कोई जगह नहीं थी, इसलिए वे इमारत के अंदर छिप गए। म्यूबाई को आश्चर्य हुआ कि उन्होंने फिशमैन जनरलों को उन्हें सूंघने से कैसे रोका। कृपया हमारी मदद करें।
हम आपसे विनती करते हैं, नए छात्रों में से एक ने विनती की। म्यूबाई ने स्टेडियम की ओर देखा। छात्रावास की ओर चलने से पहले वह कुछ देर के लिए झिझका। यहाँ क्या चल रहा है? बाकी कहाँ है? मुझे यहाँ कोई जादूगर क्यों नहीं दिख रहा? म्यूबाई से पूछा। कि उन्हें पकड़ लिया गया है और अंदर फंसा दिया गया है। चेहरे पर दाग वाले लड़के ने स्टेडियम की ओर इशारा किया। पकड़ा गया और फंसा दिया गया। म्यूबाई की आँखें चौड़ी हो गईं। एक विशाल सफ़ेद दानव आया और उसने सभी जादूगरों को सफ़ेद क्रिसलिस में बदल दिया। हर किसी को उस चिपचिपी चीज़ में लपेटकर स्टेडियम में फेंक दिया जाता है। ऐसा लगता है कि विशाल सफ़ेद दानव उनसे किसी प्रकार की ऊर्जा निकाल रहा है, लड़के ने उत्सुकता से कहा। दीन जियो कहा है, बालक स्पष्ट बोल नहीं पा रहा था। शायद वह बहुत डरा हुआ था। एक विशाल सफ़ेद दानव मुबाई ने उस स्थान में प्रवेश करने के बाद से इसे नहीं देखा था। दीन जियो एज्योर पर्ल कैंपस के एक नए व्यक्ति ने कहा, वह चील के पंखों वाले एक व्यक्ति के साथ चला गया। नवागंतुक वहीं आसपास था जब उसने बाई मेई और डीन जियो को देखा था। वह वास्तव में कहा गया था। हमें मिस्टर बाई मेई से पूछना होगा। मुझे मदद की ज़रूरत है। मुबाई मुबाई। स्टेडियम से झाओ मनियन की ऊँची आवाज़ गूंज उठी। म्यूबाई ने छात्रों की ओर देखा। हम जैसे जादूगरों को आपकी तुलना में अधिक जोखिम का सामना करना पड़ता है। मैं आपके अस्तित्व से पहले हमारे अस्तित्व का भी ख्याल रख सकता हूँ। छात्र स्तब्ध रह गए। अगले ही पल म्यूबाई उनकी नज़रों से ओझल हो गई। महासागर के दानव जादूगरों को निशाना बनाते हैं, विशेष रूप से वे लोग जिनके पास उच्च स्तर की साधना होती है। उन्होंने बहुत लंबे समय तक हमें नहीं खोजा। इसका मतलब है कि हमारी पद्धति प्रभावी है, उस लड़के ने कहा जिसने पहले म्यूबाई से बात की थी। लेकिन हम कब तक यहाँ छुपे रहेंगे? हमें इस जगह को छोड़ने का रास्ता खोजना होगा। ब्लैक अलर्ट का मतलब है कि कोई रास्ता नहीं है। यह स्पष्ट था कि स्टेडियम सबसे खतरनाक जगह थी। म्यूबाई ने असहाय छात्रों को इसलिए छोड़ दिया क्योंकि अगर वह उन्हें अपने साथ लाता तो वह उन्हें और अधिक खतरे में डाल देता। जब मुबाई ने स्टेडियम में प्रवेश किया, तभी उन्होंने पाया कि स्टेडियम सफ़ेद झिल्ली की परत से ढका हुआ था। जब उन्होंने इमारत को दूर से देखा तो उन्हें लगा कि यह स्टेडियम का मूल वास्तुशिल्प डिज़ाइन है। विकृत आकार बिल्कुल एक विशाल सफ़ेद अंडे जैसा लग रहा था। मुबाई ने झाओ मान्यन की आवाज़ का अनुसरण किया। स्टेडियम का आंतरिक स्थान अत्यंत उज्जवल था। जब रोशनी चमकी तो स्टेडियम का आंतरिक स्थान चमक रहा था। मानो सूरज की रोशनी उस एक व्यक्ति से निकल रही हो जो पानी में डूबा हुआ था। यह अवास्तविक लग रहा था। बूढ़े झाओ, मैं तुम्हें सुन सकता हूँ, लेकिन मैं तुम्हें देख नहीं सकता, मुबाई चिल्लाई। तुम्हें धन्यवाद। स्टेडियम में गहराई तक जाएँ। जल्दी करो। मैं महासागरीय दानवों को अधिक समय तक रोक नहीं सकता। झाओ मान्यन ने कहा। झाओ मान्यन को कोसते हुए सुनने के बाद म्यू बाई को राहत मिली। लेकिन कई महासागर राक्षसों ने लोगों को अपने जाल में फंसाने के लिए मानव भाषा की नकल की। समुद्री राक्षस शुष्क भूमि के राक्षसों से कहीं अधिक बुद्धिमान थे। म्यूबाई चिंतित थी कि विशाल सफ़ेद राक्षस ने जानबूझकर उसके लिए यह जाल बिछाया था ताकि जब वह उस स्थान पर पहुँचे तो उसे मार सके। जैसे ही म्यूबाई स्टेडियम के अंदर गया, वह भयभीत हो गया। प्रत्येक व्यक्ति सफ़ेद चिपचिपी चीज़ में लिपटा हुआ था, जैसे मकड़ी के जाले में दयनीय कीड़े फंसे हों।
उनकी आँखें डर से चौड़ी हो गई थीं। वे अभी भी जीवित थे, लेकिन ज़्यादा समय नहीं लगेगा जब उन्हें पूरा निगल लिया जाएगा। वे पूरे स्टेडियम में उल्टे लटके हुए थे। उनमें से बहुत सारे थे। अनगिनत छोटे छोटे सफ़ेद कीड़े उनके चारों ओर रेंग रहे थे। कीड़े घृणित लग रहे थे। कुछ कीड़े लोगों की आँखों और कानों में रेंग गए। जब कीड़ों ने अपना छिद्र छोड़ा तो वे मोटे हो गए। लेकिन आदमी बूढ़ा हो गया। म्यूबाई के सिर के ऊपर एक पारभासी सफ़ेद जाल था जो हवा में लटक रहा था। वेब महासागर मैगॉट्स से भरा हुआ था। मोटे कीड़े चींटियों की तरह व्यवस्थित होकर हमेशा एक ही स्थान की ओर रेंगते थे। हालाँकि म्यूबाई को उनकी मंजिल नहीं दिखी। क्या मैं जान सकता हूँ कि मिस्टर बाई मेई कौन है? म्यूबाई ने ऊपर देखा और स्टेडियम में मानव क्रिसलिस से पूछा। संयोगवश मुबाई से 50 मीटर से भी कम दूरी पर एक मानव क्रिसलिस हवा में लटक रहा था, तेज़ी से आगे बढ़ा। यह एक चाप में बदल गया और लगभग इसके बगल में मानव क्रिसलिस से टकराया। म्यूबाई बिना किसी हिचकिचाहट के झूलते हुए मानव क्रिसलिस के पास पहुँची। उसके हाथ में सुनहरे रेशम के कीड़े मानव क्रिसलिस की ओर रेंग रहे थे। सफ़ेद महासागरीय मैगॉट्स भाग गए। ऐसा लग रहा था जैसे वे सुनहरे रेशम के कीड़ों से डरते हैं। जब सुनहरे रेशम के कीड़े मानव क्रिसलिस के पास पहुँचे तो उन्होंने सफ़ेद चिपचिपे पदार्थ को काटा और फंसे हुए मानव को छोड़ दिया। शख्स का पूरा शरीर गीला और चिपचिपा था। उसने कीड़ों और परजीवियों को उगलना जारी रखा। सुनहरे रेशम के कीड़ों को अपने शरीर में जाने दो। वे सभी कीड़ों को मार सकते हैं, मुबाई ने कहा। यह स्पष्ट था कि श्री बाई में अनिच्छुक थे। आखिरकार कुछ ही समय पहले वे घृणित कीड़े उसके चारों ओर रेंग गए थे। महासागरीय मैगॉट्स अंगों की जीवन शक्ति को चूस लेते हैं। मैं तुम्हारे अंगों को ठीक करने जा रहा हूँ ताकि तुम इतनी जल्दी बूढ़े न हो जाओ। यदि आप देरी करते हैं तो आप ठीक नहीं हो पाएँगे, मुबाई ने अपने शब्दों पर ज़ोर दिया। म्यूबाई ने एंडीज में जादूगर जनजाति से बहुत सारे कौशल सीखे थे। उन्होंने एक बार उस प्रकार के कीड़े को देखा था जो मानव अंगों की जीवन शक्ति को चूस लेता था। उसने एक नज़र में ही सफ़ेद कीड़ों को पहचान लिया। श्री बाई मेई ने इस्तीफे में सिर हिलाया। मुबाई ने उसे कुछ साफ़ पानी दिया ताकि वह खुद को धो सके और अपना गला साफ़ कर सके। तुम अभी तक यहाँ क्यों नहीं आए? झाओ मान्यन ऊपर से चिल्लाया। मुबाई ने स्टेडियम में प्रवेश करते ही लड़ाई की आवाज़ सुनी। हालाँकि उन्हें इस बात की तनिक भी तात्कालिकता का एहसास नहीं था। सौभाग्य से झाओ मन्यन महासागर राक्षसों से मुकाबला करने के लिए वहाँ मौजूद था ताकि वह डीन जियो के ठिकाने का पता लगाने का अवसर ले सके। हम डीन जियो की तलाश में आए थे। जादुई शहर गहरे संकट में है। हम किसी को नहीं बचा सकते। हम शायद यहाँ से सुरक्षित निकल भी नहीं पाएँगे। लेकिन अगर हम डीन जियाओ को ढूंढ लेते हैं तो मैजिक सिटी के पास अभी भी जीवित रहने का मौका है, मुबाई ने सीधे तौर पर कहा, यह उम्मीद करते हुए कि श्री बाई मेई एक समझदार व्यक्ति थे। श्री बाई मेई ने एक आ भरी, फिर स्टेडियम की ओर देखा जो मानव क्रिसलिस से भरा हुआ था। मानव क्रिसलिस पर्ल इंस्टीट्यूट के छात्र और शिक्षक थे। लेकिन इस समय वह उन्हें बचाने में असमर्थ था। फॉरबिडन कर्स एसोसिएशन ने डीन जियो को बुलाया, उन्हें बंड के पास कहीं होना चाहिए। मेरे पास उससे संपर्क करने का एक तरीका है।
लेकिन यहाँ के लोगों का क्या? जब महासागर के राक्षस उन पर अत्याचार कर रहे हों तो मैं कैसे चुपचाप खड़ा रह सकता हूँ? श्री बाई मेई व्याकुल थे। उन्हें नहीं पता था कि पर्ल इंस्टीट्यूट के छात्रों को बचाने के लिए वह क्या कर सकते हैं। महासागर दानव अपने बिना फूटे अंडों को खिलाने के लिए खेती के आधार वाले लोगों को चूस रहा है। यह प्रक्रिया करीब एक सप्ताह तक चलेगी। आपको अभी उनके बारे में चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। वे नहीं मरेंगे। घोंसले के मालिक द्वारा उनकी अच्छी तरह से सुरक्षा की जाएगी, मुबाई ने शांति से कहा। फिर भी श्री बाई में बेचैन दिखे। उसे म्यू बाई की बातें राहत देने वाली नहीं लगीं। मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकता हूँ? श्री बाई मेई से पूछा। मुझे आपकी ज़रूरत है कि आप दीन जियाओ को खोजें। इस तरह की स्थिति में रहना उनके लिए पूरी तरह से बुरी बात नहीं है। यदि वे स्टेडियम के बाहर जाते हैं तो संभवतः समुद्री दानव उन्हें टुकड़े टुकड़े कर देंगे, म्यूबाई ने कहा। जिस क्षण मुबाई ने सफ़ेद मांद में प्रवेश किया, वह इसके अस्तित्व के उद्देश्य के बारे में सोच रहा था। जब तक उसने कीड़ों को नहीं देखा, तब तक उसे ज्ञान प्राप्त नहीं हुआ था। यह कोई आश्चर्य की बात नहीं थी कि उन्होंने यहाँ आते समय एक भी शव नहीं देखा था। वह विशाल सफ़ेद दानव जिसने सफ़ेद मांद बुना था और हर जीवित व्यक्ति को एक संसाधन के रूप में मानता था। इसे अपनी अगली पीढ़ी की संतानों के लिए जीवन शक्ति के स्रोत के रूप में जीवित लोगों की आवश्यकता थी। फिर भी मैं उन्हें यहाँ नहीं छोड़ सकता। श्री बाई मेई ने अपना सिर हिलाया। तुम्हें मुझ पर भरोसा नहीं है। म्यू बाई हैरान थी। मुझे आप पर विश्वास है। यदि विशाल श्वेत दानव हमें मारना चाहता तो उसने बहुत पहले ही ऐसा कर दिया होता। इसके बजाय इसने हमें क्रिसलिस बना दिया। लेकिन मौत का इंतज़ार करना यातना है क्योंकि कीड़े आपको खाते हैं। मुझे लगता है कि अधिकांश छात्र ऐसी पीड़ा सहन नहीं कर सकते। मैं उन्हें पीड़ित होते हुए नहीं देख सकता और मैं उन्हें बिना यह जाने मौत का इंतज़ार करने नहीं दे सकता कि कोई उनके बचाव के लिए आएगा या नहीं। काश मैं अब उनके लिए कुछ कर पाता। अब तुम्हें मुझे मनाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यदि डीन जियाओ यहाँ होते तो मेरा मानना है कि उन्होंने भी ऐसा ही किया होता। वह विद्यार्थियों को कभी पीछे नहीं छोड़ेंगे। उन्हें कुछ और भी महत्वपूर्ण काम संभालना था, इसलिए उन्होंने छात्रों को मेरी देखभाल में छोड़ दिया। मैं उसे निराश नहीं कर सकता। श्री बाई मेई ने दृढ़ता से कहा। म्यू बाई के पास शब्द नहीं थे। यदि वह श्री बाई मेई के स्थान पर होते तो उन्हें भी लोगों को इस तरह फंसा हुआ छोड़ने में कठिनाई होती। लेकिन सफ़ेद मांद विद्यार्थियों को उनके संकट से मुक्त करना कठिन नहीं था। लेकिन चुनौती उन्हें सफ़ेद मांद से सुरक्षित बाहर निकालने की थी। समुद्री राक्षसों द्वारा उन पर घात लगाकर हमला न करने का कारण यह था कि उन्होंने अब तक कोई शक्तिशाली जादू नहीं किया था। उन्होंने सफ़ेद राक्षस मांद को नहीं छोड़ा था। जब तक वे सफ़ेद राक्षस मांद के अंदर रहे, मांद का भयानक राक्षस दिखाई नहीं देगा। लेकिन अगर उन्होंने भागने की कोशिश की तो भयानक राक्षस निश्चित रूप से खुद को प्रकट कर देगा। जिस राक्षस ने ऐसी मांद बनाई थी, वह सम्राट स्तर के करीब था। ठीक है।
मैं कोई रास्ता निकालूंगा। मुबाई ने आह भरी। श्री बाई मेई को मनाना जारी रखना निरर्थक था। श्री बाई मेई मुश्किल होने की कोशिश नहीं कर रहे थे। वे सभी एक निराशाजनक स्थिति में थे और लोगों ने ऐसी स्थिति में जीवित रहने के लिए जो कुछ भी कर सकते थे वह किया। बिल्कुल उस व्यक्ति की तरह जो रेत के बीच में फंस गया था। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपने उन्हें कैसे मनाया या उन्हें बताया कि जब तक वे रेगिस्तान से बाहर निकल जाते हैं तब तक वे जीवित रह सकते हैं। यह अभी भी व्यर्थ होगा क्योंकि वे रेत में डूब रहे थे। वे अपनी सांसें खोने के कगार पर थे। आपको जो करना था वह उनकी वर्तमान निराशाजनक स्थिति से मुक्त होने में मदद करना था ताकि वे अभी भी आशा की किरण देख सकें। तभी वे अन्य मुद्दों पर शांति से सोच सकते थे। क्या आपके पास इसका कोई समाधान है? श्री बाई मेई का चेहरा खुशी से चमक उठा। म्यू बाई ने कहा, मुझे ऐसे छात्रों की जरूरत है जिनका खेती का आधार कम हो और जो अपनी गंध छिपाने में सक्षम हो। कम खेती का आधार श्री बाई मेई को समझ नहीं आया कि म्यू बाई ने क्या योजना बनाई थी। क्या ऐसी स्थिति के लिए उच्च साधना वाले छात्रों को नहीं चुना जाना चाहिए? अन्यथा वे व्हाइट नाइट क्रॉलर से कैसे लड़ सकते थे जो अक्सर कहीं से भी प्रकट होते थे। व्हाइट नाइट क्रॉलर शक्तिशाली समुद्री राक्षस थे जिन्होंने पर्ल इंस्टीट्यूट के शिक्षकों को हराया था। शिक्षकों की युद्ध शक्ति सेना जितनी ही मजबूत थी, विशेषकर पुराने प्रोफेसरों की जिन्होंने अपनी क्षमताओं को अच्छी तरह छिपाकर रखा था। इन पुराने प्रोफेसरों के पास अपेक्षाकृत उच्च स्तर की साधना थी। सफेद राक्षस मांद बनने से पहले पर्ल इंस्टीट्यूट के शिक्षकों और छात्रों ने अन्य क्षेत्रों से लोगों को निकालने में भी सहायता की थी। हमारे खेती के आधार जितने ऊंचे होंगे, व्हाइट नाइट क्रॉलर के लिए हमें पहचानना उतना ही आसान होगा। ओशन डेमन बेबीज के अंडे के छिलके इकट्ठा करने के लिए हमें छात्रों की मदद की जरूरत है। जितना अधिक उतना बेहतर, म्यू बाई ने कहा। क्या आप कृपया मुझे पहले अपनी योजना बता सकते हैं? कुछ छात्र कहीं और छुप गए हैं। अगर मैं उन्हें जोखिम लेने दूं, श्री बाई मेई ने कहना शुरू किया। वर्तमान में हम जिस सबसे बड़े मुद्दे का सामना कर रहे हैं वह वह राक्षस है जिसने सफेद मांद का निर्माण किया। मूलतः केवल एक निषिद्ध जादूगर ही इससे लड़ने में सक्षम है। हालांकि अभी तक निषिद्ध जादूगर सम्राट स्तर के महासागर राक्षसों से मुकाबला कर रहे हैं। उनके लिए यहां आना और इस विशाल सफेद राक्षस से लड़ना कठिन होगा। इसे स्पष्ट रूप से कहने के लिए अन्य क्षेत्रों के लोग अभी भी जीवित हो सकते हैं, लेकिन एक सप्ताह के बाद उनके जीवित रहने की संभावना कम लगती है, मुबाई ने स्पष्ट रूप से कहा। आपने पहले इसका उल्लेख किया था, श्री बाई मे ने कहा। मुबाई ने कहा, विशाल सफेद दानव से लड़ने या उसकी मांद से भागने के तरीकों का पता लगाने के बजाय हमें छात्रों को इस मांद के अंदर छिपाने के तरीकों के बारे में सोचना चाहिए ताकि यह आपकी और छात्रों की एक सप्ताह तक रक्षा कर सके। मिस्टर बाई मेई को म्यू बाई की बात समझ में आने लगी और उन्होंने उनकी बातें ध्यान से सुनी। मैं मानव क्रिसलिस जैसा दिखने वाला प्यूपा बनाने के लिए महासागर दानव शिशुओं के अंडे के छिलके का उपयोग करूंगा। फिर आप सभी सजीव प्यूपा के अंदर छिप सकते हैं और विशाल सफेद दानव के व्यक्तिगत संग्रह बन सकते हैं। ऐसा करने से बाकी शक्तिशाली महासागर राक्षस बस आप पर हमला नहीं करेंगे। आपको बस पहल करनी है और अपनी जादुई ऊर्जा ओशियन मैगॉट्स को देनी है जब वे ऊर्जा इकट्ठा करने आएं। ओशियन मैगॉट्स को खाली हाथ वापस न जाने दें, म्यू बाई ने कहा। म्यू बाई का स्पष्टीकरण सुनकर श्री बाई मेई की आंखें चमक उठीं।
वे अपनी सुरक्षा के लिए सजीव नकली मानव क्रिसलिस का उपयोग कर सकते थे। यह एक अद्भुत विचार था। आखिरकार मैजिक सिटी में मूल रूप से उनके छिपने के लिए कोई अन्य सुरक्षित स्थान नहीं था। भले ही वे सफ़ेद राक्षस मान से भाग गए, अन्य महासागर दानव गिरोह उनका शिकार करेंगे। क्या मैं जान सकता हूँ कि आप कौन हैं? श्री बाई मेई से पूछा। वह युवक की तैयारी से बहुत प्रभावित हुए। मैं म्यू बाई हूँ, साउथ विंग का नेता, म्यू बाई ने अपना परिचय दिया। बाई मेई, मेरी योजना केवल समय के लिए रुक सकती है। आपको यह समझना चाहिए कि मैजिक सिटी भारी आपदा के अधीन है और यह योजना फ़िलहाल अस्तित्व सुनिश्चित करने के लिए एक अल्पकालिक समाधान है। हमें वास्तव में जीवित रहने के लिए स्थिति को बदलना होगा। मेरा विश्वास करो, हम सभी इसके लिए भुगतान कर रहे हैं। मुबाई के शब्दों ने श्री बाई मेई के दिल को छू लिया। श्री बाई मेई समझ गए कि वे जिस चीज़ का सामना कर रहे थे, वह एक विशाल हिमशैल का टिप मात्र था। अन्यथा, अगर यह कुछ ज़रूरी न होता तो डीन जियो ने उन्हें कभी नहीं छोड़ा होता। डीन जियो पर्ल इंस्टीट्यूट को कभी नहीं छोड़ेंगे। उसने जादुई शहर के लिए लड़ने का एक रास्ता खोज लिया होगा। एक शिक्षक के रूप में उनकी देखभाल करने की अपनी ज़िम्मेदारी थी। वह भी असहाय था। चाहे कुछ भी हो, हम वास्तव में आपकी मदद के लिए आभारी हैं। मुझे लगता है कि आपके संस्थान में कुछ धर तत्व प्रोफेसर हैं। कृपया उन्हें ढूंढें। मुझे उनकी मदद की ज़रूरत है, मुबाई ने कहा। ठीक है। कोई बात नहीं। इस बारे में क्या ख्याल है, श्री बाई मे ने ऊपर देखा। उन्होंने झाओ मान्यन को अभी भी व्हाइट नाइट क्रॉलर से लड़ते हुए देखा। सफ़ेद शव कभी कभी ऊपर से गिरते थे, जिससे विचित्र क्रिस्टल नीला तरल फैल जाता था। चिंता मत करो। वह उन्हें संभाल सकता है, म्यू बाई ने कहा। वह झाओ मन्यन को बहुत अच्छी तरह से जानता था। अगर वह चिल्लाता रहा तो इसका मतलब था कि वह ठीक है। जब झाओ मन्यन गंभीर खतरे में था तो वह चुप और गंभीर हो गया। कई व्हाइट नाइट क्रॉलरों ने क्षेत्र में गश्त की। इन महासागर दानवों का डार्क कछुए के उत्तराधिकारी झाओ मन्यन से कोई मुकाबला नहीं था। इसके अलावा सोन फियाओ और जियांग शॉक्सू भी उनके साथ थे। दोनों के पास खेती का आधार अपेक्षाकृत उच्च स्तर का था। मुझे नहीं लगता कि उन्हें खत्म होने में इतना समय लगेगा। बूढ़ा झाओ शायद ही कभी इतनी बहादुरी और आक्रामकता से लड़ता है। यह एक चमत्कार है कि वह आज अपना सब कुछ दे रहे हैं। ऐसा लगता है कि वह अपने अल्मा मेटर की बहुत सराहना करते हैं, म्यूबाई ने इस्तीफे में अपना सिर हिलाया। झाओ मान्यन अपने सामने आए संकट से निपटे बिना शांति से नहीं जा सकते थे। यदि श्री बाई मे डीन जियो को ढूंढ सकें तो उन्हें समय पर काम पूरा करने में सक्षम होना चाहिए। अंधेरी खाई में भूतों ने चलते बादलों की तरह व्हाइट टॉम पैलेस को ढक लिया। वे महल के ऊपर एक विशाल तूफ़ान के समान भी थे। आसमान से खून की बारिश होने लगी। वहाँ अनंत मरे हुए अवशेष थे। भले ही अवशेष पाउडर के रूप में बदल गए थे और खून के पानी में मिल गए थे, फिर भी उन्होंने खुद को मिट्टी के ढेर की तरह एक साथ जोड़ लिया। एक बच्चे की तरह जिसमें कलात्मकता की कोई समझ नहीं थी, अवशेषों ने बस खुद को एक साथ जोड़ लिया। उनके अंग और छाती की हड्डियाँ अंदर की ओर थीं, जबकि उनके हृदय, तिल्ली और पेट बाहर की ओर थे। विचित्र मरे खुफू की सेना से संबंधित नहीं थे। वे लाश राजा के अधीनस्थ थे। कॉर्प्स किंग के छोटे फ्राइज ने ठोस ममियों से बचाव के लिए अपंग मरे को एक टुकड़े में रखना जारी रखा। कंकाल सेना पहाड़ों में ढेर हो गई। गाय के शरीर और इंसान के सिर वाले राक्षस को कीमती महल को नष्ट करने से रोकने के लिए उन्होंने व्हाइट टॉम्ब पैलेस के लिए हड्डियों और सीपियों से बनी सुरक्षा की एक परत प्रदान की। राक्षस सोने से ढका हुआ था और पहले से ही व्हाइट टॉम्ब पैलेस की विस्तृत सफ़ेद सीढ़ियों के नीचे अपना रास्ता बना चुका था। इसने बेरहमी से अपने शरीर को सीढ़ियों से टकराया। सफ़ेद सीढ़ियाँ टूट गईं और दरारें बीच तक फैल गईं। मुंह व्हाइट टॉम्ब पैलेस की अंडरड संरक्षक सेना को ध्वस्त करने की कोशिश में कांस्य, रजत और गोल्ड बुल राक्षस मुख्य शक्ति बन गए। तेज झटकों के कारण व्हाइट टॉम्ब पैलेस के नीचे की ज़मीन दरक गई। दिव्य ज्वाला फीनिक्स निर्वाण। व्हाइट टॉम्ब पैलेस की सीढ़ियों पर आग की लपटों में जलती हुई एक आकृति खड़ी थी। उसके शरीर पर आग की लपटें धधकते पर्वत शिखर की भांति भड़क उठीं। पहाड़ की चोटी पर आग की लपटें दिखाई दीं। नजारा बेहद खूबसूरत था। यह पौराणिक फीनिक्स पर्वत के गहरी नींद से जागने जैसा था और उसने गुस्से से नीचे के प्राणियों की ओर देखा। आकाश का आगमन दिव्य अग्नि के अवतरण जैसा था। खून की बारिश वाष्पीकृत होकर लाल गैस बन गई। आसमान खून से लाल हो गया। आग की लपटें तूफ़ान की तरह आकाश में घूम गईं, जिससे आकाश में भयानक रोशनी पैदा हो गई। फीनिक्स निर्वाण अभूतपूर्व विनाशकारी लपटों से जल रहा था। तभी वह पर्वत शिखर से नीचे झपट्टा मारकर गिर गया। हालाँकि फीनिक्स निर्वाण के पंखों की लंबाई केवल 50 मीटर थी, लेकिन जब इसने अपने पंख फैलाए और सीढ़ियों को पार किया तो इसकी लपटें दो किलोमीटर तक फैल गईं। जैसे ही फीनिक्स निर्वाण बुल मॉन्स्टर के क्षेत्र के पास पहुँचा, वह उनसे आगे निकल गया और कांस्य और सिल्वर बुल मॉन्स्टर्स को मार डाला। फीनिक्स निर्वाण आग की लपटें पैदा कर सकता था जो प्रत्येक पंख से एक किलोमीटर तक फैली हुई थीं। फीनिक्स निर्वाण की सबसे बड़ी ताकत अतिरंजित और भयानक आग पैदा करने की क्षमता थी। भले ही बुल मॉन्स्टर्स राख में तब्दील नहीं हुए थे, लेकिन वह क्षेत्र जहाँ से फीनिक्स निर्वाण गुजरा था, आग की लपटों के समुद्र में बदल गया था। भले ही कुछ बुल मॉन्स्टर्स की मौके पर मौत नहीं हुई, लेकिन उन्हें भीषण जलन का सामना करना पड़ा और उनकी पीड़ा मौके पर मरने वालों की तुलना में अधिक दर्दनाक थी। उनमें से बहुत से लोग शक्तिशाली अग्नि दैवीय शक्ति से बच नहीं सके। आग की लपटों ने आकाश को रोशन कर दिया। गोल्ड बुल मॉन्स्टर सीढ़ियों के नीचे खड़ा रहा। इसकी सुनहरी त्वचा आग की लपटों से थोड़ी विकृत हो गई थी। इसका चेहरा गुस्से से भर गया। इसने एक भयानक अंधकारमय आभा उत्सर्जित की और इसने मानव को दिव्य ज्वाला शक्ति से लक्षित किया। मुंह गोल्ड बुल राक्षस दहाड़ने लगा। उसने अनिच्छापूर्वक आकाश की ओर अपनी दृष्टि गड़ा दी। बुल मॉन्स्टर की नज़र में एक अजीब मानसिक जादू था। जब आकाश की नज़र उस पर पड़ी तो उसके सीने से अचानक क्रोध की तीव्र भावना फूट पड़ी। इससे उसे ऐसा महसूस हुआ मानो उसे बुल मॉन्स्टर को मारना ही था, चाहे इसके लिए कोई भी कीमत चुकानी पड़े। क्या घूरना उत्तेजक था, आकाश ने तुरंत अपना ड्रैगन सेंस बुलाया। जब आकाश ने अपने ड्रैगन सेंस को बुलाया तो वह काले पदार्थ के बादल से ढका हुआ था।
जैसे जैसे लौ मंद होती गई, काला पदार्थ धीरे धीरे फैलता गया। इसका विस्तार हुआ और यह एक ड्रैगन में बदल गया। ड्रैगन के पसंदीदा भोजन में से एक बैल प्रकार के जीव थे। पश्चिमी देशों में बैल प्रकार के विभिन्न जादुई जीव थे। उनका मांस रसदार और स्वादिष्ट था। ड्रैगन के प्रति उनका प्रारंभिक डर उनकी हड्डियों के भीतर से आया था, ठीक उसी तरह जैसे मुर्गियों को आकाश में मंडराते बाज का डर होता है। अभिमानी और उत्तेजक गोल्ड बुल मॉन्स्टर आकाश के परिवर्तन को देखकर कांप उठा और लगभग घुटनों के बल गिर पड़ा। कॉर्पस किंग ने मौके का फ़ायदा उठाया और व्हाइट टॉम पैलेस से बाहर निकल गया। इसने अपने भाले से गोल्ड बुल मॉन्स्टर की गर्दन पर निशाना साधा और उसे काट दिया। गोल्ड बुल मॉन्स्टर का सिर उसकी गर्दन से गिर गया। सारी ज़मीन पर सोना बिखर गया। उसका भारी सिर सफ़ेद सीढ़ियों पर टूट गया। कुछ सीढ़ियाँ टूट गईं। माउंटेन ज़ोंबी बहुत बड़ा था और कॉर्पस किंग उससे अलग था। लाश राजा पूरी तरह से मानव रूप में था। यह प्राचीन मार्शल आर्ट के वस्त्र पहनता था और भाला चलाता था। इसने अपने भाले से कई मरे लोगों को मार डाला था। इसके भाले की नोक हड्डी के समान सफ़ेद रंग की और उस तरह नुकीली थी। आकाश को लाश राजा एक मरे हुए की तरह लग रहा था। यह फुर्तीला, शक्तिशाली और बुद्धिमान था। आकाश का पहले कभी भी लाश राजा से सामना नहीं हुआ था। लाश राजा ने अपना सिर घुमाया और आकाश की ओर देखा। उसने आकाश के बारे में नाइन सेरेनिटीज की रानी से सीखा होगा। इसने संकटपूर्ण गोल्ड बुल राक्षस को मारने के लिए आकाश को श्रद्धांजलि अर्पित की। इसने आकाश को पूरी निष्ठा से सम्मान दिया। यह आकाश का पहली बार इतनी विनम्र मरे हुए आत्मा से सामना हुआ था। एक पल के लिए उसे समझ नहीं आया कि वह इस पर क्या प्रतिक्रिया दे और उसने अजीब तरह से अपना सिर खुजलाया। ओह, यह तुम हो। मुझे मेरी आँख की पुतली वापस दे दो। मेरी आँख की पुतली लौटा दो। पास की चट्टान से एक कर्कश महिला आवाज़ निकली। आकाश को आवाज़ जानी पहचानी लगी। जब वह आवाज़ की दिशा में मुड़ा तो उसने चील के रूप में एक चुड़ैल को चट्टान से उड़ते हुए देखा। इसने आकाश पर गुस्से से हमला बोल दिया। आकाश को यकीन था कि उसने चुड़ैल को पहले कभी नहीं देखा था। उसकी एक आँख पर काला धब्बा लगा हुआ था। उसने अपने दांत दिखाए। वह भयानक और डरावनी लग रही थी। वह ऐसी लग रही थी जैसे वह अंततः अपनी दास्ता में पहुँच गई हो। भूरे पंख वाले नाखून बारिश की तरह सघन रूप से नीचे गिरे। आकाश कहीं छिप नहीं सकता था। तभी कई लोहे की लाशें आकाश पर झपटी और उसे पंखों के कीलों से बचा लिया। दुर्भाग्य से ईगल चुड़ैल ने उन्हें पकड़ लिया और आकाश में उड़ गई, फिर लोहे की लाशों को टुकड़े टुकड़े कर दिया। आकाश को लोहे की लाशों पर दया आ गई। दूसरे विचार में लौ शव बुद्धिहीन थे और उनमें कोई चेतना नहीं थी। उसे बोझ महसूस करने की ज़रूरत नहीं थी। इस बीच उसने याद करने की कोशिश की कि क्या उसने पहले कभी ईगल विच देखा था। मेरी आँख की पुतली, मेरी आँख की पुतली, मुझे मेरी आँख की पुतली वापस दे दो। ईगल विच की ऊँची आवाज़ ने ध्वनि तरंगों की परतें बनाई और ज़मीन से टकराईं। वह मेरी बड़ी बहन है, अप्सा अपने सपनों से जाग गई और आकाश को चेतावनी दी।
यूरी एली ईगल चुड़ैल थी जो होली सिटी में इंसानों की खाल बेचती थी, आकाश ने सोचा। तो यह वह थी। आकाश ने पवित्र शहर के अभयारण्य में प्रवेश करने के लिए यूरी एली की आंख, धोखे की आंख चुरा ली थी। हालांकि धोखे की आंख का उपयोग केवल सीमित समय के लिए ही किया जा सकता था, यह दुनिया के दुर्लभ आश्चर्यों में से एक था। आकाश ने बहुत पहले ही इसे अपने निजी संग्रह में शामिल कर लिया था। उसने कभी नहीं सोचा था कि इस दिन उसका लेनदार से सामना होगा। यदि आकाश यूरी एली से नहीं टकराया होता तो उसे कभी याद नहीं आता कि उसने अतीत में एक दुष्ट चुड़ैल से धोखे की आंख फोड़ ली थी। आकाश को खांसी की आवाज सुनाई दी तो यह बच्चा वही है जिसने मेरी छोटी बहन की आंख चुराई है। कितना सुंदर प्राच्य लड़का है। हम उसे पकड़ लेंगे, उसे एक मानव नमूने में बदल देंगे और फिर उसे पीछे के बगीचे में रख देंगे। यह बहुत मजेदार होगा। व्हाइट टॉम्ब पैलेस की दूसरी ढलान से एक मनमोहक आवाज उठी। आकाश ने उस दिशा में देखा तो उसे जहरीले सांप के बालों वाली एक महिला दिखाई दी जो उसे घूर रही थी। महिला का शरीर सांप जैसा नहीं लग रहा था। उसका शरीर लाल रंग का बिच्छू जैसा था। वह अपने नुकीले और पतले पैरों के साथ कांच की ऊंची एड़ी के जूते में थी। वह अपनी पूंछ को आकाश की ओर घुमाती रही, मानो पूंछ का अपना ही जीवन हो। तृष्णा मेडुसा की मां की सबसे बड़ी बेटी थी। वह मेडुसा और बिच्छू राजा की मां का मिश्रित रक्त थी। तृष्णा के पास मेडुसा की शक्तिशाली मानसिक शक्ति के साथ साथ स्कॉर्पियन किंग की मजबूत काया भी थी। आकाश को उम्मीद नहीं थी कि वे वहां मिलेंगे। यहां तक कि अपास ने व्हाइट टॉम पैलेस में अपनी दो बड़ी बहनों से मिलने के बारे में कभी नहीं सोचा था। मैंने सुना है कि मेरी छोटी बहन इतने समय से आपकी सेवा कर रही है। क्या आप उसे बाहर आने के लिए कह सकते हैं? हमें मिले काफी समय हो गया है। कितना उदासीन। तृष्णा शांत और निश्चिंत थी। वह शान से वहीं खड़ी रही, लेकिन उसकी हड्डियों के भीतर से आया गर्व उसके राक्षसी चेहरे पर साफ दिखाई दे रहा था। अपास ने खुद किया खुलासा। वह आकाश के पास खड़ी थी। उसकी सुनहरी गुलाबी आंखों में रोष की झलक दिख रही थी। उसने अपने क्रोध को दबाया और एक तीव्र बर्फीली ठंडी आभा प्रस्तुत की जो मेडुसा की रानी की थी। जब अपास आया तो बिच्छू और चील की रानी दहाड़ने लगी। देखते ही देखते दोनों राक्षसों की आंखें सुनहरी गुलाबी हो गईं। वे सभी भाई बहन थे। हालांकि कृष्णा और यूरी एली की माताएं अपास की तुलना में भिन्न वंश से थीं। अपास की मां एक इंसान थी, तृष्णा की मां बिच्छू की रानी थी और यूरी एली की मां एक ईगल चुड़ैल थी। अपास एकमात्र ऐसा व्यक्ति था जिसका वंश मेडुसा की मां से सबसे निकट था। आखिरकार मेडुसा की मां कभी एक इंसान थी। यूरी एली और कृष्णा ने हमेशा अपास को मारने की साजिश रची थी। उन्हें चिंता थी कि मेडुसा की मां अपना सिंहासन अपास को सौंप देगी। सौभाग्य से मेडुसा की मां की मृत्यु हो गई थी। कृष्णा और यूरी एली ने मिस्र में वंशी साम्राज्य की देखरेख की। उनके पास सबसे शक्तिशाली वंशावली थी और वे यूरोप और अफ्रीका का प्रतिनिधित्व करते थे। कब से मां का राज्य मरे हुओं का जागीरदार बन गया? तुम दोनों खुफू की कुतिया कब बन गईं? अपास की पुतलियों का विस्तार जारी रहा। उनकी आभा पहले से बिल्कुल अलग थी। वास्तव में उसने एक भयानक आभा बिखेरी थी जिसे आकाश ने एक बार पहले महसूस किया था जब उन्होंने नौ शांति की रानी को अपने वश में करने के लिए मिलकर काम किया था। आकाश सहजता से अपास से कुछ कदम दूर चला गया। उसने उस पर सांपों की पौराणिक देवी की तरह एक दिव्य सांप की छाया देखी। वह प्रतिष्ठित, राजसी और क्रोधित लग रही थी। आकाश आश्चर्यचकित था। क्या यह वही अपास है?
उसे पहले कभी उसकी इतनी शक्तिशाली आभा का एहसास क्यों नहीं हुआ था? दिव्य नाग की छाया इतनी परिचित क्यों लग रही थी? आकाश को याद आया कि जब वह दुबई में एक राक्षस के रूप में परिवर्तित हो गया था तो उसने एक फायर स्नेक दिव्य राजा की आत्मा की छाया ले ली थी। दिव्य सांप की छाया अपास से आई थी और उसने बहुत पहले ही दिव्य कौशल में महारत हासिल कर ली थी। जब उसने स्वर्गीय डरे हुए पवित्र बाघ का सामना किया तो अपास ने उसकी बाद की छवि का एक हिस्सा प्रकट किया था। उस क्षण दिव्य सांप की छाया अपास की सुंदर आकृति के चारों ओर लिपट गई। एक शरीर में दुष्टता और पवित्रता का सहअस्तित्व देखना चौंकाने वाला था। इससे पता चला कि अपास ने अपना असली रूप बहुत अच्छे से छुपाया था। तो उसे अभी भी सम्राट स्तर हासिल करने और हमारे अनुबंध से मुक्त होने की उम्मीद थी, आकाश को एहसास हुआ। कितना धूर्त कुतिया है। यदि यह तथ्य न होता कि वे अपास के दो सबसे बड़े शत्रुओं में शामिल हो गए तो आकाश को इसके बारे में तब तक कभी पता नहीं चलता जब तक अपास ने उसे धोखा नहीं दिया। सौभाग्य से उनकी खेती में कई गुना सुधार हुआ था। अन्यथा अपास के वर्तमान स्वरूप और आभा को देखते हुए वह वास्तव में बलपूर्वक उनकी अनुबंधित आत्मा को तोड़ सकती थी। गर्जन गर्जन। सीढ़ियों के नीचे बेजान ज़मीन से दहाड़ की आवाज़ आ रही थी। अगले ही पल विशाल मरे हुए सेना से एक विशाल प्राणी प्रकट हुआ और आकाश पर हमला कर दिया। जीव ने बुल मॉन्स्टर्स, ममियों और डार्क स्वॉर्ड मास्टर्स को काट डाला। यह सेना को पार कर व्हाइट टॉम्ब पैलेस की सीढ़ियों पर चढ़ गया। गर्जना की आवाज़ ने मरे हुए सेना को हिलाकर रख दिया और मरे हुए प्राणी के बगल में कीचड़ की तरह गिरने में थोड़ा समय लगा। यह स्फिंक्स था। स्फिंक्स एक सुनहरा शेर था जिसका चेहरा इंसान जैसा था। आकाश को अच्छी तरह याद है कि जब वह उत्तरी शिंजियांग में राक्षस के रूप में था तो उस पर बहुत आघात हुआ था। स्फिंक्स प्रतिशोधी था। इसने आकाश को एक ही नज़र में पहचान लिया। उसने अपनी आँखें मूंद लीं और उसकी आँखें खुशी से चमक उठीं। तो यह आप है। घटिया इंसान। स्फिंक्स मुस्कुराया। अर्स होल, क्या तुम्हें फिर से मौत की इच्छा है? आकाश चिल्लाया। मैं शेर नहीं हूँ। मैं फिरौन हूँ। स्फिंक्स ने उनके शब्दों पर ज़ोर दिया। तो फिर मैं मसीह हूँ, आकाश ने पलटवार किया। स्फिंक्स के स्तर के प्राणियों का सामना करते समय आकाश तुरंत फ्लेम डेमन किंग में बदल गया। वह आग की परतों से जल रहा था। प्रत्येक परत में अत्यंत शक्तिशाली लपटें थीं। जब आकाश ने हमला शुरू किया तो आग की लहरें तेज़ी से उठीं। हाँ हाँ अब भी वही पुरानी चाल। पिछले कुछ वर्षों में आपने बहुत सुधार नहीं किया है, स्फिंक्स ने तिरस्कारपूर्वक कहा। स्फिंक्स रेत और मिट्टी से बना था। यह एक पत्थर की मूर्ति थी। यह आकाश की मारक क्षमता से नहीं डरता था। पिछली बार उत्तरी शिंजियांग में इसकी अग्नि तत्व जादुई शक्ति के बारे में पता चला था। उस समय खुफू की एक लाख हरावल सेना के सामने आकाश राक्षस रूप में था। इस बीच कई शासक स्तर के राक्षसों के मरने के बाद स्फिंक्स ने हमला किया था। आकाश ने व्यंग्य किया। स्फिंक्स को जल्द ही उसकी नवीनतम प्रगति के बारे में पता चल जाएगा। आकाश ने अपनी सारी दिव्य ज्वाला शक्ति प्रकट कर दी। मेपल के पत्तों के ढेर बेजान भूमि पर बिखरे हुए हैं।
दोनों तरफ़ की मरे हुए सेना आग की लपटों में बह गए। स्फिंक्स अपनी जगह पर गर्व से खड़ा था। वह धधकते मेपल वन के सामने गतिहीन रहा। इसका शरीर सोने में ढला हुआ था। ऐसा लग रहा था जैसे उसने धधकती आग में अपनी जीवन शक्ति खो दी हो और एक अजय स्वर्ण प्रतिमा में बदल गई हो। स्फिंक्स द्वारा आकाश की शक्तिशाली आग की लहर को रोकने के बाद वह फिर से जीवित हो गया। इसने अपने शरीर का विस्तार इस प्रकार किया कि यह लगभग आकाश में भूतों के बादलों तक पहुँच गया। अगर वह चाहे तो भूत सेना को एक ही बार में निगल सकता है। आकाश स्फिंक्स के सामने खड़ा था। स्फिंक्स व्हाइट टॉन्ग पैलेस जितना बड़ा था। यह हर चीज़ को टुकड़ों में कुचल सकता है। क्या स्फिंक्स भी अधिक शक्तिशाली क्षेत्र में आगे बढ़ गया, उसे आश्चर्य हुआ। आकाश इस बात पर इतना ध्यान केंद्रित कर रहा था कि स्फिंक्स कितना शक्तिशाली है और वह अपना आपा खो बैठा। तीव्र झटकों के कारण उसके दिमाग में एक गुंजन ध्वनि प्रकट हुई और अंततः उसने ध्यान केंद्रित करने के लिए अपनी इंद्रियों को पर्याप्त रूप से प्राप्त कर लिया। आकाश ने सिर हिलाया। जब उसने स्फिंक्स को देखा तो उसने देखा कि यह एक अलौकिक सुनहरी रोशनी में चमक रहा था। पाताल की चमक ने इसे विशाल और विशाल बना दिया। आप आकार के लिए प्रतिस्पर्धा करना चाहते हैं, वो आकाश को स्फिंक्स की चाल के बारे में पता था। उसने अपने ब्लैक ड्रैगन विंग्स फैलाए। वह एक बड़ी काली छाया से ढका हुआ था। उसके पंख फैलते रहे और काली छाया बढ़ती रही। साँझ और भोर के पंख। ब्लैक ड्रैगन विंग्स की ड्रैगन आत्मा ने आकाश को एक विशेष दमन और संयम क्षमता प्रदान की। स्फिंक्स ने क्यूई तियान परिवर्तन क्षमता का प्रदर्शन किया था। अपने ब्लैक ड्रैगन की क्यूई तियान क्षमता के बारे में स्फिंक्स की आँखें खोलने की बारी आकाश की थी। ब्लैक ड्रैगन सम्राट आकाश का राजा था। जब आकाश ने अपने पंख फैलाए तो पर्वत श्रृंखला पर चमकने वाली सूरज की रोशनी को पंखों ने रोक लिया। यदि वह चाहता तो ज़मीन के बड़े टुकड़े को भी पल भर में अराजकता और अंधेरे में गायब कर सकता था। स्फिंक्स की अंडरवर्ल्ड रोशनी चमक उठी। यह आकाश जैसे तुच्छ इंसानों को दबाने के लिए सबसे सरल और सबसे क्रूर तरीका अपनाना चाहता था। यह कम ही लोग जानते थे कि प्राचीन ब्लैक ड्रैगन सम्राट खुफू जितना ही शक्तिशाली था। खुफू से उधार ली गई स्फिंक्स की अंडरवर्ल्ड लाइट की तुलना आकाश की ब्लैक ड्रैगन सोल से कैसे की जा सकती है? आकाश ने स्फिंक्स को आसानी से दबा दिया। स्फिंक्स की अधोलोक की रोशनी जो निर्जीव भूमि पर प्रतिबिंबित होती थी धीरे धीरे सिकुड़ गई और अपने आप में वापस आ गई। इस बीच आकाश की ब्लैक ड्रैगन छाया धूमिल नहीं हुई। इसके बजाय उसकी छाया मरे हुए लोगों की अराजक लड़ाई पर हावी रही। जब मरे हुए जानवरों ने उसके काले ड्रैगन सम्राट के पंखों को देखा तो वे डर के मारे घुटनों के बल बैठ गए और कांपने लगे। उनमें युद्ध लड़ने की इच्छा शक्ति पूरी तरह खत्म हो गई। स्फिंक्स बिच्छू की रानी तृष्णा और ईगल चुड़ैल की रानी यूरी एली खुफू के तीन मुख्य सेनापति थे। वे सभी आकाश की ओर देखने लगे। आकाश एक समय एक छोटा सा इंसान था और वे उसे अपनी उंगलियों के झटके से मार सकते थे। हालाँकि वह ब्लैक ड्रैगन सम्राट में बदल गया था जो उनके वंश से बेहतर था। उनके हृदय में भय उत्पन्न हो गया। वे ईर्ष्या और आक्रोश से भरे हुए थे। एक प्राचीन और अहंकारी ब्लैक ड्रैगन खुद को विनम्र करने और इंसान का कवच बनने के लिए क्यों तैयार होगा? इसके अलावा इसमें अपनी ड्रैगन आत्मा भी शामिल थी। उसे मार दो और उसका ब्लैक ड्रैगन कवच हटाओ। तृष्णा बंशी की तरह चिल्लाई। वह अब उतनी सुंदर या सुरुचिपूर्ण नहीं लग रही थी जैसी वह पहले दिखती थी।
वर्तमान तृष्णा एक भयानक बंशी में बदल गई जो कि शैतान से अलग नहीं थी। स्फिंक्स आकाश की ब्लैक ड्रैगन छाया से भयभीत था। यह सहज रूप से कुछ कदम पीछे हट गया। हालाँकि यह याद करने के बाद कि आकाश उसे डराने के लिए ब्लैक ड्रैगन छाया का उपयोग कर रहा था, वह गुस्से में आ गया और भयंकर दहाड़ने लगा। गर्जनाओं ने अंधेरी खाई को हिला दिया। स्फिंक्स आकाश में उड़ गया और रेत उगलने से पहले आकाश की ओर देखा। रेत उसके मुँह से बहते पानी की तरह बह निकली। प्रत्येक दाने में गुरुत्वाकर्षण का जादू था। जब वह ज़मीन पर गिरा तो उससे लुढ़कते हुए पहाड़ी पत्थर जैसा प्रभाव हुआ। स्फिंक्स द्वारा रेत की शक्ति प्रकट करने के बाद वह आकाश पर बरसती रही। उसकी ब्लैक ड्रैगन छाया केवल स्फिंक्स और खुफू की मरे हुए जानवरों की सेना को डराने में सक्षम थी। यह स्फिंक्स के व्यावहारिक पृथ्वी तत्व जादू के खिलाफ उसकी रक्षा नहीं कर सकती थी। रेत की नदी का बहाव भयानक था। व्हाइट टॉम्ब पैलेस एक उभरती हुई चट्टान की ढलान पर बनाया गया था। उसका मुख निर्जीव भूमि की ओर था और उसकी पीठ गहरे गड्ढे की ओर थी। दोनों तरफ़ खड़ी ढलानें थीं जो नीचे अथाह खाई तक जाती थीं। रेत की नदी ने बेजान भूमि को ढक दिया और धीरे धीरे सीढ़ियों पर पानी भर गया। यदि कुछ नहीं किया गया तो स्फिंक्स व्हाइट टॉम्ब पैलेस को रेत के साम्राज्य में बदल सकता है। रेत का साम्राज्य। आकाश रेत की लहरों पर खड़ा था। उसकी आँखें चमकदार सुनहरे भूरे रंग में बदल गईं। वह आत्मविश्वासी और अलग थलग दिख रहा था। चौथा सहवर्ती प्रभाव रेत का साम्राज्य। स्फिंक्स दुनिया का एकमात्र प्राणी नहीं था जो बजरी के नियम को नियंत्रित कर सकता था। आकाश का रॉक हेवन सीड सिर्फ़ आँखों को खुश करने के लिए नहीं था, बल्कि इसने उसे चार प्रभाव भी प्रदान किए। भले ही आकाश दूसरे साथ वाले प्रभाव स्टोन सील और किंगडम ऑफ़ सैंड का उपयोग कर रहा था, उसके पास डेजर्ट बीस्ट दस स्फिंक्स के सामने शक्ति डालने का साहस था। यदि स्फिंक्स की रेत नदी उसे निगल जाती तो वह चट्टानों से बनी स्वर्गीय खाई बनाकर जवाबी हमला करता। रेत के साम्राज्य ने आकाश को आसपास के पृथ्वी तत्व पदार्थ को नियंत्रित करने की क्षमता प्रदान की। पृथ्वी तत्व पदार्थ में रेत, चट्टाने, मिट्टी और दुश्मन का पृथ्वी तत्व जादू शामिल है। इसलिए आकाश स्फिंक्स की रेत नदी में हेरफेर करने में सक्षम था। युद्ध के मैदान में बार बार राक्षसी और जादूटोना किया जाता था। उसी समय पत्थर चुराने वाली सील ने उससे ज़बरदस्त ऊर्जा अवशोषित कर ली। आकाश ने अपनी रेत नदी से स्फिंक्स के पृथ्वी तत्व पदार्थ का हिस्सा प्राप्त करने से पहले अपने पृथ्वी तत्व सैनिकों को ऊर्जा से मज़बूत किया। वह थोड़े समय के भीतर पृथ्वी तत्व की ऊर्जा में हेरफेर कर सकता था जो स्फिंक्स की रेत नदी जितनी मज़बूत थी। स्वर्गीय खाई ज़मीन से उठी और दूसरी ओर के आकाश को अवरुद्ध कर दिया। स्वर्गीय खाई ने रेत नदी के निरंतर प्रवाह को रोक दिया। इसने रेत की लुढ़कती, भारी और शक्तिशाली लहरों को खुफू की ममियों तक वापस भेज दिया। जब स्फिंक्स ने यह देखा तो उसने तुरंत अपना मुँह बंद कर लिया। रेत की नदी रुक गई। सुनहरे दाने धीरे धीरे हिले और फैल गए। यह धीरे धीरे स्वर्गीय खाई के सामने एक बड़े रेत के टीले में बदल गया। स्वर्गीय खाई और विशाल रेत का टीला व्हाइट टॉम्ब पैलेस के सामने खड़ा था और दो रेत अवरोधों का निर्माण किया। परिणामस्वरूप खुफू की अंडरडेड सेना को प्राचीन राजधानी के अंडरडेड से लड़ने से पहले बाधाओं को पार करना पड़ा। दूसरी ओर प्राचीन राजधानी के मरे हुओं को प्राकृतिक बाधाएँ प्रदान की गईं। लड़ाई अब उनके लिए अधिक अनुकूल थी। उन्हें एक फ़ायदा था।
बेवकूफ शेर, उनके लिए दीवारें बनाना बंद करो, यूरी एली क्रोधित हो गया। मैं शेर नहीं हूं, मैं फिरौन राजा हूं, स्फिंक्स गुस्से में फूट पड़ा। इसने कभी यह अपेक्षा नहीं की थी कि एक तुच्छ मानव के पास इतना शक्तिशाली पृथ्वी तत्व जादू होगा। जब वे अतीत में उत्तरी शिंजियांग में लड़े थे, तब उन्हें आकाश से पृथ्वी तत्व जादू की आभा का एहसास नहीं हुआ था।